हुआ है कि नगी इसला मस्टा है कि मैं हम दोनों हम दोनों का आप सभी को नमस्टाथ बाबुबस चानरों में साधा परणाम करते हुए आज के राव करते हैं आज मानव कर्म दर्शन के अध्याय दो उपासना वेवेक को अध्याय को ले करके हम दोनों आपके सामने अपनी अपनी जो भी कुछ हमने अध्यान किया है उसको आपके साथ साजा करने के लिए हम लोग यहाँ उपासने पिछला अध्याय हमारे भाई योगेश भाई में लि था आज मैं इसको कर्मदर्शन की जो परिभाशा बाबा ने परिभाशा सहिता में दी हुई है मैं उस परिभाशा के साथ आज इस अध्यान को प्रारम करती हूँ कान्मदर्शन की परिभाशा सहिता में बाबर जी ने लिखा है कि मानों में काईक वाचिक मानसिक क्रत कारिद अन्मोदि जागरत स्वपन सुशुप्ति में किया गया कारि व्यवहार व्यवस्ता सहज भागी दारी का अध्याई जागरत स्वपन सुशुप्ति और खायक वाचिक मानसिक करत कारिद अन्मोदि इतने प्रकार से मानों जो है यहां पर जागरत स्वपन सुशुप्ति को जो भी लिखा है बाब ने उसकी परिपुष्चि में हमारा जो अण्वध अर्शन है उसमें एक सूत्र जो दिया है मैं मैं इसको यहां रखती हूं, कि मनुशिश्च जागरत अवस्था में शिरिश्टी की नित्यता एवं परिणाम शीलता का, स्वपना वस्था में उसकी अनित्यता एवं छडवंगूरता का, सुश्चुति में की उसकी जड़ता का भास-ाभास एवं अनुमान करता हblev तो यहां पर जागरती स्वप्न सुषुप्ति को अनभा दर्शन में बाबा ने इस तरीके से रखा है क्योंकि जो जागरत मानव है वो उसके क्रिया कलाब जो है वो न्याई सम्मत न्याई इवं धन सम्मत विचार वब वहाड संपन सत्यान भूति सही जो मानव उसको जागर के जढ़ता का अनभाव करता है क्योंकि इसको पता ही नहीं रहता है कि मनुष्य नूप में जीवन दुपर जीवन रूप में प्रशनी की राक्षन हिसलिए वो स्व्यम को शरीर मान करके उस विदी से प्रस्वत होता है मानविता की लक्ष में अध्ःत मानविता पूर्वक व्यवस्ता और समझ व्यवस्ता में भाड़ी दारी के लूप मैं मनेश्य द््धौरा किया गया काहिक बाचिक मांसिक रिया कर्म और उसके प्रचार प्रकाशन प्रदर्शन साहित कला की अभीव्यक्ति संप्रेशनाय कर्म इस पूरे अध्यान में जो हम पढ़ रहे हैं तो उपासना के संदर में भी हमको क्या क्या पढ़ना है तो मान काईक वाचिक मानसिक क्रिया कलाव ही स्वयम स्वराज्य कर्म जो स्वर्तंत्र मानों यक्ति संप्रेशना हैं जिस सभी कुछ कर्म में आती हैं और उपासना के जो अध्या है उसमें हम इन सभी को के संदर में अपनी प्रस्तुतियों को रखेंगी ज्यागरी की पूर्वक काईक वाचिक मांसिक प्रत कारित अनमोदित विदी से सुखी होने का जो कराकार कलाप है उसका भी हम लोग अध्या यहां पर उपासना की विदी से कैसे हम कर सकते हैं क्योंकि बाबाजीनी जो भी कुछ उनको यह अनुभा हुआ है वो अनुभा मूलत विदी से हुआ है और हम सब के लिए उन्होंने राजमार्ग बनाया है कि हम लोग उस तरीके की समाधी साधना तो कर नहीं सकते है तो हम लोग अध्यान पूरवक इस सहघ मालप से जा करतें उनको जो आनुभा हुआ है उसको हम लोग कल्पना में ला सकते हैं अनुभां मेरा nest раз कर सकते हैं उसको अपने आच्रें काद़ें विचार में ला कर दें अनुवोष पूर्वक्त हम लोग और अब मैं यहां से शुरू करती हूं कि उपास्ता जो हमारा अध्याय है इसमें उन्हों किन विंदू को किन बीन के संदर में वातों को रखा है तो उन्होंने ज्यान विभेक और मानवन लक्ष और जीवन लक्ष के संदर में यहां बाते रखी है ज्यान में अस्तित्व जीवन ज्यान मांगी तब उन आच्रन ज्यान इतीनों ज्यान से परपुन माना ही जागरत माना होता है जागरती के परिणाम स्वरूप माना में विवेग के पहचान होती है जो कि जीवन के अमरत्व शरीर के न सुख शांति संतोश और आनंदि के रूपने हैं अब आगी की जो चर्चा है वह आपके साथ पाठाग जी शेयर करें तो अभी तक योगेश भाई ने अध्याए एक में कर्म को देकर जो बाक्त कर्म दर्शन में तही गई है recur. उसको उसका अध्यन कराए यदि इसको ऐसा देखा है में तो कर्म दर्शन के तीन हिस्से ने पहला हिस्सा है इसमें कर्म कर्म को लेकर ने कर्द जो जिएन पच्छर उसको पर्स्ट किया है इस्टर्म का कि या जिखार होते हैं दूसरा CHCFO करने के लिए क्या कर나 हुआ कि उसके लिए आबापने को पास्तावित कीया है जो अध्याय दो मैं और आध्याय में उन्हों ने मूल रूप से दो प्रकार की उपासना जो है प्रस्तावित की है जिनको हम लोग इस अध्यायर में अध्यन करें ले इस पुस्तक का जो तीसरा हिस्सा है जिसको हम करें है विज्ञान तो जब हम उपासना की बात करते हैं तो उपासना में वरेक संवत ग्यान जो है वो उपासना के लिए अनिवार है लेकिन जिसको हम लोग विढ़ कहते हैं तो विढ़ान के जो बहुत सारे अभयाव हैं उनकी बात जो है बाबा जी ने अध्याय तिन में लिखी तो इस तरीके से ज्ञान विवेक और विढ़ान के मुख में मानों के कर्मदर्शन का फ्रतिपादन जो पूर्टिया गया है तो अध्याय दो को हम यहां से सुरू करते हैं तो अध्याय दो जिसका नाम है उपासना विवेग तो इसमें दिखा है मानव जीवन में उपासना एक महद्दपून भाग है तो जब हम उपासना के सध्याय को पढ़ेंगे तो इसमें हमको यह बात पीश पस्ट होगी कि बाबादी ने जो परंपरा में प्रचलित उपासना हैं उन में जो भूस सारी निरवफक्ताइं हैं उन निरवफक पाता हुब कैसे अटा के जो मानव जाती में मानव परंपरा में प्रमानित होने वाले इसलिए इसकी शुरुवाह करें मानो जीवन में उपासना में वांग उपासना ही मूल प्रुविट्यों का परिमार्जन परिवर्तन प्रक्रिया है तो मूल प्रुविट्यों का मतलब है प्लेश और हर्ष परिपाकात्मक मूल प्रुविट्यों और परिमारधण का मतलब है गुणात्मक परिवर्थन से तो पूर्व से मतलब है कि मानवीटा से मानवीटा में उसमें परिवर्थ यही यान्य आध्यन संस्कार यह वं सुभाव परिवर्तन вдt ही है यानि उपासना पूर्वक जो है संस्कार और सुभाव का परिवर्तन होता है और उसमें अध्यन एक आवश्यक प्रक्रिया है कि अध्यन को भी हम लोग उपासना ही मान सकते हैं उपासना के रूप में हैं अध्यन कि इसके बाद कि उपासना की अधारना क्या है Uपाय पूर्वक सहवास पाना हिए उपासना की अधारना है कि उपअधी के लिए तो से कि उप्यूपत पधति उसको उपाय पूर्वक के है साने हों सना रहना ओध्यार्ति है से जागरित या जागरित का होता है है दूसरे अर्थों में। मानो परापरा होगी तो ना तो इस तरीके से भी हम लोग सहवास का मतलब होता है साथ-साथ आने का मतलब है साथ-साथ होना रहना तो जो सहवास है मूर रूप से सहवास जागरिती का या जागरित का होता है दूसरे अर्थों में कहें जब मानो परंपरा होगी तो सिख्षा और विवस्ता का सहवास होगा तो विध्यारती जो है आच दूसरा हम सहवास को इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि सहवास का मतलब है संबंद में रहना जैसे हम परिवार में रहते हैं परिवार जो है समाज में रहता है तो परिवार में व्यक्तियों का सहवास है ना समाज में परिवारों का सहवास है ना समाज जो है राष्ट के सहवास समाज है और पूरे अंतराष्ट में राष्टों का सहवास इस तरीके से भी हम लोग सहवास को समझ सकते हैं है तो सहवास में यह जिसका विलिगी करण होता है ना अब इसमें देखिए कि जो हम परिवार में सहवास की बात करें कि मिलシों की निरनतरता हो जाते है मिलसे समय निर्वाय की निरनतरता हो गए और सम्द निरनतर्ता में तब वो जो सहवास है वो एक्रीके में बदल जाता है याने वह एकता की रूप में हो में हो गया एकत्तोकी होbbles覺 है इस रूप में हो जाता है याने अपास्का पूरी तो इसी तरीके से एक मां लीगे को की संसकार के लिए विद्यालेव में जाता है वहां अध्यन करता है और शिच्छा पूर्वत उसमें ज्ञान की निरंतरता हो गए तो वो सहवास से एक्चे में आगया याने जागरिती की निरंतरता उसके अंदर हो गए तो उस अर्थ में भी हम लोग सहवास और एक्चे को देख सकते हैं तो योग का जो परिवासा था व कि योग जो है वो एक्चे और सहवास के रूप में होता है कि इसके बाद लिखा है कि इसके लिए जिसके लिए यानने अउपासणा के लिए परिश्रम एमम अभ्यास है और परिश्रम को बावनी लिखा है परिमार्जित श्रम एक होता है कि हम कुछ भी करते रहें वो भी प्रकार से श्रम है जैसे अमानवी इता में जो श्रम है वो श्रम की बात नहीं कर रहें परिमार्जित श्रम की बात कर रहें तो परिमार्जित सब परिमाल मेना कोरेंग अर्थो्पार्जन के लिए लिखाए इसके लिए याने उपायद पूर्वत सहवास्ताना ही उपास्ना की अवधारना है यह नहीं और उपासना के लिए परिश्रम और अभ्यास के है चिंदद ना अभ्यास दूसरा व्योहारा अभ्यास तीसरा प्रयोग योग दिसको लोग करमा अभ्यास का इसके बात कर्माख्यात मर्म एक प्रकार की अपासना लिया कि फियर तो यह सक्काल्स एभम परिष्ञम से हमको इस्फूल सूठमवर कारंज की सफ्ट बता है इस फूल किसको कहा है तो जितनी भी जड़ त्रक्यूती है उसको स्फूल कहा है यह जिसको अम लोग भौतिक भी कहते हैं जो पदार्फिंड है उनको अम लोग इस्थूल के रहे हैं तीसरे तरीके से देखें तो जो शरीर हिर्दय प्राण का जो समूह है जिसको अम लोग सरीर रचना कहते हैं वह भी स्थुली है तो इसके बाद का कि सुक्ष्म को बहुत सुक्ष्म का मतलब है मन व्रित्थी और चित्त इन तीनों को मिलाके सुक्ष्म परिश्रम पार्ण केसे ही इस फूल शूंठ थीनार्म से तो इस्थूल की सत्वत्ता, सूप्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् आश्राइबर ही पूरी परंपरा में और जो अमसंदान किया है उसमें 仔Sc तो कारण सुक्ष्म और स्थूल से संस्थधी पदार्थ याने पदारध के अंदर जो स्थूल है कारण नियतिक्रम नियतिक्रम का मतलब का स्क्ष्ध बिर स्अब्धिक्रम wacky सुभावगती शहद रूप में जो प्रमाण है उसको शक्ति कह रहे हैं महीमा यानि इस सब का प्रभाव छेत्र है उसको महीमा कह रहे है विभूती विभूति का मतलब है ये सब पतात क्रिया करते हुए किसी अवस्था या पद के रूप में वैभवित हो जाता है उसको विभूति क्या रहे हैं और नीयम संबंदी याने एकाईयों के अंदर जो नियंतरन प्रस्ट भूवी है इकाईयों की जो नियंत्रन संबंदी खिरियावा कारण है इसको अनुसंदान, अनुसंदान सोध याने इन सब का अनुसंदान एवं सोध प्रसिद्ध है अनुसंदान का मतलब होता है अनुभाव मुलक उद्गाटन को अनुसंदान कहते हैं और सोध का मतलब है अध्यान, नेरिक्षन, परिक्षन, सर्वेक्षन, पूर्वत जो सीखिलती है वो सोध है सोध को ही अनुगमन पूर्वस अवधारणा भी कहा गया अनुगमन का मतलब है स्थूल से सूप्व और सूप्व में से कारण इस तरीके से सोध तो हम लोगों ने अभी तक ये बढ़ा कि जो उपासना है उपासना के लिए परिश्रम और अभ्यास है परिश्रम और अभ्यास से क्या होता है तो सूप्व कारण की सत्यवत्ता सत्यवत्ता जो है वह स्पस्थ होती है और इस से संबंदी पधार्थ्ट नियतिकरम, शक्ती, महिमा, विभूती और नियम संबंदी, अनुसंद्धान, एवं सोध प्रसिद्ध है गहाई इसमें हम लोगों ने सब दआये हैं इनकी परिवार्शाओं को भी मैंने आपके सामने यहां पर प्रस्तुत किए है अजय के बाद है अनुसंधान भौतिख बौतिक और आध्याकमिक प्रक्रियद मन्न चिंटन संकल्प अनुभूती के रूप में प्रतक्ष है तो जो अनुसंधान प्रक्रिया है वो मनन है मनन की प्रक्रिया मनन का मतलब होता है पूर्वानुद्रम को स्विकार करना मनन का मतलब है पूर्वानुद्रम पूर्वानुद्रम का मतलब है जो आत्मा से आने वाले संकेत हैं उनको स्विकार करना चिंतन का मतलब है पूर्वान द्रम को स्विकार करना तथा अस्तित्व सह संकेतों को स्विकार करने की ख्रिया इसको चिंतन कहा है और संकल्ब संकल्ब का मतलब है अन्वव सहर प्रमान को प्रमानित करने का निस्था द्रणता और उद्देश जब अन्वव संपन्यता के बाद संकल्ब है और संकल्ब का मतलब है कि जो भी अन्वव सहर उपलब्दी है उसको प्रमानित करना प्रमानित करने के लिए जो निस्था द्रण प्रमानित करने जाते हैं याने हम व्योहार और व्योसाय में जीते हैं तभी हमको न्याय-धर्म-सर्तिकी अनुपी होती है जो अनुसंदान को मनंच संकल प्रमा अनुपी के रूप में प्रत्यक्ट है यह बात यहां पर इस बर्टे की वे इसके बाद है स्कूल सुप्ष्म कारण को ब्रेकेट में लिखा है द्रस्टा का ताथ परिया है तो लिखा है देखने, समधने, प्रयोग करने, व्योहार करने, अनुपौग करने, योग चमता से संपन होने से है है यदि हम इसको समझना चाहते हैं स्थूद़॥ मुकारण को जीवन कि सथूदसूद। कारण का द्रश्णा है इसका इसका अर्थ है देखना समझना प्रयोग करना व्यवहार करने औरुभा करने यह संपन्य होना है तो प्रयोग का मतलब जिसटी के लिए प्रक्रिया दूसरा जब हम प्रयोब को आर्थिक कार्ट्रम में देखे तो प्रात्रितिक एस्वारे को परिवर्ति करने के लिए प्रारभुत्रम्ट्राशा को भी प्रयोब कहते हैं तो जो दरश्टा के रूप में मानव है या दरश्टा के उप में जीवन है तो जीवन किस्थो'll-सूंठ्सूप्म कारण को देख सकता है समसकता है प्रियोप कर सकता है व्यवहार कर सकता है और अन्भव करने की चमता से संपल्न हो सकता है इस अर्ख में यहां पर दृष्टा को इसपष्ट किया है फिर अगला वाक्य है उपासनाएं उतस्त, रूपस्त और आत्मस्त भेद सेन है पून अनभव के लिए की गई प्रक्रिया उतस्त उपासना है महिमा सहित रूपसानिद के लिए की गई प्रक्रिया उतst अपासना है और प्रत्यावर्टन अत्मस्त उतस्त उतस्त गोंत चाहिं रूपसानिद सेन हैं तो महिमा का मतलब होता है प्रभाव छेत्र सहित्र ना प्रभाव छेत्र को महिमा कहते हैं प्रभाव का मतलब है अपनी मौलिक पहचान याने जितना फैला है वही प्रभाव है तो प्रभाव छेत्र महिमा सहित रूप सानेदि के लिए तो यहां बेसिकली महिमा सहित रूप साने देता का मतलब है जिसको हम लोग कह रहे हैं एशना द्रैके लिए प्रत्या रूपस्त साथना है जिसको हम लोग देव आत्माओं की उपासना भी कह सकते हैं प्रत्यावर्तन प्रक्रिया ही आत्मस्त उपासना है प्रत्यावर्तन का मतलब है परावर्तन का मुल्यांकन मतल्या प्रक्रियाही ही मतल्लो कुर्वध तो जीते समय जो मुल्यांकन होता है मुल्यांकन पूर्वज जो है बोध और अनुभव अनुभूती की जो प्रिया होती है यह वही आत्मस उपासना है ऐसा मुझे तो ऐसे ही समझ में आ रहा है क्रत्यावर्तन की परिवासा एक बार मैं फिल से पड़ देता हूं करत्यावर्तन का मुल्यांकन व्यवस्ता में से प्रियोजन सक्त्य समाधान न्याय सहर मुल्यांकन स्विप्ट करिया है तो जिसको हम लोग अध्यान करें बेशिकली जो अध्यान है वो आत्मस उपासना है कि एशना त्रह के लिए जो पासना है वो रूपस उपासना है पून जाड़ुती के लिए जो उपासना है या पून अनभौ के लिए जो उपासना है वो फूतस उपासना है जिसके लिए जिसके लिए मानोबाद है ऐसा ये थीम प्रकार की उपासनाएं है और उपासना से क्या होता है तो कारण इस्थूल और सूच कारण सूच में स्थूल की सत्वत्ता इसपस्ट होती है अनुसंदान का मतलब है मनन चिंतन संकल्प और अनभूती की रूप में अनुसंदान प्रक्रिया है और इसी को हम लोग भौतिक और आध्यात में किरें है तो वितिक का मतलब प्रत्या वरता निपूरता और उपादन के रूप में भौधिक है और आध्यातमिक का मतलब है ज्ञान पूरता के लिए निपूरता कुशलता तार यांपांडीत है कि प्रमित्यों के परिमार्गन के लिए ही उपासना है और उपासना ही मानव जीवन का कारेक्रम इस वाकिका अर्तिश्पस होता है मानव में पूरता और परिमार्गन सीनता की अपेख्षा प्रतिक इस्तिती में पाई जाती है तो यहाँ पर जब हम प्रतिक इस्तिती की बात कर रहे हैं तो मानव पाँच इस्तितियों में है तो मानव में पूंता और परिमार्जन सीलता व्यक्ति में भी है परिवार में भी है समाजमें भी है राश्व रम्सराव में मानाओ में पूंता और परिमारजन सीलता की अपेच की प्रतियीं पाई जाती यह पाच्शों पाई जाती है झाज का-ऑडिकमारजन सीलता ही निपूंता युण-कृसलता ता है नई वाली किताब में साः निपुनता पंडित ही लिका हुआ है लेकिन जो परान किताब मेरे पास है उसमें लिखा ili निपूनता योन कुछ अपन्डित है और यहां भूनता को और परीमारग स्प्राब है कि में इस्पास किया गया है पांडित से अधिक ज्यान क्योंकि पांडित कुन है इसलिए ज्यान कुन है इसलिए ज्यान से ज्यादा तो कुछ होता नहीं इसलिए पांडित से अधिक ज्यान और निपुनता-कुसलता से अधिक व्योहार एवं उत्पादन नहीं है तो निकुनता कुछलता से अधिक व्योहार और अत्पादं नहीं है। और पांडित से अधिक जान नहीं है। परिमारजन सीर्था उत्पादन व्योहार नहीं पाई जाती है। फिर आगे लिखा है पांडित ही प्रबुद्धता है तो जब हम पांडित ही प्रबुद्धता है तब प्रबुद्धता को हम कहां पैचानते हैं तो मानो परंपरा में पहचान तो मानो परंपरा में जो ज्ञान विवेक विज्ञान संपनता है उसी को प्रबुद्धता के रूप में प्रबुद्धता है तो फांडिती ही प्रबुद्धता है इसी को हम जब विवस्था में लेखते हैं तो प्रबुद्धता ही शिक्षा एव यहने जब जागरित मानों परंपरा में सिख्षा विवस्ता इस्थापित हो जाएगी है ना उससे पूर्व तर उससे पूर्व तर उपासना संपन्दता के लिए ज्ञान विवेक संपन्दता होने के बाद जब उसको व्योहार में और व्योसाय में हम नियोजित करते हैं उससे परंपरा में सिख्षा और विवस्ता की स्थापना पूर्वत प्रतिश्था पूर्वत जो प्रभुद्धता है वो पीडि से पीडि सुलब हो जाती है इसलिए इस समय यानि जब हम लोग उपासना कर रहे हैं या उपासना स्थील है उस सिस्थिती में प्रभुद्धता से परिपूम होने तक उपासना अकेंत सहायक है फिर आगे है देवी देवता तीन प्रकार से गण्दे तो हमारी परंपरा में भी देवी देवतां बहुत सारा जिक्र है कैते हैं 33 करोण देवी देवता है या या देवता भी बोल सकते हैं कि यह देवी देवता कहने से ऐसा लगता है कि में भी को धेद होता है कि ना तो शरीर जब नहीं रहता है तो क्योंजी सरीर के आधार पर जो है इसली पूरुश का भी लेकिन जब सरीर नहीं है उस सरीर वीहिंदा कि इसलिकीन में जो आत्मा थैस इसलिए देवता भी लगता है। Benson जो दिसको प्यूप लगता है तो भू अंतरिक्ष दि प्रिश्थानी है। प्रकार प्रज़ के रूप में घंड है। और यहीं क्लासिफिकेशन या वर्गी करंड किया गया है ये उनकी विच्राण चंता पर आधारित हैं भे ये लिखा है कि जो चैतनमिकाई सुक्ष्मा कारण कृया के संवल्बित रूप मेरतिकार ज्याकिदक वुद्ध खित्म के लोगति रूप से है यही आत्मुपुझ है आत्मुपुझ का मतलब हुआ मन व्रत्ति चित बुद्धी आत्मा इन पांचों का जो संब्लिक रूप है या अभिवाज रूप है उसी को आत्मुपुझ कह रहे हैं और यही देवी देवता है तिप क्योंकि इसको थोड़ा सांगे डिफ और जो सुक्ष में क्रियाएं हैं वो चित्त से तथा कारण क्रिया आत्मा से नियंत्रित पाई जाती है तो जो स्थूल सरीर है वो प्राण वायू से नियंत्रित होता है और जो सुक्ष म क्रियाएं यहने मन व्रत्ति चित्ति की जो क्रियाएं वो चित्त से नियंत्रित होत इस तरीके से इन में नियंद्रन को अंब्लो पहचान सकते हैं नियंद्रन के रूप में ही स्तिति वत्ता रहती है जिसको अंब स्तिति वत्ता कह रहती है पिर अगला सेंटेंस है शूप्ष और कारण का व्योग नहीं है यहाने मन वरितिजित और कारण के रूप में गुद्धी और आत्मा इनका व्योग नहीं है। आप अना और फिर सूंप्ष में हम कारण का संकेत है सूंप्ष कारण का संकेत के इवल श्रीर को संचालित करने में इसमश्ट होता है कि यह मैं सूप्ष और कारण की जो उपस्तिती है या उसका अस्कित्व है वह स्थूल स्थोल को संचालित करने में स्पस होता है और फिर ये भी लिखा साथ ही है अनिवारे भी हैं फिर है इस तूल शरीर रहित अवस्ता में जब इस तूल सरी नहीं है वो सवस्ता में बुद्धि के संकेता नुसार की सुप में क्रियाएं संपन होती है एक सब्सक्राव कि नहीं नहीं है सब्सक्राद व स्पराव कि इसमें दोनों बाते हैं जैदि एक्रति में जीव-चेत्ना में बुद्दी हेहंकार की ूपमे रहती है जीव-चेत्ना से ही सुप्ष्म् पृआव को वो संपन्द होती है और जिस्तमेश्स में जागरती है तब बुद्धी संपन्द्ड यह तो बोट शंपन्द बुद्धी के संकेतों को ग्रहन करके जो सुक्ठ्म किरियाय मन वृत्ति ओर चित्य है कि न यंधर डिके हैं ज्वर कृति हो करती है फूंद्रत क्या कहा गया है उसको आगे उसका अधिन कराएंगे। तो अभी तक पाठिक जी से उसम देखे कि उपासनाएं जो हैं वो किस प्रकार से हैं तो कोटस्त रूपस थेवं आत्मस्त भेट से उपासनाएं होती हैं और उन उपासनाओं के परिणाम में किस प्रकार से उपको पहचाना जाता है उसको इन आगे के जो पैराग्राफ हैं इन में बताया गया है हिए तीनों प्रकार की साधनाओं के फल स्वलूप भी प्रकार के देड़ता गों आंतरिक्स सक्षा और भू सबूलि होते हैं तो यही करमसर्द् ermi अत्मा देवात्मा एवन भूत आत्मा हैं तो यही तीनों प्रकार के देड़ता जो हैं उनको पहान तीनों प्रकाश के देवता ड्योश्चा असीम आवकाश के विचलने वाले अंतरिक्ष में इस्थली का मतलग होता है एक ब्रह्मान्द के वार्तवर में ब्शुने वाले होते हैं यही करम से दिव्यात्मा अब भूत्वात्मा तो इन तीनों का जो अंतर किया गया है तीनों प्रकार की जो हमारे यहां बात्चित हुई है पशुमानव, राक्षस मानव, देव मानव और दिव्य मानव अना मानव को कोई पद नहीं माना गया है इसलिए हम लोग पशुमानव को तो गिलते ही नहीं है चार पद जो बताएगा है प्राणपद, ध्रांतपद, देवपद, अग्यदेपद उस अंदर में यहां पर बात की गई है जो भ्रांतपद में है वो सब भूत आत्मा है और जो देवपद में है वो सब अंतरिक्ष में मतलब जो देवपद चक्र में है और जो अस्वतंत्र ह यह सुद्धेया मुद्धविति सुमा RI है यह सब स्वतन्त्र यह पध मुकत है नहीं है इन पर आगे के जो पहर कहा गया है आचनल पूलन देवा नता पौनल जागरति संपंगता करण दीवयात्मा दिवयात्मा जो आचनल पौनल लोग सही है उसे बताएं ब्रह्मान्ड के इस्तर पर वीचलने वाले लोगों को जो दिव्यात्माई होती हैं उनको कहा जाता है और जो क्रियापुनिता से संपन सर्तरक्ता सहीध होने के कारण देवात्मा एवं विश्यों में तीब्र आसक्ति एवं सशंक्ता सहीध भयवश भूतात्मा हैं राक्षास मानाव एवं पशु मानावी देहांतर भूतात्मा मानवीता पुन मानाव देव मानावी शरीरांतर देवात्मा तथा दिव्य मानावी शरीर त्यागने के अनंतर दिव्यात्मा की कोटिने गणने हैं मतलब आचरण पूल्न जागरती संपनेता के कारण देवयात्मा है पूल्न जागरती यहाँ पर क्यों कहा गया है जब एशनाव के आधार पर मानुद क्रिया कलाव करता है तो उसके क्रिया क्लाब किसी आशा के साथ रहते हैं तो वो उसकी सी अर्थ में अपने को नियोजित करता है जब कि स्वतंत्र माना जो है वो करता भी पूर्थी उपकार के अर्थ में अपने को प्रेक्ट करता है तो यहां पर पूर्ण फल रेता है जो दिव्यात्मा है उसको पूर्ण प्रतिफल प्रतिफल की अप्रविय करना और वही उपकार विदी है तो यह उपकार विदी भी नहीं आती है इसलिए इन आधारों पर यह जो वर्गी करनी हापर किया गया है इसको मैंने ऐसा ही समझा है कि आच्रन पूर्ण जागरी के संपनेता के करना दिवय आत्मा क्रिया पूर्णता से संपन सत्रकता सहीथ होने के करना देव आत्मा एवं विश्यों में तीब्र आशक्ति एवं तो जो मानाँ होता है वह सभी निर्भांति की तक ही और जो देव आत। प्रहवी देव मानवी शर्यर आंतर देवात्म दिव्य मानवी शरीर च्यागने के नंतर दिव्यात्मा की कोटी में गढ़ने होते हैं, भूत आत्मा अब इनके क्लिया कलाव यह इनके विशे क्या हैं, यह किन चीजों में इनकी रति पाई जाती है, तो भूत आत्मा अधिदैविक तत्तों में, देवात्मा अधिदैविक तछों में तत्धत दिव्यात्मा है अध्यात्म में तदात्मा होती हैं इसलिए कई तरफियां स्थापित की दें अब उद्टा कहां होगी तरफ उनका इस वात को प्रस्तुत कि आ गया है कि बहुत आत्माय आधि भौतिक तत्वों में जो जड़ बक्ष है उसमें वो तादात में रहती है और देवात्माय बधिक्ता में अना बधिक्ता को दीदिश्च शुक भी बोला गया है तो देवात्माय अधिदैविक तत्वों में तत्था दिवी आत्माय अध्यात्मे में तदात में होती है और अध्यात मतलब व्यापक्ता में तादात में रहती है इसलिए जो दिवी आत्माय का विशय है वो केवल सत्य रहता है और दिवी आत्माय के विशय है उसमें लेकिन देवात्मा में क्येवल रहती है वसी क्तला। के लिए काम करता है और देवयात्मा से ही मुक्त सनु स्कत्य जीद्न में लेकिन देवत्ता चानी में हो sophisticated जूने all-Leo भासट के लिद्धा चाहिं को क्या जीता है बता कलने में के स्कत्र स्ट मुट्द्धाम वो यो हैं जो आपकास में विचलने हो वारे हैं इनको दिवयात्मा अंतरिक्ष एक भ्रमान्ड की सीमा में इक सोलाह reg texture 101 प्रति आठेंक्व करęt्तु में करते हैं उनको ब्रतवित ने किया है आधी भॣ 보htit । प्रकार बताय गया है और फिर इनके जो तादातमेता है वो कहां होगी और इन तीनों के फल स्वरूप में क्या हमको व्यवहार पक्ष में दिखाई देगा कारे व्यवहार में उसकी यहां पर चर्चा की गई है कि अधी भातिकी सीमा में उत्पादन प्रधान व्यवहार, मतलब जो भातिक्ता की सीमा नहीं है, जैसे अभी हम लोग जी रहे हैं, कभी उत्पादन प्रधान व्यवहार है, मतलब उत्पादन के लिए व्यवहार है, व्यवहार के लिए उत्पादन नहीं है, जो कि मद्यास में संपत्ति जो है वह समाज की मानी गई यह व्यक्ति की संपत्ति उसको नहीं माना गया इसे यहां पर बहुत अउप्षट से समझने में आती है कि अधिवोठी की सीमा में उत्पादन प्धादन ब्यवहार गज्धिढ़ीग सीमा में तो मतलब अधिदैalah सीमा में क्या रहता है जहां इसमा उंकmittelантके ऊऱ्माना होते हैं वह ज्राथ हमघ्वासी तो प्रकहषी प्रद्द हनुति और दो करेंगी मतलब यह सारा उतफदन लाव के लिए नहीं होगा संबंदों के समुचित निर्वाह के लिए में जागरती भी एक पक्षे है तो जागरती के लिए व्यवहार से प्रस्तुत होना ही आवश्चेक है उस व्यवहार से अध्याद्यSa a已 पिछारेंगे Самरें मतलब अध्यात्याद्य store पूर्ण जीवन ने केवल अनुła पिछा रहता है वहाँ पीज्णता दरता नहीं रहती है वहां पर वह सम्मेक्ष्टि से सम्मेक्ष्ण कलाब करता है और उसके क्रियाक लाप में उसके विचार कारे विवहाँ में तीरों में जो एक सुतरता है वो स्वतंतर रूप से प्रस्तूत होती है इसलिए उनके मारुक दर्ष्टन में भूत आत्मा और बेवात्मा कारे करते हैं यह सब एक जीवन के अंदर ही होने वाली स्थितियां है जो उनके मतलब उनके जो उनके जो इस्थितियां है वो केकिन तत्वों में उन तादात में पाया गया है किस प्रकार से उनमें आच्रन पूर्णता और क्रिया पूर्णता के रूप में किस प्रकार से है और जो भूत आत्मा है उनमें आच्रिया पूर्णता नहीं होती है इस जीवन में ब्यवस्थित एवं अनुशासित तथा भौतिक जीवन में अनानुशासित एवं अब्यवस्थित पाया जाता है जैसा कि मैंने आप से भी कहा कि इसलिए व्योहार एवं व्यवसार में अध्यात को पूर्ण जीवन में सैयत एवं नियंत्रिक रहते हैं वहाँ पून फल है स्वापात्रता है वहाँ पर पाने के इच्छा से कुछ भी निक्या जाता है यह स्वापात्रता ही हमारे स्वतंत्रता का अधार है तो जो स्वापात्रता में कोई भी जीवन इस्तित्थ हो जाता है तब वो देने कर्थ में उपकार कर्थ में अपनी समस्त तता बहुतिक जीवन में अनानुशासित पाया जाता है यह तो इस पष्ठी हो रहां इस जो वाक्य रचना है अधि में विवस्तित पाया जाता है इसलिए अध्यात में पूर्ण जीवन में ही मानों की चारों आयामों की एक सूत्रता पाई जाती है, तो माना में जो चार आयाम है, विचार, व्यवहार, कारे और अनुभाव, विचार, कारे और व्यवहार, ये चारों जो उसके आयाम है, तो चारों आयामे में एक सुतरता रहती है, तो अनुभाव सम्मत उसका विचार होता है, अनुभाव विचार सम्मत उसका व्यवहार होत इस प्रकार से इस मानों में जो एक सुठता है चारों आजामों के माध्यम सी दर्शन ने प्रस्तावित की गए जिसकी यहां पर व्याख्या है विशय चतुस्त्य के लिए अधिभातिक तक्तों में अब यहां पर फिर बात करने हैं कि जो है वो भूत आत्मा जो है और देवा शामाजिक एबं व्याभारिक मुल्यों में दीवयवान अध्यात्मे में तादाघ में पाया जाता है जिसके लिए ही क्रम से आशक्ति उपासना एबं निस्था प्रयुक्त होती है मतलब जिए विशय चतुस्टे में या जो भृतिक पक्ष में तादात में है वो विशय च ज्ञति करते हैं दिवालाइफ आध्यात्मेन में थाधात्में पाई जाता है जिसके लीए हिक्रम से अशक्ति उपास्ना एवं मिष्ठा प्रयylक्त होती है यहां पर प्रयlation से है प्रवुद्धता थी। होती है शयू eder हमानों में यह घूता गया है जिसको आगे हम लोग यहां पर रखेंगे तो अब इसके आगे परमात्मा सत्ता में संपुन जड़ चैत्यन्यात्मक प्रकृति संप्रत्त है इसलिए यह में अनुभव परियंत जागरती के लिए बाद है यह में अनुभव परियंत जागरती के लिए जागरती क्यों बाद है कोई बी इकाई जो है माना इकाई यह बाद है इसलिए कि अस्तित में जितनी भी क्रियाएं हैं, वो किसी प्रियोजन से हैं, जितनी भी अवस्थाएं हैं, उन प्रियोजन की पूर्ति के लिए हैं, तो ज्याना अवस्था जो है, वो सहस्तित को प्रमाणित करने के लिए हैं, क्योंकि मानों में ही कल्पना शीर्ता और कर्म सत्ता को अनवहारो का अधिकार उसके पास प्राप्त है। स्पष्ट करना चाहते हूं जो कि हमारे भाई बंदु कई बार अपने प्रश्टों में पूछते रहते हैं कि दर्शन और अनुभव इसके बारे में वह बहुत जिग्यासाइन रगते हैं तो मैं इस पश्टी करन जो मुझे मद्याज दर्शन के अध्यान से समझने आया है व जा में चक्षु से देखने के लिए कोई दूरी चाहिए बिना दूरी के कुछ देखना होता नहीं है तो इसलिए दूरी में ही देखना होता है तो मन से ब्रत्ती की दूरी है तो मन ब्रत्ती को देखता है ब्रत्ती से चित्त की दूरी है तो चित्त को देखती है और चित्त यहां पर दूरी होती है वहाँ अनुभाव के लिए यहां पर उनुभाव के बगए्र मान ayiba जय्म को व्यवस्था में प्रमानित की नहीं कर पाती है तो बाबा ऑर अध्यान पूर्वग हम इसको समझ सकते हैं transaction हमनों ने विश्वास दिया है तो अनुभो और दर्शन में इतने अनसी है दर्शन किसी द्रश्टि पूरवग देखना हि Desert Run Sen Chi शॅब तो हम किसी से लिग रहे हैं तरदम और जो किवल सत्य की द्रश्टी से देखते हैं वो सब दिव हैं इसलिए अचान पूर्णता का प्रमार दिये बगार उसमें त्रप्ति का प्रकाशन नहीं है वे प्रतियों कुर्णता क्यों है यह जान पूलता क्यों है रोपने रहती है जिसको प्राडमय कोश्ट के रूप में हम लोग पहचानते हैं और कोशों के विकास के परिनाम में ही ज्यानावस्था का उदय हुआ है और ज्यानावस्था जो है वो आनदमय कोश्ट के उदय के साथ जगरती की और गति शील है और विग्यादमय कोश्ट के उदय के साथ ही को प्रमानित प्रमपल के रूपने अपने को प्रमानित रूपने देखते कर पाने में समर्थ होती है को ब्रह्मित वानों सहपेक्षेस्टा से प्रीडि और जो प्रुषक्ष ऑवेश्थ है ये स्वापातरता निकों न पहछान पाना ये जो तो मुख्या पेक्षा है यही सापेक्षता है माना इकाई को जिस दिन ये विश्वास होता है कि वो स्वयम से अपने मांसिक और शारीरे क्वश्रक्त कि पूर्ति कर पाता है तब वो भ्रम से हो chil नहीं तो जब तक उसको स्वयम में विश्वास नहीं आता कि मैं अपनी मानसिक और शारीरिक आवश्च्टाउं की पूर्ति करने के लिए इस लिए परिवार व्यवत्था में व्यवत्था की इतिकाई के रूप में रस्तुत होता है इसलिए कभी भी मानव को मद्यदर्शन में मानव को व्यवत्था की इकाई के रूप में नहीं बल्कि परिवार मुलक स्वराज व्यवत्था को व्यवत्था की इकाई के रूप में प्रस्तुत किया गया है मानवी काई जो है कि समगरे विवस्था में भागीदार के रूप में है उत्तर्ष कहां तक है तो भ्रहममुक्ती तक अब आगे से पाथक जी आपके सामने अपना प्रिस्ताव कि आगे जाने से पहले एक बार पीछे चलते हैं तो अभी तक हमने क्या पड़ा तो मानों जीवन में उपासना एक मातपून भाग है उपासना मूल प्रुवित्यों का परिमार्जन परिवर्तन है इसके लिए अध् पूर्वक्त सेवास को पाना ही उपासना के अधारना है उपासना के लिए परिश्रम और अभ्यास हावश्यक है अभ्यास अभ्यास परिश्रम से इस्थूल सूप्म कारण की सत्वत्ता इस्पस्त होती है इसके तत्व संबंदी पदात नियतिक्रम सक्ति मैमा विभूती ए बताया कि मनन चिंतन संकल्प एवं अनभूती के रूप में प्रत्यक्ष है फिर कहा कि स्कूल सुक्ष्व कारण द्रश्टा का ताथ पर देखने समझने प्रयोग करने व्योहार करने और अन्भाव करने योग छंता संपन्न होने से है फिर आंगे हमने देखा कि उपासनाएं जो है तीन प्रकार की है पूतस्त रूपस्त और आत्मस्त जिसके लिए मानो बाद है इसके बाद बताये कि प्रिविट्टि का परिमार्दन ही मानो जीवन का मूल कारक्रम है तो प्रिविट्टियों का परिमार्दन ही मानो जीवन का कारक्रम है फिर कहा कि मानों में पूंत के परिमारजन और स्कृत vorbereते प्र clic चार्प अंतराश में इसके बाद बोला परिमारजन सिल्ता ऑपBIH65 पांडित से अधिक ज्यान निपुनता कुसलता से अधिक व्योहार नहीं है परिमारद शीमता जो है उत्पादन वह व्योहार में पाई जाती है फिर आगे हम लोगों ने देखा कि पांडित ही प्रभुद्धता प्रभुद्धता ही शिक्षा व्यवस्ता और प्रभुद्धता से परिपून होते तक उपासना अतियन्त सहाय है फिर इसके बाद तीन प्रकार के देवताओं की बात करी भू अंत्रिक्ष और दिविस्थान जो उनकी विच्रण शम्ता के अधार पर है इसके बाद यह बताया कि जो इस्थून शरीर है वो प्राण वायूं से नियंत्रिक होता है और सुप क्रियां चित्र से नियंत्रिक होती है वो कारण क्रिया आत्मा से नियंत्रिक होती है फिर इसके बाद यह कहा कि सूप और कार प्रविद्ध करने से सपस्थ होता है फिर इस फूल शरीर रहिद अवस्था में बुद्धी के संकेता नुसार ही सूप्वित्रियाएं संपन होती है यहां तक मैंने इसको दिवाइस किया इसके बाद सुनीता ने जो अपनी प्रस्तुती भी उसमें उन्होंने बताया कि तीन सकती प्रकार स hesitant है धोल सरीर घर अंत्रियट अत्मक ह Tai डाले लोज़े को अलγοर नेने जो जीवन या सपथरी समिय में जीते हुए त्यार कर देते हैं और स्थिति में जो इक भुमी के वातावरन अंस प्रिच्रन हो सकता है तरी 안녕하세요 इसके बाद प्र bounces इसकी बात भी थर यह बताया कि यह जो ईंट दो कहते हैं तो आचरन पूंता के आज़िन वह दिबाल रहें सद्वाजित ओसजय जतन सब्सक्राइब कर दिवाई तो इसी में तो सmbієं किया डिपाइं गया कर्षास मानाउ पसुमानाफ ही देहांतर के बाद भूत आत्मा है मानाव और देवमानाव ही देवाअत्मा है और जो दिब मानव हैं चली त्यागने के अनंतर है इसी लिए तीन कोटी में इस्थाफित हैं तो अधिबोतिक का मतलब है उत्पादन प्रधन व्योभार है यहीं है जो भी कुछ व्योहार करते हैं वह भूतिकता के लिए करते हैं कि धन संपदा के लिए करते हैं कि अदी देबी सीवा में व्योहार प्रदान उत्पादन इस इसको हम लोग करें हैं कि अध्यात्मिक जीवन में अनभाव मुलग विचार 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 उसका विचार और उसके बार उत्पादन इस कर्म जो है ही सबस्ता एंध्या के अध्याय मांय सब्सक्राइं में में आध्यात्मृ। पिर पिर इस के बात पूला है अध्यात्यंजी मैं वत्रेश्ट व हैं और इसे लिए आध्यात्मू जीवन में ही मानों में चारों आयान की सुनीता ने बताया अनबाव विचार व्योहार व्योसाइड की एक सुत्रता जो है वो पाई जाती है विश्य चतुष्ट में अधि-बहुतिक ततों में आसक्ति के रूप में होता है और एश्णात्रय के लिए जो अधि-देवी जो सामाजिक और व्योहारिक मुल्यों में जो रत रहते हैं उसी को उपासना कहते हैं भ्रह्मुक्ति के जो मुल्य निर्वाय है वो मुल्यों में जीने करतव दाइत्य के रूप में न्याय निर्वाय की निरंतरता को पा लेने के लिए जो परिश्रम है जो अभ्यास है उसी को उपासना कहे रहे हैं और भ्रह्मुक्ति के लिए जो आध्यात्म में तादात्मता है याने जिसको ह परिवासिति और फिर सुनीता ने इसको काफी विश्थार से परश्चिक है कि परमात्मा में संपूर्चतन्य प्रच्ट्टि जो हैं इसी लिए परमात्मा में याने ब्रह्म सथा या व्यापक में ही अनुभ्व पर्यंत ज़्यागृती के लिए यह याने प्रकृति बाद्ध है यहां जो बातधिता है तो बात्यता का अर्थ होता है अक्रति फ्लव carries शिकार किया हूँ अ कि अ다 mag bada ke sisteragne कि मानओ प्रपिर्ति की अजांग्रति या भामति वसिए है कि मानओ में शाफेक्षिता से प्रपिरित मान वह साफेक्षिता से बीद के आवेशित या समब्ध है तो सापेक्षिता का का मतलब है कि जो अमानीवी प्रुवित्य हैं, उनके साथ उनसे पीडित है जिसको हम लोग प्री लाभात्मक्त प्रुवित्य हैं या जो संग्रायादी प्रुवित्य या काम-क्रोथ, लोग, भौ, मद, मासर से आवेशित हैं या इस संबध हैं, इस रूम में प्रत्यक्छ ह ब्रह्मित मानौप जो है और यह सापेच्छता तब तक दिखती है जब तक कि ब्रह्म मुक्त नहीं हो जाते हैं अज्ञान से मुक्त नहीं हो जाते हैं तब तक जो है यह सापेच्छता दिखती है क्योंकि ब्रह्म मुक्त अवस्ता ही उसका परमोत कर्स है हर इकाई का जो पर पिश्टितक हपित करना है किस इसमें जो मूझ्वात ही कि आगे का जो सूद्र नियंत्रन ही नियम कि प्रेरणा संयोजन सापेक्षता संगती प्रणाम प्रिया आच्रन योग वियोग संयोग पद अवस्था एवं नियंत्रन है ऐसा दिखाए तो जो बेसिकली एदि हम इसको संपूर्ण प्रकृती में समझें चारों वस्थाओं की प्रकृती और जागरि है नियम का भी परिवासा ऐसा दिया है कि इकाई की जो नियंद्रन प्रस्थ भूमी है उसी हम नियम केते हैं घखिष स्पत्र नियम कि नियम कि अ को थो लोग ने ऐसा व्यभाथ बढ़ा था कि बोद्धिक सामाजिक और प्राकृतिक नियम को पहला जो अध्याय था कर्म का उसमें भी बहुतिक सामाजिक प्राकृतिक नियमों की तो बहुतिक सामाजिक प्राकृतिक नियम पूर्वा की मानों में नियंत्रण है जाना बहुतिक नियमों से विचार का नियंत्रण है सामाजिक नियमों से व्योहार का नियंत्रण प्राकृतिक नियमों से जो है पुद्पादन का नियंत्रण का बना रहना ही नियम के रूप में पहचालने में आता है फिर लिखा है तो प्रेड़ना का मतलब है तो प्रेड़ना भी नियंत्रण wohin जैन के दिसा के परिवर्तन के लीए प्राप्त दबाव और प्रवाव उसी को प्रेड़ना होताया की बाद compromise अपने को अपनी कल्पना सीवता को नियोजित करते हैं उससे सापेग्षिता स्रम गति परणाम तो स्रम गति परणाम में भी नियंद्रन जो है वो बना रहता है इसके बाद क्रिया है क्रिया को हम लोग लोग को इस्तिती गति के संव include वर्तामान तके रूप में हम लोग क्रिया को देखते हैं हर जो है आ में वेवस्ता है कैसा आमने उसमें समाधाना उंक होतिकवाद में पड़ा और समढूर्विवस्ता में भागिदार ही है रूप में कुसी को पैचान सकती है। इसलिए नियम का एक परिवासा ये लिखा है कि नियम ही नियम ही नियम है। एक उपरिवास लिखाओ रहों ज्योकि आरईकाये अपनी मॉलिखती साथ ही नियनत्रण में रहती इसके बाद है योग भी नियनत्रण है तो योग का मतलब है मिलन यान यान o的न के लिए और मिलन सखल मों होता है नियन पर बना रहता है पिर इसके बाद है वियोग होता है साने दिता से दूर होना लेकिन जो साने दिता से दूर होते हैं उसमें योग की संभावना बनी रहती है इसलिए ऐसा नहीं है कि वियोग का मतलब है कि हमेशा के लिए वियोग हो जाए तो सानिद्धता से दूर होना हमको कई बार सानिद्धता उसे जैसे सिछा संस्कार में गुरू की जो सानिद्धता है उससे दूर होते हैं लेकिन उसका मतलब यह नहीं है कि अनियंत्रण हो जाता है तो वियोग भी जो है योग की सम्हावन नां के रूप में रहता है फिर सैन्यौक है सईयोंक का मतलब कुपता के अर्थ में मिलन होग tulips अभी और व्यक्ति परिवारवाल नजनता रावगय है अखंठ समास्टा वह वृस्ता के अर्थ में एक सुत्रित हो जाते हैं याने मिल जाते हैं उसी का नाम संयोग है ना तो संयोग पुर्वा की हम लोग अखन समार सार्भों व्यवस्ता पर अपने को प्रमानित कर सकते हैं यह जो सारी चीज़ों को हमने देखा यह चारों वस्खाओं में हैं इसलिए पद के रूप में जो है नियंत्रन इस पर स्थ होता है तो जो चार पदों की जो बात आई जिसको कहा के स्थित्म प्रा ब्रामति प्देव पड्रों सभी पदड्र है अपने आप में नियंत्रन ही है कि सीने मुझसे प्रसंद कूछा था है इसम्हें कि तो गर्रमर पर में जो पेड़ा है जो है वह नियंत्रत करने का काम करती है फैन्जिब लिए और करने का क्यों क Baptist है तो राय 풀 दुब्व की निरंतर्ता नहीं होती है इसलिए दुब्व नियंत्रण का का में और इस तरीके से जो चारों अवस्ताएं जो है स्वेम में विवस्ता वह समझ घ्रूर पूरत में हमें लोग नियंत्रण का अध्यन करते हैं नियंत्रन पूर्वकी उपासनाय उपासनाय नियंत्रन के लिए ही होती है जैसा कि हम लोगों ने अभी देखा था कि जो कारण क्रियाये हैं वो आत्मा से नियंत्रित होती है और जो सुप्ष में क्रियाये हैं वो चित्त से नियंत्रित होती है और wyस्तून क्रिया है जिसको हम लोग के रहे हैं तो प्राण से नियंत्रित होती है तो नियंत्रन को प्राप्त कर लेना यही तो उपासना का मुझ्ड उद्यश है पिर इसके बाद लिखा है कि वीध्या है। जीवन घ्यान हो जाना है ना। हिर और है ऐस्तित्तो ग्यान मान्मी आश्रम ग्यान के साथ हो उसके साथ से कुछ हमारे जीने में प्रम्हानिक हुजाना जिसका नाम मंध जूह सब्सक्रदेज का जीवन विध्या के रूप में जो विध्या है वह दिवं आत्माओं की उपासनां सस्के आत्माओं की अपास्ना जो है वो उप्विध्या है उप्विध्या का मतलब है ने समाधान और व्योहार के रूप में ना जिसको अमलों के रहे हैं कि समाधान हो और ज्यायम्व हार उसको उप्यात्माँ के लिए उपासना दिब्भात्माव की उपासना चागरती पूरवत भ्रम्मुक्त जागरती पुर्वक भ्रह्मुक्ति सहित ब्धिक समाधान और भ्वतिक सम्रुद्धी के लिए है दिव आत्माओं की उपासना जागरती पुर्वक भ्रह्मुक्ति सहित ब्वतिक समाधान और भ्वतिक सम्रुद्धी के लिए किया जाना प्रसिद्ध है खेबल भुतिकता के लिए किया जाना प्रसिद है इसके बाद है सभी आत्माये अपने अपने सुभाव सभी आत्माएं मतलग ये तीनों प्रकार की दिवात्माएं देवात्माएं भूत आत्माएं अपने अपने सुभाव से संपन्न है याने भूत आत्माएं जो है वो दीनता हींता कुरूरता से और जो देवात्माएं है वो धीरता वीरता उदारता दयाकरपा से और जो दिवा आत्माएं हैं वो दयाकवा करना के सुभाव से संपन्ध है यही उनकी प्रतिष्ठा है तुसी को अब लोग सुभाव प्रतिष्ठा भी कहते हैं इससे अधिक उनमें से इससे अधिक सुभाव का प्रतिष्ठा नहीं है केवल भृतिक्ता ही फिर कंक्लूजन क्या निकाला इस क्योंकि मानों में पाई जाने वाले चार आयाम विचार विवांं वियोषाय केवल भॉतिक्ता प्रत्रप्त नहीं होते हैं चैण यानि भॉतिक्ता से जिसको वोलोग करें कि भूतात्मा से देवात्मा और लया स्वार्माओं की उपासनाहैं क्यों है क्यों भौ व्हितिक्ता में मानों तुरब्णन होता कि यह मानों के लिए वह परियाप्त नहीं क्यों सब्रों कि चारों आयाम उसमें परिस नहीं होते तो बहुतिक द्रब्गों से याने बहुतिकता से अनभव, विचार, व्योहार, व्योसाय आयाम द्रप्त नहीं होते ही इसलिए मानव जब उत्पादन, व्योहार, विचार और अन्भूदी की एक सूत्रता से परिपून ना हो जाए तक तक वह प्रियोग, प्रियास, अभ्यास के लिए बात है, यहाँ पर जब मानव सब्द आता है, तो व्यक्ति के अर्थ में भी आता है, और सर्व मानव के अर्थ में भी आता है, तो जो उपासना है, वो दोनों प्रकार से है, याने एक व्यक्ति भी उपासना करता है, एक प्रिवार भी करता है समझ भी उपासना करता है वो संंपूर माना जाती इसको समझने की कोशिस करते हैं उत्पादन व्योहार विचार और अंबूति की फरेरित प्रियोग प्रयास अब अभ्यास के भी जिए बाद है फिर इसके बाद लिखा है दिद्वात्माओं की उपासना में वेपासना में क्या क्या है है तो गुष्ड कुण विज्ञान है दूसरा तप है तपका मतलब है द्रण है लोग नीष्ठा है भी बोल तब तभ तो तब निष्ठा है संकल्प एंस तरीके से शहलों lehtah यो ऑली तो पहले यहां को बोध हो जाता है तम दिस्ठा होती है मिश्ठा पुर्वक होता हां मेर्द्ष्यकल्वक उसको प्रमानित करने के लिए संकल्पित होते हैं इस तरीके इसको हम लोग समझ सकते हैं है तो विवेक हों विज्ञान है दिवात्माओं की उपास्ना में तप है निश्या है नेसल कल यही उपासना का प्रत्यक्ष पल है यदि देव आत्माओं में देखें देव आत्माओं की उपासना से क्या है तो अर्द विवेक विज्ञान धेर साहस इसने विश्वास त्याग तथा जीवन क्रिया कलाप में नियंद्रण सैयम पाया जाता है यही देव उपासना की प्रत्पेक्श्व लब्दी है अब भूत आत्माओं की उपासना से क्या है अभिवेक पून विज्ञान है जो अभी हम लोग देखने है कि विज्ञान का जो अभिवेक हुआ है उसके कारण से कितना मानवजाती संकर द्रस्ट है फिर अधैर है उनमें न्याय के प्रति निस्था नहीं रहती है फिर दुस्साहस है दुस्साहस क्या है तो हम प्रकृति को अपने नियंद्रण में कर लेंगे ना उस रूप में कि यह जो तीनों उपासनाओं के फल्षरूप ही क्रम से तीनों उपासनाओं के फल्षरूप ही क्रम से सजक्ता सतर्कता फूल्ण जागरती सतर्कता फूल्ण एवं अजागरत ससंक्ता सहित इस्तितियों में द्रश्टब है यह तीनों प्रकार की जो उपासनाओं है उसके कारण से निरभ्रांत जिसको हम लोग कह रहे हैं उस इस्तिति में सजक्ता सतर्कता फूल्णता है और भ्रांता भ्रांत इस्तिति म का मतलाग हम लोग ऐसा समझते हैं कि तर्क संगत विधी से समाधान प्रमानित हो से था करें कि यहां पर साथ की और जिसको हम लोग भ्रांता भ्रांतियाने मानव देव मानव के रहें हैं उसमें जाग्रती सतर्गता पूर्ण है सतर्गता का परिवास मैंने बताए कि संगत विदी से समाधान प्रमाण होना समाधान वादी विचार सेली पूर्ण जीने की कला और उसकी परंपरा इसको कहरें सतर्गता और सजगता का मतलब है तो सजगता का मतलब है प्रामानिक्ता पूर्ण पद्धती से सिक्षा संसकार राज्य विवस्था संविधान वा आचरन परंपरा इसको कहरें हैं सजगता अंवा दर्शन में लिखा हुआ है। उसमें लिखा है के बh freezer आँ मि हुप निद्रा भह सनुक्त ब्रहांति को करिम कि योग के हुए च Snake मतलब पुत्ष फिटेश्णा लोकेश्णा इंक तथा निरभ्राहТы काई ये ब्रह्माँ भूदी में प्रैंड है कि ऑगे इसमें अगला वाख है यहीं निरभ्राह घ्राहओ में यहीं पासना में विशिस्ट दाएं दो प्रकार से घंन्य है कि अच्छा मैं यह के रहा था कि यह पुरानी किताब में से है अगला जो मैं भी पढ़ूँगा यह नई वाली किताब में यह पैराग्राफ नहीं है लेकिन मुझे लगता है कि हम लोग अभी अध्यन कर रहे हैं तो उस क्रम में इस पेराग्राफ को भी पढ़ना चाहिए और समझना भी चाहिए कि इस पेराग्राफ में लिखा हैं कि उपास्तना में प्रमुक सिस्टताएं का मतलब आचार होता आचार प्रविती या क्रिया कणा प्रविती इसको प्रमपरा के अर्थ में ऐसे हिए जो एक रहे दो प्रकासिंगर्ण है इन्हीं दोनों सिस्टतायों में मौलिक आहार शागार दुगदपान हे और दू सरा मांसार मंदबरा है ऊकल यह संनग प्रकार की उपास्ना हमारी परबब्बरा लें के कारणी मतलब कुछ देवी देवता की उपास्ना में लोग सागाहार कारण है यह हमारी एक कारण यह प्रती है जिस की उपासना कर रही है उसके आधार पर समरपन्त समरपन्त पूजपीग प४ीज़ता का प्रदर्शन के दोड़े प्रत्रियां वेविदिताएं ना से ी सिर्त वी व्यविदिताएं और फिर यह जो वेविदिता आनो से मत संपृदाय के रुप में ऑर साट्ष दी वर्व सीव można और इस्का ख्या सब्सक्ष करते हैं कि समदाय की प्रतिष्ठा के लिए अपना प्रयास करते हैं यही वर्ग संघर्ष है और अंततो गत्वा इसी वर्ग संघर्ष के कि आर्थिक विषमता भी वर्ग भावना का कारण है के और सब्सक्राइब खिर आपका और यह समदाय चेतना है या वर्ग भावना है या एक प्रकार से सीमित आचरण है या जिसको आज की आज हम लोग जिसको शाम्प्रदायित तब भी बोलते हैं तो इसका जो समाधान है वह धार्मेकार्थिक राज्येतिक तो जिसका समाधान कि धार्मिक आर्थिक राजनेतिक में ही है क्योंकि यह सारवो भूमिक है तो धार्मिक का मतलब होता है कि अर्थ वाजनेति का मतलब सुरक्षात्मप नेती और स्वाफ्ठ नेती के रहें, इसी ना बें और सब्सक्राइब क्यों समाधान क्योंकि इस सारभूमिक है इस सबी मानव के संपूर्ण क्रिया कलाफ में यह तीनों प्रकार की जो नीदिये इसमें समाधान है कि अभी कि शेव कि चार बच के चमवन मिनिट गुआ है कि राकेश भाई है कि इतने समय तक चला सकते हैं तो छे मिनिट है मुझे लगता है तो यह शे मिनिट में मैं इनके इसको हम लोग कल के सेशन में रिवाइज भी करेंगे लेकिन अभी के सफ्र में इसको एक बार पड़ देता हूं तो इसके बाद दभों की संब सिरीव रचना इसमें मेध समाहिद है उसी से मांस पदार्थ है unto मांस पदार्थ का सोर्स क्या है तो लाष्यानिक Lrirभों से गठि़ सरीर रचना और उससरीर रहता में मेधस भी मेधस भी प्रकार का मांस ही है ना मांस के रूप में एक शरीर का अंग है और वनस्पति से शाख पधाल है ना जिसको अम लोग साख भाजी आदी बोलते हैं अंग खाध्यान बोलते हैं यह सब यानि इनकी जो पूशक्ता है इनकी जो जो गुणव Options और क्योंता है मुलत समानता है क्योंकि दोलों का जो सोया क्रांपकोस एं यह इस कारण से राशायनक मुल्यों की समानता की बात यहां पर लेकिन इस में अधिकानस्ता सब्द भी लगाए हुए फिर लिखाए कि ऐसे रासायनिक मुल्यों की समानता रहते हुए भी मांस शरीर रचना यंत्री करन तथा उसका उप्योग और साथ विंव की रचना प्रक्रिया वा उप्योग में मौलिक अंतर है और वह अंतर किस प्रकार से है तो यहाँ पर प्रक्रिया का माध्यम है और मांस शरीर में जो यंत्री करन हो मेधस शरीः रचना के स्पर्च्रक्रिय की स्पर्चेफ भूद्य नहीं तो संसकार प्रिवर्थन का अवसर है मानस तरी ज़िस साथ बिंबों को देखते हैं तो साक भिंबों का विज है वो उद्विज है उसका जो प्रयोजन है वह औसली आहर का मांध्यम है कि जीव और मानौ का भी है खिर उसमें जो यंत्रीकरन जो है वो दिद्श विहीन रूप रचना है उसमें मेध़ना नहीं है उप्योगीता क्या है तो दने का संचालन के लिए और लेकिन उपयोग एवं पूरक्ता के लिए उसकी उपयोगिता है वो चेतन का संचालन करने के लिए तो अयोग है फिर ये आसायनिक उर्मी पूर्वक परिवर्थन का आउसर है फिर इसके बाद नीचे दूद और मद्य इन दोनों का भी अंतर्व भेद इस्पस्ट किया है तो दूद के बारे में लिखाए कि इसकी उत्पत्ति जीव शरीर में आहार पाचन पूर्वक ममता सहीत प्रादूर भूत न विकर पूर्वक प्रक्रिया सऺए और रश्ट खत्रभी है तो उसमें दो मद्शा वास्तूओ ऐसकी व्यainsको को जटरा पहने हं क्या करतेया है फ्रमेंटेशन से ना फिर उनका आस्थी प्रस्वत की प्रादो भूत मिस्पत्ति है फिर इसके बाद दूसरी उप्योगता की बाद लिखी है तो जो दूद है वो मानव शरीर के लिए पुस्टी प्रदाई पोशक इसनिक्द प्राणद एवं फिर्दय तथा मेधस का संतुलनकारी रस्द्रव्य है जबकि जो एक रूप में तो अब करने वाला रवं को पैदा करने वाला रांती और उत्तेजना खारक है तथा घृद्य वा मेधस का असंतुलनकारी रगग है जो घृद्य मेधस में असंतुलनकारी दर्ग है दूद कैसा है तो दूद जो है उस्टी प्रदाई पोशक इसनिक्द प्रानद का मतलब इस् तो सामान ने गती दाई एवं पोशक दाई है और यह मद्द का क्या है तो आवेश्पून गती प्रदाई है फिर उपादेता के दृष्टी कोण से देखते हैं तो दूर जो है संबेदन सीलता की ब्रद्धिकारी एवं पोशक है मद्द है वह संबेदन सीलता का छय करी वार शोशक करता है और उसका सोश करता हुए अनिवारता के रूप में मानुईता तथा अपलुए 나험 लोटा की सीमा में दूद अनिवार नहीं है अनिवार नहीं है इसी लिए कई लोग जना बिना मांसा हार के भी रहते हैं फिर पार्च बज गया है अब हम इसको यहीं पर विनाम दे रहे हैं कल इससे आगे का लोग अध्यन करेंगे आप सब लोग बहुत बहुत आभार बहुत बहुत नहीं वाद सभी को नमर से मस्ते सभी को आप सभी का स्वागत है हम लोग मानौ कर्म दर्शन के अध्याय दो उपास्ना विवेक को अधिनता रहे हैं आप कल जो मैंने बाद की ती इसमें से बोड़े से हिस्से को रिवाइस कर लेकी इस अधार के अधार को का चाहिए है कि अधार कि अधार कर दो एक है इसा कहा गया है कि डिवात्माम की उपास्ना ही विद्या है कि गडेवात्माओं की उपास्ना अधुर्वुटु मां की उपास्ना कإ जागरति कुर्वग। कम मुंक्ती शहित बहुंतिस अमाधाम 우리는 संध्रथी के लिए धेवाइस देवात्माओं की उपासना बुद्धिक समाधाने वह भूतिक सम्रद्धी के लिए तथा भूतात्माओं की जो पासना है वो केबल भूतिकता के लिए स्पसिद्ध है सभी आत्माएं अपने अपने सुभाव से ही संपन है यही उनकी प्रतिष्ठा है और इससे अधिक उन्हें से सुभाव का प्रगतन संभाव नहीं है फिर हमने पढ़ा था कि जो केबल भूतिकता ही मानों के लिए परियाप्त सिद्ध नहीं हुई है क्यों नहीं हुई है क्योंकि अन्वाव विचार व्योहार उपी जो चार आयाम है वो भूतिक द्रभ्मों से स्ट्रप्त नहीं होते हैं और इसलिए मानों जब उत्पादम व्योहार विचार और अन्वूति की एक सुत्रता से परिपूमना हो जाए तब तक प्रियोंक प्रियास एवं अभ्यास की लिए बात है फिर इसके बाद यह लिखा हुआ है कि दिव वात्माओं की उपासना में क्या प्रत्यक्ष फल है या क्या उपलब्दी है तो फिर इसमें बताया है कि दिव वात्माओं की उपासना में विच्वूम विज्ञान तब निश्य, निरने और संकल्द की छम्ता की उपलब्दी होती है और इसी को हम के रहें कि यह उनकी उपासना का प्रटेक्स हल है कि देवताओं की उपासना से अर्द विवेक अर्द विवेक विज्ञान धहर साहस इसने विश्वास त्याग में तथा जीवन क्रिया कलाप में नियंत्रंड संयम पाया जाता है कि यहीं देव उपासना का प्रटेक्ट भल यह देव उपासना की प्रटेक्ट व्लब्दी है भूत आत्माओं की उपासना से अभिवेक पूर्ण विज्ञान जिसको आजकर देख नहीं कि विज्ञान का अभेफूर्ण प्रियोग हुआ उसके कारण से किस तरीके से अवेवस्था और समस्या प्रदूशन आजी के लिए और यह मानव के लिए संधारक हो गया तो भूत आत्माओं की उपासना से अवेक पूर्ण विज्ञान अधैर दुस्साहस राग ग्वेश तशंकता तथा और नियंत्रिस जीवन क्रियाकला पाया जाता है फिर हम लोगों ने आगे पड़ा था कि यह तीनों पासनाओं के फल्षरूर्ण से सजक्ता सतर्चता पूर्ण याने निर्भ्रांतित निर्भ्रांतिता निर्भ्रांतिता को यह तीनों की उपासनाओ से निर्भ्रांत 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 यह तीन इस्तितियें लिए पिर मैंने एक अंभो दर्शन का एक सूत्र आपको बताया था कि ब्रांतिकाई है चार विश्यों के भोग के लिए है चार विश्य मतलब आहाद मिध्रा भैमेट। भ्रांत भ्रांत इकाई हैं तीन एश्रणा के योग के लिए हैं कि अ क्लेयर हैिं Dr. Scotty इसी लिए उपास्तना में जो प्रमुख सिस्टताएं है याने जो आचार है सिस्टताओं को लिखा है वो आचार के रूप में रहती है वो दो प्रकारसिक गण्ड है इनी दोनों सिस्टता विस्टताओं के मूल में याने जो भी हम उपास्तना के लिए सिस्टताओं को अपन गोने गूर की मोलिक आहार की वैंविद्द्दिता कारण है और यह जब मॉलिक आहार ऐसकी वैंविद्द्दता को दो प्रकार से बाबा जी नहीं पहला शाक आहर और नूड़ पान कर दूसरा लिखा है मांसार नौल कर तो परमपरा को भी यह देखते हैं कि यंग य Elsे यंप परंपरा में देखते हैं तो इसके अधर पे जो आना कि सिस्टाइं हैं उनमें भेद दिखता है को हम पासनाइं ऐसी रही है परंपटा में जिनको हम परंपराब तो पर्तना ही कह रहे हैं उसमें मांसाहार उम्द्यपान का प्रियोग होता रहा है। जैसे हम लोग एक मामाचारी परंपरा में पंच मकार साथना जिसको बोलते हैं उसमें मांसाहार और मद्यपान तो जैसे हिंदू सनातन परंपरा में भी बहुत सारी जो है उपासना की पद्दतिया प्रचलित रही है जिनको हम लोग प्रतीक उपासनाएं भी बोलते हैं बाबादीर लिखा है कि प्रतीक प्रामती नहीं है तो इसलिए उससे उपलब्दी के रूप में तो बहुत कुछ उ एध़ी सोटाय बन जाते हैं और उनंद्ध संपरदायों में उपासना की जो मिश्चताये है या विविद्धताये या उनकी जो करम काण्र्ण्ण है या उनने जो स्टतायस है मतलब स्टता एं मतलब है जो उपास से है इसको अभी परंपरा में देखेंगे तो उसको हम प्रतीक बोल जाती है उनके प्रतीक गोरव आधर अरपन समरपन पुझा पूजिता का प्रदर्शन प्रक्रिया में हमको यह सब वेविद्धताइं दिखती हैं और इनके साथ आहर की विविद्धताइं भी जुड़ जाती है जिसको अपन्य शाकाहर दुद्ध पानव मांसा और मद्ध पानशा है खिर यह जो वेविद्धताइं हैं यही वेविद्धताइं मत्वा संपरदाई की रूप में प्रक्रेक्ट जिनको हम लोग परंपरा में देखें और इसका साक्ष क्या है तो वर्ग भावनाएं वह सीमाएं हैं फिर इसके बाद लिखाए कि इसके फल्ग सरूप खंड समदाई की प्रफिश्था होती जिसको हम लोग समदाई चेतना भी कहते हैं तो कई बार एकी समदाई में अन्न बहुत सारे खंखंड बन जाते हैं यही सामुदाइक अस्तित्तवादी प मतलब युद्द की और गड़ाई जगड़े हिंसा की और प्रूरती है उसके मून में भी यही है फिर इसके बाद यहीं लिखाए कि आर्थिक विशमता भी वर्ग भावना का कारण है क्योंकि जब जब मानव समाज वर्ग भावना में बड़ा रहता है वर्ग भावना से ग और आर्थिक विशमता के कारण से भी वर्ग संगर्स और युद्द लड़ाई जगड़े आती है वह मानो परमपरा में देखने कुरूते हैं तो यह जो पासनाओं की जो विविद्धता परमपरा में रही है उसकी जो उपलदी है उसकी उपलदी की यही समीच्छा करते है तो समीच्छा करने में यही आता है कि उसने वर्ग भावनाओं को जरन दिया उससे विशमताएं आई और इन विशमताओं में आर्थिक विशमता भी एक कारण से और इसकी कारण से वर्ग संगर्स और संग्राम या समरोन मुक्ता जो है वो हमको देखने को मिलती है अब जो अर ऐसी स्तिती है इसका समाठान क्या है तो बावलिए कि आर्थिक ढार्थिक ञांटिक नीति क्रय में ही है को Epic твоी का मतलब होता है सदूपयोग आत्मप नीथी और सदूपयोगात्मप नीथी विधी पूर्वत इसी तरीके से आर्थिक नीथ उत्पादल की नीथी है जो व तो जो नीतिये हैं वो विदी से संबध्ध रहती है तो इस तरीके से यदि नीती त्रह का आच्रण मानव करता है तो इससे जो यह वर्ग महावनाएं है सम्रोन मुक्ता है लड़ाई जगडे की प्रिविर्टी है यह संदाय चेतना है उसका समाधान हो सकता है जिए समाधान है एक लिखा हूँ है क्यों है क्योंकि यह सार्वोमिक है इसके बाद लिखा है कि यह जो साकाहार मानसा के भेद को पर्ष्ट करने के लिए फिर अगला सुत्र जो इस किताब में 36 पेज पेज नमब्र नई वाली किताब में पेर नमबर 36 में है कि राशायनिक द्रबों की संगठित शरीर रचना जिसमें मेधत समाहित रहता है उसी से मांस पधार्थ है तो मांस पधार्थ चाहे हो जीव सरीर हो जो भी सरीर हो मानों सरीर हो तो मांस पधार्थ राशायनिक द्रबों से जो रखित शरीर रचना है उसमें मेधत भी सामिल है उसी से मांस पधार्थ है और वनस पतियों में से जो शाक पधार्थ उपलब दे तो वनस पतियों में शाक पधार्थ है और वनस पतियों से ही मानों के आहार के लिए शाक पधा कि बाबाजी लिख रहे हैं कि इन दोनों में रासाइनिक मूले जो है वह अधिकांस्ते समान पाया जाता है कि फिर ऐसे रासाइनिक मूल्यों की समानता रहते हुए भी जो मांस तप्त है और जो साख बिम्ब की कि रचना प्रक्रिया और उप्योग या मांस सरीर एक बादे रहा हुए तो उसमें लिखा कि जो मांश शरीर है मांस पधार्त है उसका जो वीज है वह clinician है और जो शाक पधार्त है वो उद्विज है भी लिखा कि आताकी जो मास का प्रियोजन है वो चैतनिका ही का आस्वादन इभ्हाम स्वावत्रप्रप्र्प्रिया का माध्यम है जबकि जो शाक विम्हे है वह औस दि और आहार का माध्या मानाओं यह जीवों के लिए भी को पिर इसमें जो यंत्री करण मास जो पदार उसमें यंत्री करण पूर्वा की अंग अव्यों का विकास होता हो मेधस भी उसी से बग रहा है मेधस भी ना मास पजार की यंत्री करण मेधस म्रस होता है इसकी रचना होती तो मेधस है शरीर रचना यह साक विन मेधस झाल까요 फिर जब इनकी उप्योगिता को समीशित करते हैं तो जो मान्स पदार्थ है या मान्स शरीर है वो चैतन एकाई संचालन पुर्वक आस्वादन क्रिया का माध्यम योग है जब जो मान्स शरीर है वो उप्योग है वो चैतन एकाई आस्वादन क्रिया में करती है जबकि जो साग्विम में है वो चैतन के संचालन के लिए योग लेकिन उप्योग एवं पुरत्ता के लिए योग है फिर इसके बाद आउसर की द्रश्टी कौन से लेखते हैं में तो जो मान्स पधार्थ है वो चैतन निकाई के संस्कार परिवर्थन एवं परिमार्गन के लिए आउसर है दोकि यदि शरीर रक्ना नहीं है तो जो सेचस्कार परिव इौटनीम परिमार्गन नहीं है के लिए एक आउसर है जबकि जो शाक बिंबहन उनसे रासाइनी पूर्मी पूर्वत परिवर्तन का आउसर है यह एक मौलिक भेट को यहां अंतर किया इसी तरीके से दूद और मद्य के मौलिक भेट को भी अंतर किया वे कहा कि जो दूद की पति है वो जीव शरीर में आहार पाचन पूर्वत मम्ता सहीद प्रादुर्भूत निस्पक्ति है यहां पर जीव शरीर में नहीं है मानों में भी है इसमें मम्ता महत्पूंग मुद्द है जबकि जो एलकोहल है जिसको हम लोग मद्द के रहे हैं तो मद्द जो है मदूर्ता सहीद जो बस्तुएं हैं जिसे हम जिन-जिन का सराब बनाते हैं ज्यादातार मधूर द्रब्ब होते जैसे गन्ना है अंगूर है इस तरीके से मववा है तो यह मदूर यहने मीठे और उसको हम प्रमेंट करते हैं और फिर विकृत प्रक्रिया से जो पदार्थ बनता है उसका आश्वी कृत करके जो रस्त बनाते हैं तो यहां पर प्रक्रिया है विकार पूत है जब कि दूद में जो प्रत्रिया है वो मम्ता पूर्वक है आहार पाचन पूर्वक और मम्ता सहीद है फिर उपयोगिता की बात कही है तो यह लिखाए कि मानव सरीर के लिए दूद जो है पुस्टी प्रदाई पोशक इसनिक्द प्रानद प्रानद एवं घिर्दय तता मेद इसका संसुलन काई रसद्रफ म सरीर के लिए जो दूद पोशक है इसनिक्द है कि नेवाला है प्रानद है या करने वाहला है घिखिए मेदर्सका संसुलन कारियों को व्रस्ट प्रक दूद्रिस घिंजर्ध कर जो हों मुधूलीता है कि मेद्ध के बारे तो यहाँ लिखाएं कि वॉसिदी के रूप में उपयोगी है पे के रूप में त्रान प्रान सोसक पुस्ति हर याने वह स्कूनती का भी नास करता है प्रान जो प्राण वायू है उसका शोषक है और पूशन की क्रिया उसका हरन करता है इसके बाद ये भी लिखा है कि वह रवव रांति şu का कारक शुकर लाबर करता है ख्रालत पैदा करता है वो पैदा करता है और हिर्दयवंत मेधस का असंतलन तरफ है तो ये वी एक अंतर को यहां पाद रेखांतित किया गया जो प्रभावव्त है में गतिदाई भुआ पोषट आई है जब की मध्यका जो प्रभाव है वो आवेश पूर्ण बदज़ाई है फिर उपादयेता के बारे में बिसा हैं कि जो दूध की उपादयेता है वो संसे सम्बेदन सीन्ता का व्रधि- ANY कि पत्रप्रण करिया है मानों में ढाई नियों के पैचानने में उस सभाएक कर जबखी रिखति इंद्रियों का प्रिया कि उसमें उसको वह च्षाय करता है और और इसके बाद अंत में लिखा है कि मानवी और अति मानवी इता की सीमा में दूद को अनिवार बोला है इसकी जो अनिवारता जो है इती मानविता शीमा में जो मत्य है वह कि सीमा में मानविता अधिमानवीता में मत्य क Records पेके रूप में अंधिन från ब्रूत में नहीं है यह यह इसीलिए में शीमा में पों है rail तो यह एक अंतर को भेड को जो है यहां इस पस्ट किया गया फिर इसके बाद लिखा है मानसा हारी सिस्टता में बल पूर्वद बद एफम सोसन की घटना समाई रहती है जैसे हम लोग देखते हैं कि कुछ उपासना ऐसी होती है जिसमें बली दी जाती है तो बली दी जाती है तो वह एक प्रकार की उनकी उपासना की सिस्टता है तो सिस्टता बल पूर्वद वद की घटना सामेल है और मानसाहार में भी है जो लोग मानसाहार करते हैं उसमें भी जीव जन्तों का बल पूर्वद करते हैं और यह एक प्रकार से उनका सोसन है तो यह दोनों घटनाएं सिस्ठता आचन्त व्यॵ्हार व पद्रतिस की वियविद्धता की इसति रहते हुए प्रियोजन की स्कितिष प्रधानता सामने रहती है याने यह जो आहार की वेविद्धा से जो अमानवी हिता का जो प्रियोजन है वो परिवर्तित नहीं होता उसमें सामता बनी रहती है विश्वाव बना रहता है और उन्में जो अनुसंगी यह वो अविवस्था के रूप में अनिश्यत आथ्शन के रूप में बनी रहती है जब मानवीता अध्यंगम होती है यह समझ में आती है तो साकाहरी मानवीता के पक्ष में सहमत होजाएं तो यह निक्रय बिंदू है तो मान्वी इता के पक्ष में जब सहमत होते हैं उससे समाधानित होते हैं तब और जब मानवी इता के साथ निस्थान्वित होते हैं जीने में प्रमानित करना है निस्थानवित हो तब मान्साहारी आफिश हो जाएं अब मैसे साहित कुछ लोग आपने साथ से मानुवीता की सहम्त हो प्रमान के लिए पार कि पितने बाद अगला को वाक्य अग। जागरित मानुवी सिष्टता में जागरित मानवी सिस्टता में विश्वास एवं प्रत्यासा भी साम में हैं तो जो परस्पर प्रत्यासाएं हैं वो भी जागरित मानवी सिस्टता में साम में रहती हैं और परस्पर विश्वास भी साम में रहता है विश्वास तो वैसे भी साम में होता है कि फिर है यहीं सब्टिता एक गिन्दु है जहां समस्त प्रकार सिस्टता मानवी सिस्टता के निर्वाहेदू थो चिर्व प्रतिक्षित नें गतीन की इन जहां समस्त प्रकारखी सिश्टतां यहां पर सिस्टताइं मतलब आचार प्रधतियों को कर्मकान्दों को यह मानता पूर्वत पासना प्रधति निर्वाय है तो इसकी थोड़ी से आगे भी चर्चा आई है अभी जब अपन्फितिक जो पासनाएं है उनकी चर्चा करेंगे तब और विस्तार से बात होगी फिर इसके बाद लिखा है कि यह जो मानवी सिस्टता के निर्वाय हेतु चिर्प्रतिक्षित है उसके बाद लिखा है कि यही एक संभावना इस्तल है जो निरंतर संचितना के उपकर्षता अंतराल है इसके बाद लिखा है मानवी इता तथा अति मानवी इता की सीमा में मांसाहर साकाहर की मौलिकताएं या मौलिकता इसमस्थ हो जाती है क्यों हो जाती है क्योंकि कीनता दीनता कुरूरता उसे स्विकार नहीं होती है तो मानों में जो सिष्टता की एकात्मस्ता है याने वैविद्य विहीनता है वह मानवियता की सीमा में ही प्रतिष्टित हो जाती है इसे लिए उपासना में सार्व भूमिक मुल्यों का अवगाह करना ही प्रदान उपादेता है उपासना में शारव भूमित मॉल्नों का अवगाहन नहीं होता है इस तिस्थि Θिति में उसकी उपादेता जो है वो सिद्धि नहीं होटी इ तो प्रधान उपादेता है उसकी यहां पर बात की इसलिए बाबाजी ने कहा है कि प्रतीक है वो प्राप्ति नहीं तो प्रतीक जो है वो सभी सत्य मैसे के लिए ही है और इसी लिए जो प्राप्ति करने वादी वस्तुर वो सत्य है सारवोमिता है जिसको हम लोग मुल्यों के रूप में भी पैचानते हैं तो यही उपासना का मुल प्रेविजन है इसके बाद है जिन उपासना पद्धतियों के द्वारा उत्पन्न सिस्टताएं मानों में वर् क्योंकि अंद्र तो गत्वा वर्ग भावना समरूंद मुखी ही है तो जो हम लोग अभी परमक्रा में जो उपासना पद्धतियों को अपनाए थे और उसके आधार पे जो सिस्टताएं थी उनकी समीक्षा करने पर बद्ध्याजर्शन सहास्तुत बाद की रोश्तिंगन की समिक्षा करने पर अंद्धिक निकलता है कि इस से मांव हमें मानव परःंपरा में और माणव परम्परा का उध्वाव मानव का उध्वाव हो ऐसा संभौ नहीं है इसलिए अभ्योदय में पूनता यह सहायक नहीं वर्ग भावनाएं सम्रोन मुखी हैं मतलब वो युद्ध लड़ाई हिंसा ज्वेश इसी में लगी रहती है तो इसी लिए इसको कहा कि इससे जो पासना का जो मून प्रियोजन है वो पुरा नहीं होता है फिर इसके बाद एक सूत्र है समर विहीनता के लिए शार्व भुह्मिक्ता अनिवार तक्त्र है यदि सार्वग्विक्ता यहने अ अखन समाज और सार्वग्वार्व हो युथन और मतलब है मानों में मूङ्जयों की सार्वहम्ताbu इसलिए हम लोग के जो नियाए धर्म सथ आधी जो दृष्टी में है वो सारगो भूमिक दृष्टी नहीं है लिए फिर आगे लिखा है इसलिए समस्त अपास्थनाओं के मूल में लक्ष सामने है ज़िए हम इसको मद्यदर्सन से इस तुष्वात की रोश्णी में देखते ह है तो सभी प्रकार्स अपासनाय की प्रकार की उपासनाइल उनका overlap इसाम मिलता है और व्कष क्या है पांचों मेंकर रोमांगल ही कि जो जैना चारों आयाम। सove ौंघल कामना के विना स्वयम का मांगल फैंस नहीं है इसी को मैंने सर्व सुप में मानौ का सुप है इसी को कह रहे हैं कि सर्व मंगल में स्वयम का मांगल्य है स्वयम के मांगल्य का मतलब है मांगल्य को बावजी ने ऐसा परिवासिस किया है जीवन मंगल उदय मंगल समाधहरों मंगल जीवन मंगल पुदय मंगल समधया जिने लगना केisenаздहें है उसी का नाम अनवोव मंगल है इस तरीके से हम लोग मांगल कूप पैचानते हैं और मंगल वह सर्वमंगल कामना कितिना संभव नहीं तो यहां तक मैंने आपके साथ अध्यान किया अवाने सुनीता जो है अपनी प्रस्तुती करें कि पिपिकी वर्दु भामना और समर्वन मुक्ता है और युद्ध के इस्तितियां है हमारे बीच में परिवार से लेकर समाज और अंतर राश्वतर उनके निवारण जो इसलिए नहीं हो पाए कि हम जीवन के रूप में मानों को समझ नहीं पाया तो समस्त उपासनाओं के मूल में यदि लक्ष सामयता नहीं होती है तो फिर समाज साल वेवस्था के रूप में मानों का पहचान दिने हो पाती है तो मानों जाती जब तक एक रूप में अपने को मानों के रूप में नहीं पहचाने की तब तक जाती संप्रदाय मत्पंत रहेंगे और जाती संप्रदाय और मत्पंत के रहते हुए हम यदि यह कामना करते हैं कि हम सब सुखी हो जाएं और अन्दर सुखी हो जाएं ऐसा सं ना कि अन्भौधाई इसलिए सर्व मंगल कामना रुपी कारिखरम तथा उसकी अनुसरय योगी चमता पर्यांत मानव प्रयास करने के लिए बाग्धिया जैसा कि शरीर मुलग जिदी से मानव भी तक जिया है और इसलिए जो जाती रंग मत पंत्र नस्त प्रदाई पदधन देश और विचार के अधार पर जो भी वेवेद उनी के अंदर दिखते हैं मानव के अंदर दिखते हैं वो सारे भेदों से मनुष ने सुफी होने का प्रय अंदर दिखलों के प्रस्ताव्स से सपश्च होता है कि शरीर संविदनाओं में सुफी की निरंतर नहीं है इस निश्चय की पहचान जब मानव कर पाता है तक लगशी की संव्दा थी पहचान भी कर पाता है कि समस्त मानव का क्सित जीवन का लुड़ आनन्द है कि लख्ष इंग मानों करता है और जितनी कामनाय समरस्ता से जीनेacking विवत्था प्रमानित होने की वो पूरी होती है तो सारभोमिक मानमीता पूर्ण पद्धति से नियम त्रे बौद्धिक सामाजी के एवं प्राकृतिक के आच्रन पूर्वकी आर्थिक एवं सांत्रताइक वर्ग भावनां से मुक्त होने की संभावना एवं मुक्ति है इसे में समस्त वर सारव्भोमिक मानवेता पून पध्धाती से कंतरे के पालन्पूरवग रूप में है सामाजिक नियम स्वादन स्वानारी स्वापुरुष दयापुर्नकार लियोभार के रूप में हैं कि आच्रण पूर्वाग माना इन नियुमों के आच्रण में रहते हुए ही आर्थिक एवं संप्रदाइक वर्ग भावनां से मुक्ति होने की उनमें संभावना है है और मुक्ति भी है दोनों ही है इसी में समझत ब़र्ग भावना विलें होती है तो यह मानो को माना की रूपी नहीं पैच्चानेगे और मानो मान सिर्टा से हम संपन हों करके लक्ष सामित्या के साथ नहीं रहेंगे तोag मानों में जो भी वर्ग भावना है onun समाप्त और वहना का विलेंग होना केवल मानो मासित्ता में ही संभव है लक्ष सामिता के साथ ही संभव है। इसी लिए उपासना अभिष्ट समझदारी ही है जो जागरे की पूर्वक सार्टा कोता है इसी को ही जागरन कहा गया है। जागरती मानों का अभीष्ट है क्यों अभीष्ट है क्योंकि मानों एक इकाई है व्यवथ्था कि एकाई है और जागरती से कम में वो तरप्त होती ही नहीं है और जागरती के प्रमाण से कम में जागरती के पहचान होती रही है इसलिए आचरन ही प्रमाण यहां पर कहा गया है आचरन ही संपूल अर्थ संपूल संप्रेशना और संपूल अभिव्यक्ति हैं मानों में शक्तियां क्रिया एक्षा एवं ज्यान शक्ति हैं जो उन्ति हैं प्रत्य अहर्टाइम प्रत्य की इकाई की जागरती शीलता जागरती पर आधारिक पाई जाती हैं मानों में शक्तिया, क्रिया शक्ति, इक्षा शक्ति एवं ज्ञान शक्ति के रूप में ही मद्या दर्शन में प्रस्तावित हैं, इनकी चर्चा हमारी परब्रगत जो शास्त्र हैं या धर्में उनमें भी कहा गया है, मुझे तो इनको दर्म का ज्यादा मालूम है, मुझे और जिने की प्रमानित होने इक्षा है जो सुछ मकारण होती विलीक्षा के लूप में अभी हमने पिछले अध्याइ में पढ़ा और ज्यान जो ज्यान शक्ति है शक्ति मतलब जो सभावगति है तो हरेग इकाई स्वयम व्यवस्था में रहते ही हुए ही सभावगति में रहती है मानौ सभावगति में क्यों नहीं है क्योंकि वो सभावगति को नहीं पहचानता है तो मगार्ब एक शरी व्यवस्था और जीमन व्यवस्था है इन दोनों के योगपल में, मार्ब वोग स्वयम प्रमानित होता हैं तो होताँ प्रत्वे कृक्षैन की जागृत की शीलता और आधारी पआई जाती है जागरती शीलता और जागरती बन जागरती शीलता में पश्व मानव राक्छत वानव हैं। जो हम पिछले अध्याय में देवात्मा भूतात्मा और देवात्मा के रूप में रहते हैं। तो देवात्मा और भूतात्मा और दिव्यात्मा के रूप में रहते हैं तो इसलिए जितनी में जागरती शील है या जागरत हैं तीसरी कोई इस्थिति नहीं है जागरत होने के बाद जागरती पुर्ण तक गती है जो गती का बोगतोको है जागरती शील तक पुर्ण पहुँचने के लिए है हथसकी जो पहचान मानों ने रचना विर suited के रूप में की है वो मूलता नहीं के एक फश्बी के लिए हैं लेकिन मानों में जो है वो उस से जो है वो व्यवस्था नहीं है किसे मालों में ऐवल जागरती कर्म जागरती और जागरती पुर्णा पुन्य रतता नहीं जी जीवन का संगीद एक सुतरता है इसके विप्रीश्क्रिया प्रक्रिया एवं घास में ही संपूर्ण प्रक्रिया को नहीं पहचानना इस करण से जो अक्षम्ता है हमारी हमारी चम्ता क्या है चागुरति पूलता और आचनन पूलता प्रिया मारी चम्ता है तो जब तक जो इकाई जी छमता से संपन है वो छमता में व्यक्त नहीं हो पाती है वही दुख है अब ही हम लोग माल लेते हैं कि हमको नौकरी नहीं ही या हमारा कोई पहचान नहीं ही इसलिए इन तो हम दुख मालने के मूल का यह दुख नहीं है यह ध्रामे है क्योंकि हम माथान संपनलता ही है जो जागानुभाव संपनलता ही है और आच्रण पूलता ही है बौद्धिक व्यादिक एवं बहुतिक पीड़ाएं हैं यह पीड़ा क्रम से समस्या अपराण अक्षमता एवं कापलवय के रूप में द्रश्टाव्य है यही अजागरती का प्रतिक श आप सबने भी ऐसा ही स्विकारा होगा तभी इस द्रश्टन में निष्ठानवित होने की योगिता बंती है उससे पहले बंती नहीं है यदि हमने शरीर मुलब जो जीना है मानों का वो समिख्षित नहीं हुआ है तो आगे की और गती नहीं होती है सतर्कता एवं सजगता में निवनिता ही संपून क्लेश का कारण है सतर्कता सजगता मानों इकाई में पाए जाने वाली शम्दा योगिता एवं पात्रता की अधार पर ही प्रकट होती हुई देखी जा रही है मतलब सतर्कता एवं सजगता में निवनिता ही क्लेश का कारण सतर्कता मतलब विचार समाधानिक नहीं हो पाना समाधान को विचार ही सतर्कता है निव्रांत इस्तिती ही सजगता है इन दोनों में निवनिता होना ही हमारे सारे दुखों का कारण है और हमारे दुख का कारण कोई भी नहीं है सारे दुख बौदिक अक्षमता ही है बौधिक अक्षमता अभव क्रेटा नहीं क्ला त исhtvuh नहीं तो अ समाधान के फिर साम्सार हम जाग्रण से पूर्वतिक आखाव से ऊसकी भी पूर्थी करनारें सक्ष्म वह जाते हैं तो सतर्क्ता एवं सजग्ता में निवनिता ही संपुन क्लेश कारण है सतर्क्ता एवं सजग्ता माना इकाई में पाई जाने में शंता यजिता एवं पात्रता के आधार पर ही प्रकेट होती हुई देखी जा रही है इसलिए इसलिए अब क्या आगे का मांदिगर्शन है ऐहां पर नुपर दिया गया है कि शब्द इस पर रूप रसगंगेंद्रियों द्वारा शक्तियों का अपवया होना पर आपवया को होता है जो हमारे समाधान में नियुनता रेती है स्वाधान होते ही सभाथान पूर्वट , निर्षण पूर्वक कि हम शक्तिों के सद्वेय में नियोजित कर नहुत होते हैं सब्ढ Clarke ce ma me . बार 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 जो भी मद्या दर्शन का प्रसता है क्योंकि ये तीन ही जो अहर्ता हैं ये तीन नियमों से ही पूरी हो जाती है क्रिया शक्ति की इंवराई है they Maar त्राजिड उसकी पहड़ी हो जाती है अंतह करण मूल प्रवत्तियों अर्था आशा विचार इक्षा और रितंबरा का अपवय ना होना, मानो चेतना अति मानो चेतना विधी पूरवकी है यही सद्वया है, यही इक्षा शक्ति का जागरण है. अंतह करण की मूल प्रवत्तियों क्या हैं, तो आशा विचार इक्षा और रितंबरा का अपवय ना होना, अति मानो चेतना विधी पूरवकी है, यही सद्वया है. प्षुमानवी राक्षा या मानवी वह सघ्चानाँ पूल्न रूप से हो पाकि है यही एक्षा शक्ति का जागरण है विदी को यहां पर व्यवस्था में जो साइए तित्व उन में जो व्यवस्था पूर्वक आचरण वही विदी उसकी ही पहचां में प्रभ्य सबढ़ा हों यहीं है तो वीदी को हम इस प्रकार से पहचानते हैं और जो दिव्रि मानौ है आत्पि मानौ इस प्रकार से व्यवस्ता सुत्र व्याक्षा सहज आच्रन पुल्वक की व्यवस्ता में भागी दावि करते सद्र्याई का प्रमाण देते हैं सम्यक बौद एवं अनभूती पूर्णता ही ग्यान प्रक्षन चमता हैं। यही ग्यान श्क्ति का जाद्रण अत्वा पूर्न जाद्रण हैं। यह जाद्री इत्रे इत्याइन मानवीता में प्रध्यक्षी हैं। यही मानाव जीवन में की चर्मोतकर्ष उपलब्दी है, सशक्त उपासना की उपादेता यही है, यही समग्र मानाव की कामना है, यही सर्व मंगल, सम्यक बोद, सम्यक बोद को कहा गया है, सर्व मानाव के रूप में समान रूप से प्रमानी जो होता है, उसको सम्यक बोद कह अगर लग्षान साम में कि तो प्लस वी पता है जिसको भी व्यवस्था बोद के रूप में स्वा बोद के रूर में सत्या बोद के रूप में और और आत्ल बोद और सव द्यवत्था बोद इस रूपरह यहां पर और खाला गया है, ज़र्मोर्भोर्ण स्फब्र द्यवत्था बोद न्यय बोद और धर्मोर्भोर्ण, इस ब्यौन प्रकार के बोद सभी मानों रिकायों में पहचाने गए है, इनकी सम्यता पूर्वक ही सभी मानों के जो आच्रण में एक सुत्रता या एक जैसा क्योंकि जब मानों अपने स्वत्तु को पहचान जाता है तो सभी मानों का स्वत्तु समान है स्वत्य समानता के अधार पर ही मानो जाती समान पहचानी गई है मध्यर दर्शन में तो सम्यक बोध एवं अन्भूती पूर्णता ही ज्यान प्रक्टन की शम्ता है सम्यक बोध होने के उपरांती अन्भूती पूर्ण होती है अन्भू के पहचान होती है और यही ज्ञान शम्ता मानों में पाई जागी यही तीन प्रकार के हर्टाइम मानों में हैं इच्छा शक्ति, क्रिया शक्ति और ज्ञान शक्ति इनका प्रकटन या पहचान कैसे होती है वो यहां पर दस्ताविक किया लिया है यह जागरति तरह मसं जीवन की चर्मोत कर्ष उपलब दीर हैं यही सब से जो मतलब जो तर्श कहां तक है क्रिया का विकास कHam Cotton Patap और माननों की जो इस्टिम विकास की आच्रा को है कि है तो चर्मउतकर्ष जो है् जो है अति मारूइता ही चर्मऊतकर्ष है यहां तक इसको कभी-कभी बाबजी बड़े समाने होता करते थे कि क्रिया पूहनता का मैंटलर होता है जितना समझना है उतना समझ लिया और अचना क्लेश्यों को समझ sorcery कम आच लेना अरभ करने के जितना तक करने के शिटना है उतना कर लेना कर लिया कोис教 आज तक अपने स्वरूम को पहचानने के अरफ में उसने सारी उपासनाई की है और वो उपासनाई उसकी उपादेता जो है वो इन तीनों शक्तियों के जागरन पूरवक ही संपन्य हो पाती है यही समग्रमानाव की काम्मा है. प्रहमित अवस्था में उसका भास अभास उसको होता रहता है जो सूचनाएं है और जब जीवन में प्रहमानित हो जाती हैं तो वो ज्यान की रूप में पहस्चाने में आती है. कि यही सर्व मंगल को अभी आपको बताया था कि मानों की चारों आया पांचों स्थितियां इनों दस्थों पानी रवस्था में जब वो अवतरित हो जाता है अनुभा परभाव कहां तक है हम लोग बच्चत में सुना करते थे कि अनुभा संपन मानों जो है वो जाती भाशा इन सबसे मुक्त स्थितियों में होते हैं तो मैंने तो कभी किसी व्यक्ति को इस तरीके से उस मुक्त स्थिति में नहीं देखा था और मेरी कोई हमेशा ऐसी ही थी कि मैं एक ऐसे व्यक्ति को देख पाऊं जो सब इन सभी जो सीमितिताय हैं उनसे मुक्त हो और बाबाजी के रूप में मैंने उनको देखा और उन्होंने केवल मतब अपने को प्रव्यक्ति नहीं कि अप्रमारी लिखिया उसके आधार पर दर्शन वाद शात्र भी लिखे उसके आधार पर समिधान भी लिखा तो व्यवाथ्था तक जितना कुछ मानाव के करने के लिए हैं उतना सारा कुछ उन्होंने इस दर्शन में प्रस्पावित किया है तो यह पूरा सर्ममंगल का कारेक्रम जिसकी आशा मानव करता है अपने हर एक मानव करता है जाहें वह पाशुमान राक्षस मानव के इस ट्रेणी में ही क्यों नहों लेकिन कामला तो उसकी व्यवस्था में जीने की कर देडिक हों कि रहती है इस प्रस्ताव के कि संभावन हमको दिखाए मुझे तो दिखाई में उसमें कि कि प्रकार की कोई से कुछ और नहीं है ईस Jupy प्रस्तावित है वह समस्त मानव जाधिकी पूजी है जीवन जागरती का प्रतिक्ष सरूप भी विवेक पुन विज्ञान का प्रियोग है। यही सतर्गता, अखंड सामाजिक्ता, प्रभुधता, निर्विशम्ता, सहस्तित्व, सिक्षा, विधी, विवस्था, सब्विता, संस्क्रती, बौधिक समाधान, बौधिक सम्रिधी और जीवन जागरती की निरंतलता है। अब देखें यह सब होने के साथ कैसे होगा। तो जीवन जागरती का प्रत्यक्ष रूप ही विवेक पुन विज्ञान का प्रयोप है। मातtım विवेक कुन विञ्ञां विवेक सम्मत विज्ञां के रूप में विज्ञां की पहचान है। तब पाते हैं और जो समझत क्रिया उनके प्रियोजनंते पहचान से हम आपने को स्वै में मानव रूप में या जीवन रूप mu पहचान पाते हैं जीवर रूप में पहचानने से मानवशरी की उपा देता है उसको भी पहचान पाते इस प्रेकार्ड से जीवन शरीर के सेयुक तो रूप में जो हम माना है उसको भी हम पहचान पाते हैं। दो मानों पर जो लिए क्या विज्ञान का प्रियोग है विज्ञान के बगर सम्द्धिका इंह खेए नहीं होता है और अर यह जो सम्द्ध का बियोखार है और व्यवहार परइवार से लेकर परिवारों परिवारों की सामरस्यता पुर्वक अखंड समाज शारगों बेक्था तर सुत्रित होता है यही तो विवेग पुन-विझ्या विवेग संपनता मोने के कारन से विवेग संपनता क्या है तो सतर्कता सतर्क्ता क्या है तो तर्त सम्मत विदी से समाधान का प्रमानित होना सतर्क्ता है अब सतर्क्ता से हमको अखंड समाजिक्ता की पहचान होती है तो अखंड समाजिक्ता कैसे सफल होगी तो समाधान सम्रिधी पूर्वत सफल होगी समाधान सम्रिधी के सफल होने की पहचान जो मतलब जीवन जो जाग्रत जीवन है वो अपनी अविव्यक्ति है और समप्रेश्णा में मतलब विचार और व्यवहार और काड्य इन तीनों में और क्रस्ण मतलब विचार अभिवेत्ति है व्यवहार संप्रेशना है और कार्य प्रकाशन है इन तीनों के आधार पर वह प्रबुद्धता को मानव समाज में मिलकरती चाहेगा उसको सर्व सुलव करेगा तो यह आच्रण नहीं है भाषा के अनुसार तो यह कभी भी संप्रेशित नहीं होता है तो केवल विचार संप्रेशित होता है किस रूप में अर्थ रूप में वह अर्थ मूल का है आच्रण है हर इकाई स्वयम में आच्रण है और स्वा सहीद द्यवस्था में आच्रण पुर्वक प्रस्तुत है केवल मानव इकाई जो है वह अपने आच्रण में प्रस्तुत नह नहीं पहचान पाती है तो इस प्रबुद्धता में निर्विशंता निर्विशंता क्या है तो वैचारिक मत्भेध लिहेंता यहां पर पिछले पाठाजी ने जब बताया था कि यह जो वर्ग भेध हैं उनके कारण से समाज नहीं बन पाया है क्योंकि सब्भेधु में रहते मालवी पत्तवर में यहां चैनल लिजिए अपने को मानुद्य नीर्विशंता से । जो यह जिस प्रकार से मानौ के परिवार पिर समय स्माज पर एंता रहते रहते और अन्तरा रहते हैं उसी के पहचान जो है वो एक सुत्रत्ता के रूप में है जो उपयोगिता पूरत्ता विदी से इकालियों के बीच में होता है और निया मियंत्रन संतुलान और नियाय दर्म सत्ते के पहचानी मूल रूप से प्रवुद्धता है सथित्तु परस्परता में जो निर्वरोत सांबर सक्षल्द यहीं से और अक्षन स्कुलों में परिवारों वहीं वीधि व्यवस्ता है तो यह उसके सभीतधा सभीध सभीता क्या है तो है करिवार मुलक मानुपी व्यवस्ता और समान में भागीधारी सभीध. तो जब हम संस्रति को विचार में देखते हैं तो वो संस्कृति कहला और वह भागी है सभी तयार करत विचारदी कंवी नहीं junior सकार नहीं होता तो विवहार प्रमान आचनन प्रमान इस तो सारी बातें यहांपस की गई हैं और बादिक समाधन क्यरह से परिवार Сमाधन और भौतिक सम्रिदि क्यों है तो जीवन जागरति सहज अभी वेक्ति संप्रेषना ये बादिक सम्रुदी है और जीवन जागरति की निरंतर्ता है इस प्रकार ये जितने भी सूत्र यहां पर जितने भी शब्द दिये गए हैं और शब्दों के जिन अर्थों को दिया गया है इन सब की सायोजन से इन सब की एक सुत्रता से ही लिए से ही जीवन जागरती की निरंतरता प्रमानित होती है पूर्ण चागरती पर्यंद, प्रत्यक मानों एकाई, प्रयास एवं उपासना के लिए बात देर, इसी के फल्सरूप मूल प्रवत्तियों का परिमाजन होता है, जिसके कारण विशिष्ट और शिष्ट मानसिक्ता एवं विचार, चिंतन, बोध, शंता, अनुभव पूर्ण के जगह है, यहां अध्यान मूलक रिदी से अन्भाद तक पहुंचने का जो राजमार्ग इसमें दिया गया है, उपासना के माध्धम से, हम सब इसको तरपाने में स्रक्षा में, केवल हमारी प्रॉयरिटी की बनने की आवश्यक्ता है, बाबा हमेशा कहते थे, कि बेटा, इक्षा बनेगी तो अन्भा नहीं होगा, ऐसा होता ही नहीं, ऐसा आश्वासन या बाबा जी ने हमको दिया है, कि बेटा, अध्यान पूर्वर आप जागरत हो करके प्रमार्ग में सोच सकते हो, तो पूल जागरती परियंत, जब तक जागरती नहीं हुआ है, तब तक प् अन्व में असंग्रा इसने विद्या और सरल्ता और अभैता के मुप में निमूल प्रवत्यों की मारुदर्शन, मद्दर्शन के प्रिफ्पाव में है, इसके कारण से, जिसके कारण विशिष्ट और शिष्ट मांग सकता, इमां विचार, चिंतन, बोध, शंता, अनुभा पूर्णता प्रिफ्टेक्ष होती है, जिसके कारण से, विशिष्ट क्या है, तो बोध, जो है, वो विशिष्ट, गुद्धी को विशिष्ट की कहा गया है, तो और विशिष्ट, जब बोध में शिष्टता की पहचान, शिष्टता क्या है, जो शिष्ट मुल्यों के रू प्रत्यक्षोती है और अनुभूव पूर्णता यहीं श्रिष्ट उपासना की उपलाग दिये मानो जो भी कुछ जितनी उपासना के लिए यह मांग दर्शन दिया गया है कल से आग तक मैं और पाठर जी आप से जो भी कुछ चर्चा कर रहे हैं जो भी कुछ अध्यान पूर अध्याइब किया गया है उस पद्धती से ही हम इसको प्रस्तूर करते हैं क्योंकि बाबा की जो दर्शन ने जो भी वाट के लिखे गए हैं या जो भी परिभाशाएं लिखी गए हैं उनमें यदि आप मैं और मैं को से कर देते हैं तो भी अर्थ बदल जाता है इस दर्श जैसान लिखा गया है और उसकी जैसी परिभाशाय दी गए हैं उनको उनी वाक्तियों के साथ उनी अर्थों में हम से कर तब ही हम वहां तक पहुंचेंगे नहीं तो मुझे नहीं लगता कि हम पहुंच पाएंगे यहां तक मैंने अपनी प्रस्तूर की रखी जो कि अजय फोड़ा साथ उस में फिर से ध्यान देते हैं मूर्ण रूप से जो सतर्क्ता वॉस्जक्ता की बात भी हुँए भू सतर्क्ता की निवनता ही पूंग्लेश का पूंग्लेश का निवी कर कि प्रिभाशे इस अप्ट में बाबाजी ने सजक्ता को परिभासित किया है सजक्ता मतलब प्रामणाइक्ता पून पद्धती से सिख्छा संस्कार राज्य विवस्ता संविदान और आच्रन परंपरा जब यह मानों परंपरा में स्थापित हो जाती है उसका नाम है सजक्ता और जिसको हम और विवस्ता के रहे हैं सटक्ता का मतलब है तर्क-सम्मत-विदी से समाधन प्रमान होना है नपी गान को दूसरी परिवाशा लिखिए हैं समाधन वादी विचार सैली अगून जीने की चला और उसकी प्रणबाद इस रूप में सटक्ता हो सगत्ता की जो कमी है वही मानो यह लिखाए के मानविकाई में जो पाई जाने वाली चम्तायोगता पात्रता है किसी के आधार पे प्रगट होती है और उसको बहुत अच्छे तरीके से सुनीता ने समझाया कि क्रिया सक्ति क्रिया सक्ति क्या है और फ्रिकर और अप्रेय को रोब पाते हैं तो प्रिया सक्ति कर यह शक्ति का जाग्रण वाधा 9 उन्होंने इक्षा सकती की बात की इक्षा सक्ती का मतलब आसा विचार इक्षा के रूप में अपने का ना होना और इसका सदवय हो पाना यह इक्षा सकती जागरती त्रय यहीं समख्र मानव की कामना है और यही सर्व मंगल है पूरा उपासना विवेक का पूरा सरुप पस्ट होता है इतना भी हम लोगों ने अभी तक बात की है योग क्या होता है के अनुमान करने का कोसिश कि गया पहला भी होता है सब्सक्வ牙 का लिए मतलब सब्सक्राइब अभिवेक्ति परिवार में समाज की अभिवेक्ति रास्त में इसी तरीके से इनकी आपस में प्रगोज़्चन हो प्रकासन का मतलब है इंका जो आचरन है वहर इस स्कत्रप प्रकासित रहना इसको प्रभू दता प्रभुदता होने से क्या होता है तो निर्व विश्टंगता है जाती घिर क्रम से बहुता है धिसेan अपस स्थेथ सूत्र से यह उनने परसप़ता में प्रभुदता की इस्वापन हो जाएगी अभुवेक्ती संकरिष्णा प्रकासन में निर्विगनता आजाए कोई भी प्रकार्टा अभिवेक्षी संपिश्णत प्रकासन में निर्विगन profoundly तो परिवारों की परसपरता में रिविशम्ता इस्ताफित हो जाई स्फानस ने निर्विशम्ता को दिया है और समयर फिरोत करें परिवोति परिञान Trading जिस परस्पर्ता में हिरास के लिए कोई सम्मावना ना हो उसको भी निर्विशंता बोला है तो निर्विशंता ये इस्थापित हो गई परिवार समूर में ग्राम में तो क्या होगा तो परस्पर्ता में निर्विरोध सामरस्ता इस्थापित हो जाए ये एक ग्राम में होती दस्टी के उदाई के रूप में शिक्षा संसकार विवस्था उदय होता हैं दिरे दिरे मनेवी ये संस्कृती की नीम पुन्न आचरन सहीता को प्रगट करती है ओ सिव in विधी शिक्षा से विधी और विधी से विवस्था तो विवस्था का मतलब है विधी के अर्थ में नीती है ना जबकि विधी बाबाजी ने जो विधी लिखी है उसको हम लोग करें है मानवी आचार सहीता रोपी मानवी संभिधान है ना तो मानवी आचार सहीता रोपी डिवार करना है, आगी है तो जब यह विवस्ता तक हम पहुंच जाते हैं तब सभधा का वदय होता है सभधा का मतलब है वे वस्ता में परिवार मुलकष और और जीना उस्स विवस्ता में इसा होने से बहुतिख समाधान आता हूँ डुक स मतलब है व्योहार व्योसाय विचार में निर्विशम्ता इस्ताफित हो जाती है जो पांचों इस्तितियों में रेती है जो सुनीता ने भी इसको दिखानकित किया कि गौदिक समाधान का मतनत चार आयाम वो पांचों इस्तिति में निर्विशम्ता का बन जाना तो अन्वाव आयाम मे तो निर्विशम्ता का प्रस्णी नहीं रहता है तो निर्विशम्ता जो है व्योहार व्योसाय व्योसाय पांचों इस्किती में इसमें निर्विशम्ता का इस्कापित हो जाना इसको कहें बहुतिक सम्रिंदी का मतलब है कि जब हम उत्पादन से उत्पादन अधिक करते हैं अपुगोग कम करते ही, जो कि बोधिक सम्रिद्धी के बोधिक सम्रिद्धी से रूप में है, जो अपुगोग है, वो सहियत हो जाती है. क्युतो कि अग्यां जीवन जागरति की निरंतर्त की परिवास अग्यए बहें जीवनजागरति हैं जो कि परिवास पूर और सम्पनAHρχ मुंकि5 मुक्ति हो जिसको विस्रां करें हो भी जीवन सबस्राइब श्रम मुख्ति और विश्राम मत्लब क्रिया पूंता और पिसके रूप में जीवन जागरती की निरन दवता की बात पूर्ण जागरती परियंद्र प्रत्यक मानविकाई प्रयास अगम पासना के लिए बात है इसी के फ़जुरूंत प्रविट्टियों का परिमारजन होता है तो यह सुनिता ने इसको इस पर सिखिया फिर इसके बाद आंगे लिखा है अस्तु क्रिया की पून्था उसक्रिया की निदंतरता है यहां पर उदासीलता के रूप में उदासीलता को प्राप्त कर लेना प्रापिव पासना को शेऔर अ माना गया हल्किन बाबा जी आकरिया पून्था है इसलिए यह है कशेında यह दूसरे आघाधन करने का कारण सिद्ध में होता है है क्यों कि पून्था के लिए क्रिया सेन्था पून्था, इसलिए क्रिया की निरन्था ही है है तो यह एक है पर प्रंपरा में हम है उसका निवारण यह प्रिण स्टिया घृती है तो इसलिए कर्म की उपेषा करना करूंकों प्रत्रिया का हिस्सा रहा है लेकिन जो बाबा जी ने माना पर्मदर्शन का प्रत्रण किया है कोई जगे नहीं कि कोई कारण तो इसलिए लिखायत कर इसकी बाद कि आशी निरंतर आश्रन का पर और रहिए तो बोक्ष होने के बाद जो है मानों का अच्रन क्या होगा क्या बोक्ष होने के बाद जो है सरीड फोरण के बादि को ये स्तितिम मौक्ष होगा या इक हैं के बारे में आम तोर पे जो परंपरा है वो मौन दिखती है ना तो यह इस पर नहीं कर पा रहे है एक जागृत वेक्टी का आच्रण की निरंतरता याने जिसको मोख्ष को प्राप्त लिया है उसमें किस प्रकार का आच्रण होगा और इसलिए बावाजी कहते हैं कि मानवीता प्रवाजी ने पूर्टा के माब्दंड से पूर्टा का पर्मानी करन संभाव नहीं है इसलिए क्यों नहीं है तो इसे लिकाएक गुरु मुन्द में लगु मुन्द समाया रहता है ना कि लगु मुन्द में गुरु मुल्द समाता है। इसी लिए जागरित व्यक्ति का मुल्यांदन जो है अजागरित व्यक्ति नहीं कर सकता है। दूसरे अर्थों में कहें कि अजागरिती में पूंता का प्रमानी तरण नहीं होता है। क्यों नहीं होता है तो गुरु मुल में लगु मुल समाया है ना कि लगु मुल में गुरु मुल है तो यह मानों में प्रतेक्ष है जैसे प्रति मानों अपने से कम जागरित का प्रमाणी करने में सपल हुआ है जो प्रतेक्ष है किसी के अनुसांगिक मानों कम जागरित प्रदन करता हुआ प्रतेक्ष है और अधिक ज्ञान भी उसे हुआ है तर समान के साथ व्योहार करने के लिए बता है यही वाधिता यही मानों जीवन की दोरों गरिमा यहीं गरिमा समान के साथ प्रव्योहार और अधिक जागर्ती के लिए अप्यास के लिए प्रेडना है यही वास्ति को पासना है तो यह उपर बात की गई जो अपूनता है मानाओ's देखा जा सकता है, जैसे परतेख मानाओ अपने से कम जागरत का प्रमाणी करने में सखल हुआ है जो प्रतेक्ष है उसको कैसे लेख सकते हैं तो इसी के अनुसांगिक जो माना है उसके कम जागरत प्रकृति के साथ उत्पादन करता हुआ प्रतेक्ष है और अधिक का ज्यान उसे हुआ है इसलिए समान के साथ व्योह पार करने के लिए बादुए है यही वास्तित पॉपासना है फिर आंगे लिखा है विवेक और वियराग ही उपासना का प्रत्यक्ष हल है विवेक का जो मतलब होता है बौद्दिक अध्यन जिसमें आत्मा का अम्रत तो शरीर का नस्रत को व्योहार की नियम समाहे रहते हैं उसको विवेक करें लेकिन यहां ब्रेकेट में लिखा है अथार्थ मानव लक्ष मानव लक्ष के रूप में भी विवेक है और दूसरा वेर विवेक एक ही उपासना का प्रत्य चकल है जिससे सा माजिक्ता स्वभाविक रूप में समाही थैं चीप पर और वेरहए का परावर्षन асंग रहता है है विवेक्त campus संवर्धम परावलसित होती है तो वो आसंग्रय के रूप में उदार्था और दया के रूपojya के रूप नहीं है संवर्ध्धि वो सदुप्योगता में योजित होती हैं। . Ogone chare लिखा है कि भौति समृद्धि में उदारता और दया के मौलिक मुल्यों का अनुरण्यन ही सामाजिक्ता का प्रान तत्व है मतलब समृद्धि को उदारता और पूरवत उसको सवराज न्योह जीट करतें विवसथा को बनाए रखने लिए या'RE सुलपता के अरुफ में सुलपता के लिएisoft सहाघी नियोजिस करते हैं यही सके लिए मानो प्रसिफ है फिर आंगे दिखा है विवेक विबेख ही बहतिक समाधान एवं सामाजिक मुयों को निर्वाह पुर्वक प्रगण करता है, इसलिए इन दोनों को डिफाइन करने के बाض्यध, विवेख को डिफाइन करने के बाद इसलिए विवेक और विवेख ही परोक्ष ज्यान का प्रधान लक्षन है परोक्ष ज्यान और एक आपरोक्ष ज्यान होता है आपरोक्ष ज्यान मतलब जिसको हम लोग इंद्रियों से जो जानकारियों प्राथ होती उनको आपरोक्ष ज्यान कहते है और बाबा जी ने यहां जो परोक्ष ज्यान इसको लिखा है उसका मतलब न्याय धर्म सत्त मुल्यो तो सब को हम परोक्ष ज्यान करेंगे, तो विवेग वा वेराग ही परोक्ष ज्यान का प्रभान कारण है, अन्भव ही परोक्ष ज्यान की अंतिमिस्तिती है, इसके पूर्ण अनुमान अधिकार ही प्रसिद्य है, अन्भव से पहले अनुमान अधिकार है, अन्भव में ज्या कि जृट्वाण पूर्णता हो जाती है इसलिए ठभरोक्ष ज्यान की जो अंतिकी है वो इंभव है आगे कि वस्तहुष्ट्स्थि वस्तुगत और इस्तिती सत्य में ही अनभव है तो भस्तु इस तिती स्थ में है इसको देश कालदेशा बोल रहे और वस्तुगा सथ जिसको रूत गूंण समावभर्म और स्थिती सथी का मंदर सेय स्थित्य में अनभॉव इस रूप में ही अनभॉव है फिर लिकाए जो परोख्यान है परोक्ष ज्यान के बिना य自 हमको परोक्ष ज्यान नहीं हुआ है पूसिस्टिति में निट्ट अनित्य यूत्ज ज्याय ऑन्याय धर्म अधर्म सथ असत िष्ट अनीश्ट और द्रस्ट अध्रस्ट तथा परोक्ष मियान pernah अधिकार सिद्ध नहीं होता है तो परोक्ष ज्यान में ही हमारे अंदर जो तुल्णात्मक दृष्टी रहे वो उसका उदय होता है जो मरी वृत्ति में होता है तो इसके आदार के हम लोग नित अनित को पैचानते हैं युद्ध अयुक्त को न्याय को धर्म धर्म को सब्सक्राइब और अनीश्ट को और द्रस्ट जो दिखने वाला है और जो दिखने वाला नहीं अद्रस्ट तथा परोक्ष ज्यान अधिकार का सब्सक्रा नहीं होता है इसाक नित्यानित्य ज्ञाना अधिकार के विना मानव में स्वाधर्म प्रतिवार्श्ट्षा स्वाधर्म के प्रतिव दिस्था नहीं पाई जाती है जो तो हैiveness testimony कि कारे किलाप यह इंद्रीयों का जो कारे छेत्र रहे वही परोक्ष ज्यान की सीमा है। फिर आंगे लिखा है मानव धर्मी ही सुख की ही न्यायकून आचरण और न्यायकून आचरण ही मानवी दापून सीमा एवम नियम त्रैका पालन है यही मानव का स्वधर्म है मानव सुख धर्मी है फिर आगे इस पर्ष्ट किया है मर्यादा विहीर एकाई नहीं है मर्यादा का मतलब होता है विदी से प्रमानित रेने को मर्यादा कहते हैं तो जीवों में सुखाव मर्यादा है मतलब जीवों में जो एक नियंत्रन है मर्यादा को एक प्रकास से नियंत्रन भी कह सकते हैं तो जीवों में जो नियंत्रन है वो सुखाव मर्यादा में है वनस्पतियों में गुण मर्यादा है और पदात में रूप मर्यादा है तो जीवों में सुखाव मर्यादा वनस्प इसी प्रकार मानों में सुख ही धर्म है तो मानों सुख भंग नहीं होता है मानों में कभी भी सुख भंग नहीं होता है सुख भंग नहीं होता है इसका मतलब क्या है या तो सुख का आसा बना रहता है या सुख की निरंपलता बनी रहता है उस रूप में सुख भंग नहीं होता है याने सुख भी कोई भी जीवा निकाई नहीं है या सुख भी कोई मानों नहीं है यह सिद्ध होता है तो मानों में सुख ही धर्म है तो सुख भी ही कोई मानव नहीं है याने धर्म ही मर्यादा है और याने धर्म रूपी मर्यादा याने मानव में सुख भंग नहीं होता है ऐसा भी हम लोग उसको समझाएं यही उसकी गरिमा एवं विश्वास है मर्यादा का प्रत्यक्ष रूप ही विश्व विष्वास है क्योंकि यह कोई अपनी मर्यादा में नहीं है तब इसमें अभिस्वास प्रांट होता है जिसे मानों में फर्स विष्वास इसका मुल् estás Moranai मानों थी मर्यादा में नहीं игр कि आगए लिखायास विष्वास डिहीं संमंद संपर्ध में सुख नहीं है संबंद और संपर्थ में माननों नहीं और यह नुटा प्रियोज़न सुठंग जम्र locks लिखेECT फिर लिखा है संबंद और संपर्थ माननों नहीं है सबते हरे जंब खेया संपर्थ यही बाध्यता स्वाधर्म के लिए यही बाध्यता स्वाधर्म पालन में जो अक्षमता अयोगता अपात्रता है वही दुख ले समस्यावाज आगरती है स्वाधर्म के लिए और यही जो स्वाधर्म है स्वाधर्म पालन में जो अक्षमता है अयोगता है अपात्रता है यही दुख लेस समस्या और अजागरती है स्वाधर्म में स्वाधर्म में संपन्यता एवं पालन करने योगत्षमता चार मिन अभी चार मिन बाटी रहे चार मिन और चलाते इसके बाद स्वाधर्म में संपन्यता एवं पालन करने योगता है शंता का मतलब है शंप आख मतलब आप सब समझते ही हैं वहन करने वाली क्रिया निर्वाय करने वाली क्रिया है स्वाधर्म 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 कि यहांने जब तक हम स्वाधर्म संपन्य नहीं हो जाते उसका पालन नहीं दरने लगते हैं तब तक अध्यन रूपी उपासना निरंतर चलती है उसके लिए हमको अपनी चंता योगता पातृता से परिफून होना पड़ता है योगता का मतलब योगता का अर्थ है अभिवेक्ति संप्रिश्णा सहर्थ प्रमान संपन्य नहीं इसको योगता कह रहे हैं और पात्रता का मतलब है ज्रहन क्रिया कलाव इस रूप में आप लोग पात्रता को समझते हैं ठीक है एक बार मैं इस सूत्र को फिल से पढ़ दे रहा हूं स्वाधर में संपन्यता एवं पालन करने योग चमता योगता पात्रता से परिपूर्ण होने तक ध्यान आरजन करने के अर्थ में अध्यन रूपी उपासना का अभाव नहीं है ठीक है फिर लिखा है मानव के स्वाधर्म की सीमा में ही मत संप्रदाय और वर्ग तिरोहीत हो जाते है जिसके भी हम लोग पहले बात करने आरे हैं तो मत संप्रदाय और वर्ग की उत्पत्ती का भी कारण जो है उपासनाओं की जो जिस्चताइञ इस सिस्चताइञ रही है परंपरा में उसी के कारण से मत संप्रदाय और वर्ग जो है वो बैदा हुए तो बाबाजी कहे रहे हैं कि मानों के स्वाधर्म की सीमा में ही मत्थ संपरदाय और वर्ग तुरोवित हो जाते हैं यही समर्थ उपासना की प्रत्यक्ष करीमा है और यही मांगलिक है फिर एक और सुत्र है साध्य साधक और साधन इन तीनों का उपासना में समाहित रहना अनिवार है है ना साधन की बात पहले अम लोग कर चुके है साध्य मतलब जिसको हमको प्राप्त करना है साधक का मतलब है जो प्राप्त करने वाला है है Dow इसक एक षूतरता ही उपासना की सभलता अन्धा सभलत न ये प्रत्यक इस्तिति में प्राप्त सक्ती वा साधनों का सदुभ लोग कर acces 2 कि अग्रिंजागरती है यही उपासना है ठीके बस यहां पर हम लोग रुखते हैं साड़े तीन बदे एक बार फिर से मिलें कि इससे आंगे कार्ण परने को ठीक है बहुत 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 आप शुरू करते हैं कि नमस्टार आप सभी को इक बार को ना दोपर के सब्सक्राइब बाठर जी ने यहां तर पढ़ाया था कि वानों के सब्सक्राइब वर्ग तिरोही हो जाते हैं यही समझ उपासना की प्रतक्ष गरिमा है यही मांगलिक है साध्य, साधक, साधन, इन तीनों का उपासना में समाहित रहना अनिवाद है इनकी एक सुच्रता ही उपासना की सफलता है अनिथा अस्फलता है प्रत्यक इसकित में प्राप्त शक्ति वा साधनों का सब्सक्राइब करना ही उसकी अग्रिम जागरती है यही उपासना है यहां तक पाठरगी ने सुबह के सत्र में अपनी बात रखी थी उससे आगे मैं इस सत्र को कंटिन्यों करती हूँ आगे जो प्रस्ताविक है कर्मदर्शन के अर्थ है दो में अपासना के अर्थ में ऐसी कोई शक्ति वा साधन नहीं है जिसका नियोजन या उप्योग ना हो क्योंकि शक्ति या साधन का संचय व्यवहारित नहीं है यहां पर यह कहा जा जा रहा है कि ऐसी कोई भी शक्ती या साधन नहीं है जिसका निबजल या उपईयोग ना दो यह नबजला मत्रों होता है विट उसा प्रसंदता कूर्वदा अपने तंड नन्गोण को निम जीट करना इसको निवयोजं पूलते हो क्योंकि शक्ति या साधन का संचय वह ठाउं में रञता है कि इन दोब कर दोरों कर संचय की होपाता है कि隊 मुद्र है कि उस रूपलर संचय समायने का महतांचा कि वस्तुम उन Biz संग्रा केवल प्रतीग का होताया स्ग्राह की एंचाइब के सब्सक्राइब पर पहाने संग्रा है उसके सीमा वह लेकिन था सिंट। बहुती क्वाधी विचाधारा में इस संग्रविती जादा देखने को मिलती रही है क्योंकि जो वस्तुवे हैं उनका संग्रव संभव नहीं है उनके संग्रव के विए सीमा इसके आगे हैं कि आत्म रती में विवेग विएक कोन बुःधी मुलक विज्यान विज्यान कोन कलारचना विवेचना और विचाध विवेचना पुर्व खास्वाधन इवं सागर भाव कोन मन निरंतर संतुलिख इवं समाधानित है इसी के screws रूप आत्मा में पर्मनान आप्लावन बुद्धी में आनन्द आपलावन, चिप्त में संकोश आपलावन, ब्रत्टी में शान्ति आपलावन, रथा मन में सूप आपलावन प्रसिर्व है। अब उपासना की परिडाम सरू आत्मा से लेकर के मन तक क्या प्रधाव रहता है उसकी यहाँ पर चर्चा की गई है। सा ही द्रव करता है तो बुद्धी में विवेक की पचांद रहती है। बुद्धी मुलक उलक विज्ञान, जिसको विवेक संह्मत विज्ञान के रूप में कहा गया है, तो उसकी पचांद विज्ञान है। रचना यह भी इसको विख्ञान संमध विवयक संभत विख्ञान के रुखने मज्या दर्शन में इसको कहा गया है जो चित में रहता है क्योंकित में कला और रचना अ hirild कंड का मतलब है यहाँरों कहुग को इंगित कराने का किला के इकाई में व्यवस्था के अर्थ में जो भागिदारी है उसकी जो पूबियां है वह कैसे व्यवस्था में अपने जिब्रूमीर का निर्वा करती है उसको इंगिद कराना-कला है और रचना को शिल्ब-कला की साथ नहीं पर जोड़ चरके रखा गया है जो बहुतिक रसानिक विजि से गाणावस्था में ही सिर्थ हुआ है और कि किस चीज की होगे रोप गुंट सवाव और ध्रमी की विवेचना है इससे जिएधा विवेचना के संभावना नहीं है इसको एक प्रकाजी हम और समझ सकते हैं कि अनेग दिशा, पुर्वक, समाधान, कारी, सुत्र, सही की लक्ष को परचानना ही विवेचना है जो व्रत्ती में ये प्रिया संफन होती है विवेचना पुर्वक, आस्वाधन के साथ हैं तो आस्वाधन की क्रिया मन में होती है और विवेचना की क्रिया व्रत्ती में होती है तो ये व्रत्ती और चित्ते के बीच में जो प्रिया होती है मन औअ बत्र के बीच में ने जओं सबहाने सब्सक्राइब के पी नोग कि प्रीया ऊछिग्मिणने उनकी यहां पर कि घ। थे तो आस्वादन को अशे पुर्वघ स pref तो यहां अशे से जो ग्या मैं इस बात यहां पर रखी गई है उसको जोड़ी हम वास्ता के साथ रोचि बूला का सब्सक्राइब हैं में रख ज्ञान संपन मानव ही जो है हर इकाई की श्रिष्टता और मानव इकाई में जो श्रिष्टता है क्योंकि श्रिष्टता की तो चान मानव इकाई में है और मानव ही अध्यान पूरब अस्तित्य की समग्र व्यवस्था को समझता है तो उस अर्थ में यहां स्वागत्भाव को लेखा है एक अर्थ में स्वागत को यहां इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि विरोध का समन्हीं स्वागत भावपुर्ण मन निरंतर संतुलित एवं समाधानित विभ्विता की बात पर क्रिया पूर्णता के बात की जो स्थिति है उसकी सारी चर्चा यहां पर की गई है तो निरंतर संतुलित एवं समाधानित रहता है तो यह मन और भृत्ती के बीश की त्रिया बताई जा रही है क्योंकि समाधान वो व्रत्ति में ही रहता है इसी के सालस्रूप आत्मा में पर्मानन आपलावन बद्दी में आनंद आपलावन चिप्ट में संदोश आपलावन न पर बुद्हाम करते हैं इसको पर्मानन्द आपलावन पर और जो बुद्धी कर पढ़ता है उसको आनल्द आप्लावन कहते हैं और जुद्धि का जो चित्य पर प्रभावन कहते हैं इंद्री कारिकलाक अिंद्रियों का का दिशेत्री अपरोप्ष जान्गी सीमा performing इस व्यापार में चत्र विशह सीमान कोड़ की प्राक्तियां हैं, इसके अतरिक और उप्लब्रियां इसमें नहीं हैं, इसको इंद्रियों कारिक शुत्र ही अपरोप्ष ज्ञान की सीमा है, ऐसा यहां करी क्यों कहा गया है? तो वह भी ज्ञान ही है बावने ज्ञान को चार विशे पांच समय दनाएं तीन एशणाएं और उसकार प्रबगती इस प्रकार से 13 स्वरूपों में ज्ञान की चर्चा मध्या जर्शन में की गई है जो अलग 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 प्रकार से समझने में आती है कि तो यह तिनों मतलब हुखुत आत्राइब व वह चारकय अर पांच संवीदनाओं में रहते हैं यो देवात्मा है वह एशनाओं न में रहते हैं और जो ज्यान के रूप में कहा गया है विष्यों की सीमा में मानौ सीमित नहीं है क्योंकि मानौ में चार आयाम प्रसित अपनी बात रखी ती कुरों तो विश्यों की सीमा में तरक्त नहीं होते हैं, इसलिए विश्य की सीमा में मानौ सिमित नहीं होता है, जहां पर थी बात तो उलेखित किया गया है। तो विश्यों के में मानव क्यों सीमित हुआ, स्वयम को शरीर मानने के कारण से सीमित हुआ, यह बात यहाँ पर मैं बार बार इसलिए दोहरा आरही हूँ कि इस बात तो समझने में ही बहुत समय लग जाता है कि विश्यों से कैसे मुद्ध हों, क्योंकि अभी जो सारी आशक यह हमारा अविचार अभ्यास है, वह भी उसी के आधर पर ही है, इसको कभी-कभी हम लोग जब आवल से बात करते हैं, उन्होंने तात्विक और व्यम्थादिक संदर्मों में जो व्याक्षाइदी हैं, उनको कभी-कभी वह बहुत सामाने रहसरी बोला करते थे, तो हमेश से मुख्त होगा, अपने पराई से मुख्त होगा, इस चार विशेष्टा हैं जिस मानों में द्रिश्टा भी होंगी, मानों ही उत्पादन, व्यवहार, विचार इवाम अन्वूती संपन होने के लिए बात भी है, यही आवश्यक्ता, अवसर, संभावना के विवस्ता है, तो मानों के साथ यह जो चारों आयाम हैं, उन चारों आयामों की अवश्यक्ता, अवसर, संभावना और विवस्ता को मद्या जर्शन में पूरा का पूरा लेखित किया गया है, उसकी से समश्टी तक मानों इकाई की विवस्ता से लेके तो विवस्ता है, यहाँ पर जो आत आत्मा जो व्यापक्ता का अखंडता का अनुभव करती है तो यहीं अखंडता अखंड मानो समाज और सार्भूम व्यवथ्था के रोप में प्रमाणित होती है तो अनुभव की महिमा नहीं है कि वो सार्भूम व्यवथ्था तक और अखंड समाद तक अपने प्रमान को प्रस्थ खता है सयमता पूरवख की मानों के द्वारा प्रत्य परप्रेक्ष में किये गए क्रियकıs लाप में से गलिमा भून वेर्मो प्रकट कोता है सएयमता पुर्वक्ट, मतलब नियमत्रे की आचरंग से मानव के द्ववारा पुत्ते परिप्रेश्ट में अर्टो फृत्ते क्या है विख्ति परिवान समाज राष्ट्ट और अंतर राष्ट। इस परक्रेश्ट में गर्मा कोन मानव का जो गर्मा कोनभैब हो। गरिमा का मतलब होता है जो श्रेष्टाAy है और सार गहम्ता की और जो मारुधरशन किया गया है मध्या बोध सहित सत्य बोलने का अभ्यास करने से भै वा अविश्वास की नीव्रति हर्ष तथा उच्छाह का उदय होता है। सबने तो बात आती है तो मानो मानो के भीच में परिवार परिवार के साथ ब्योहार को लेकर के परिवार के सांब्लित रहता है पिर अंसमत्य परिवहारों का आपस में जिल सम्मीद विवहार है, वो ग्राम सभा से लेकरते हैं, दस हो पानी विवर्ता तर इस विवहार की ही वियाक्ती पाई चाहती है। उस सत्य बोर होने के बादी भाई का निराकरन होता है, उसके पहले जब सशंकता रहती है, सशंकता में भाई कर्म समाप्त नहीं हो सकता है। अहिनसा पर अधिकार पार लेने से विरोट से वाः से मुत्ति और इसने वा उदान का अधे होता है। कृल्ट कारित अन्मुदित काईख वाचिक मांसिक भीड़ों से विνसा में भाईदाली न करना है लिम सा, अहिंसा अब यहाँ पर अहिंसा की करता कारण उदेश और फल और प्रभाव को हैं तक procurement जमें थे और फल के प्रभाव की जो राक्ति की होता है उसके सार्ख बावनिष्व Golden इतना शोल का जिना है क्योंकि इस सिन्षें जोומेन शक्री कर देना है जिसको निष्ठा डर्प के रूप में पहचानते यहीं सवय निष्ठा के रूप में गुर्धी में जब हमको गौत होता है उसको हम Τ씨 अप्रिक्रह में निष्ठा से दैनीता तथा हींता का नाश इंवारिक वदूध्य का उदैर होता है अप्रिग्रह का मतलब होता है उस पादन में श्वाबलम्दी श्रम्-पूर्वक सम्रिधी पर विश्वास होना इज़ो स्रम्पूर्वक सम्रीति का विश्वास करने से हींता का नाश धैरे और ध्रिति का उदय होता है धैरे का मतलत है नियायखुनविचार के नन्यडमतर्ता गयाशे यहाँ पर है भय का अभहौ और वर्कटुमान में विश्वास और सत्य बोज सहज परावर्दन में निश्ठा इसको दृति बोलते हैं तो दृति उदारता का उदय होता है इस प्रकार से मनश्री के क्रिया कलाब जो है वो अहेंसा अपरिग्रह से अस्ते यहां तक विश्वत तक यह कैसे जाता है उसकी यहां पर चर्चा की गई है इसके आगे है अस्ते प्रतिष्था से धूर्टता वविकलता का नाश्च तता तुष्टिवा संतोष का उदय होता है आपर है इसकी बाते हमारे परिवारों में अक्सर होती रहती है गांधी जी के सिर्धानत्य हो इसकी छर्चा की गई है दिक परमपरा में भी इसकी चर्चा हम इन आधारों पर भी निश्चित सुनिश्चित होती है इसलिए उन्होंने इसको यहां पर रखा है कि उपास्थना के फल में जो नियम है और जो कारिक्रा में वो इस प्रकार से मानों में और मानों परिवारों में वो समाज में होगा तो विश्वकिर प्रती मुल्य भाव की प्रतिष्ठा से इस्ट और सादक के मध्य विशमता का अभाव होता है साथी तत्र देवता का स्वभाव प्रवेश होता है आप यहां पर विश्व की प्रति मुल्य भाव मतब सहत्तित में जो इव्याप्तक और इकाई का जो सहत्तित है और उस सहत्तित वश्व एकाई में जो क्रिया शीरता उर्जा संपनेता है और नियंत्रन है प्रति वर्जा उर्जा संपनेता और नियंत्रन के फल्छे रूप जो श्रमगति परिणाम है उस्व पदार्था वस्ता प्राना वस्ता जीव अवस्ता ले कर ज्याना वस्ता ततक का संपून क्रिया का लाप पर विश्वास तरना और इस ब्यावर्था की एक ही काई की लूप में मानव का अपना होना और अनुभव की ब्यावहारिक जो गम्मेता है वो परिवार समाज राश्टानता राश्ट की जो पहचान है उस पर सब्पल विश्वास होना ही विश्व के प्रती विश्वास है और इसकी प्रतिष्था सफर होती है जब इश्ट और साधा के मद्य विश्ञंता समाप्त हो जाती है मतलग इश्ट क्या है को जागरती साधा क्या है कौन है मनुष्य है तो माना जब अपने को जीवन रूप में पहचानता है और शरीर को साधन की रूप में पहचानता है और जीवन अपनी जागरती प्रमाडिक करने के शरीर रहन करता है इस सत्तिता को भचानता है, तब इश्ट और सादा के मध्र विष्रमता का समापन होता है, या तिरोभा होता है, और साधा जो है अपने मूल स्वत्व में प्रतिष्टित होता है स्वत्व प्रतिष्टित होने से गवत्ता में भाड़ी करने के अहर्था से वो संपन होता है तब साधीतत देवता का सभाव प्रवेश होता है तो परश्माना राक्षत मानों बनना तो किसी का भी इष्ट होत उसमें इस प्रकार से सत्य बोद अहीं सा अपरेग्रें अस्ते विश्य के प्रति मूली भाव के साथ उस सभाव का प्रवेश उस मानव इकाई में पाया जाता है शब्द के अर्थ अर्थात मंत्रार्थ का तद रूपता पुर्वक इसमरन करने के अभ्यास से उसका अर्थ एवं सभाव गम्य होता है सभी सार्थक शब्द मंत्र है सुबह भी मैंने आप से जिक्र किया सा चर्चा में अपनी कि बाबजी ने जो भी कुछ दर्शन में जिस त्रकार से प्रतिपारी किया है जिस भाशा में और उनकी जो परिभाशा है दी हुई है और इसमें थोड़ा भी अपना सुस्छ मिलाते हैं अपनी भाशा को कि हमारा अभ्यास अभी उस तरेके से भाशा में नहीं है तो दिक्कत आती है बहुत अभ्यास करना पड़ता है कि हम दर्शन की जो भाशा है और उसकी पर इभाशा है उनकी मार्ध्यम से वास्तवेक कां को रख सकें तो यहाँ पर उसकी पुष्टी की गई है कि शब्द करने करने से इस मरन नहीं है तो आप मैंन कर सकते हैं शब्द से अर्थ से जो धारन होता है तो वह मनन होता है तो तद रूपत पुर्बक इस मनन करने के अभ्यास से उसका आफ्थ सभाव गम्मिल होता है तो हर इकाई जो अर्थ है रूप और सभाव धर्म में उस अर्थ को पहचानता है तभी सांथ-धक-शब्दowego मंत्र के रूप में हमको पहचानने में आते हैं अधिक जागरत में समर्पड से अभीमान वह अहंकार का उन्मुलन तथा विद्या वह सरल्था का उद्राइजुथा यह भी बहुत महट्वन लाइन है यहाँ पर उपासना के संदर में अधिक जागरत में समरपंचे तो अधिक जागरत में सशंकता रहेगी यदि हम को हम सशंकता के साथ उसके साथ बाचित करते हैं तो वह हम तक पहुंचता नहीं है इसको बाबाजी कई बार बोलते से कि अधिक जागरत में समरपंचे समरपंच जब हो जाता है यह हम स्विकार कर लेते हैं कि यह हमसे श्रेष्ट व्यक्ति हैं तो वहां पर प्रश्नेका कोई सवाल खड़ा ही नहीं होता है से अभीमान अभीमान क्या है मानों में रूप बल पदबल धन्मर और बुद्धिवल क और बुद्धिवल का जो हमको अभिमान होता है वह समप हो जाता है वह हमनों को बोध होता है तो आत्मा के sexy करने जबुदी लगती है तो अभिमान का शमन हो जाता है क्योंकि सहत्तित में वो अपने को पाती है सहत्तित में श्रेश्टता और नेश्टता जैसी कोई विवस्था नहीं है इसको बाबाजी ने आनुवा दर्शन में इतना सुन्दर्व आच्छा किया है इतनी के माध्यम से व्यक्त होती है तो व्यापक जो है वो इकाई के माध्यम से व्यक्त होता है इसी प्रकार जीवन जो है वो शरीर के माध्यम से व्यक्त होता है यह अभिमान को समाप्त करने के लिए दो बहुत बड़े कुष्टी के तथ्थे हैं जो मध्यदशन ने दिये गए हैं तो अभिमान के उन्मूलन से विद्या व सरल्टा का उधय होता है विद्या जो जैसा है उसको वैसा का वैसा स्विकार्णा और सरल्टा का मतलब होता है जो सहजिता और सत्रटा के योकफल में सरत्या का उद्य होता है शरीर समवेदना सहियत रहने से मन की पवित्रता मन की पवित्रता से मनोबल का लाव होता है अब मैंने पहले भी बोला था कि बावर में दा शरीर समवेदना नियंत्रित रहेंगी यह तुम को ही पता चलेगा जागरत मानों का शरीर समवेदना नियंत स्वशरीर मोह नष्थ होने से संसार के प्रती मोह दूर होता है, सर्व शुग रूपी आत्म कामना, पुन बुद्धी से ही विश्व की प्रती उदार्था, दया करपा करूना का प्रस्वन तथा विश्व की अधार्वुच सत्ता में सहर्थिक जान एवं अनुवाव होता है। स्वाव शरीर मोह नस्ट होने से संसार के प्रती मोह हुदूर हो जाना मानव इकाई मानव जो है उसमें दो इखाय एक जीवन और एक शरीर और इस दोनों इकाईया में एक मानव इकाई के दूप में र्यप्त होती है। स्वाव शरीर मान लेना है यह संकीरिता है जैसे अभी धर्ती को स्विकारा नहीं को हम ने इस पर वीजय पाने का प्रयास किया। हम लोग बिल्ग आइज पर देख रहे हैं वो देखी रहें के अभी धर्ती से मानव के संकेट को चुका है। तो स्वाश्रीर मोह नश्ठ होने से संसार के प्रती मोह दूर हो जाता है मतलब आत्मा के अमरत्वी की पहचान होने से करते हुमाद को पते ही हैं तो श्वरोप सुरुप्य आत्मकामना पुर्णंव बुद्ध सेहें विष्व के प्रृति उदारता हुद्ध्य अब ये कामना क्या है तो कामना को यहाँ पर कहा गया है संग्यान शेलता में नियंत्रिक संवेधन शेलता इस तो यह कामना मानौ में हमेशा से पाई जाती है दूसरा प्राप्त समझदारी को व्यक्त करने हिट उत्पन बधिक संबेग इसको भी कामना के रूप में यहां मध्यादशन में परिभाशित किया गया है तो कामना पूर्ण बुद्धी से ही विश्व के प्रती उधारता आती है जैसे कि समस्त विश्व के प्रती तो कहां कहां संबंद ये दोई संबंद एक मानों का मानों की साथ एक मानों का प्रकृति के साथ इन दोनों संबंदों में व्यवस्था के अर्थ में मानों मानसिक्त खुद्वक घागीदारी ही इन दांता हैो मिदैक्रपा-करुणा का प्रस्वन तरफ्य आधार भूद्ध सत्ता में सहज तो आन्य वह होता है। अब जो मानौहेकारी400 है few उसमें डैया कर्पा करुणा का स्क्रुणा होता हैं तो दया को हम लोग कई बार पढ़ी चुके हैं अभी जब से अध्यान चल रहा है मानविहार दर्शन में इसकी बहुत विश्व ब्याच्या की गई है कि पात्रता हो और बस तो उपलब्द करा दिना दया है और पात्रता उपलब्द करा दिने च्छंता जो है योग दिता है और इन दोनों को उपलाब्द दिना करूना है तो ये अलगा संपन एकाई में दया करपा करूना का प्रस्वन होता है तता विश्व की अध्यार बुद सत्ता में सहत्य जान इवं होता है चुकि ये अध्यान पूर्वग है तो हम लोग को अध्यान पूर्वग ही दया करप करुणा दया क्रपा के साथ ही यह असा कितने अलवा होगा और ज्यान होगा सेयमता की बिना बॉधिक मूल प्रवत्यों की परिश्कृति बुद्धिबल सामाजिक मूल्यों की अंभूति कैतन्य क्रिया का दर्शन समाधान और सेयमता सिद्ध नहीं होती है अब यहां पर सैयमता की बिना मूल प्रवत्यों की परिश्कृति तो सैयमता क्या है नियंत्रन ही सैयम वानविता पुन विचार व्यवहार और व्यवसार ही सैयम का प्रमान है तो जो सैयमता की कामना है या संग्यान शेर्ता में संवेदना और नियंतित रहने की जो कामना है वहां से सैयम आता है नियंत्रे के पालन से सैयम आता है और संतुल्लान आता है तो बौधिक नियंत्रे के पालन से मानों में सैयमता आता है सामाजिक नियम के पारण से समाज में सहयमता आती है और राकुतिक नियम के पारण से व्यवस्था में सहयमता के पहचान या व्यवस्था के सहयमता प्रमानित कोड़ी है तो सयम्ता के दिना बॉद्धिक मूल प्रबत्यों के परिष्टिति जो असंग्रा इसले विद्यार सरलता रभायता ये बॉद्धिक परिष्टिया है इनकी परिष्टिति सयम्ता से ही संभव है बुद्धी बल और समाजिक मुल्यों की अन्भूत और चैतन निक्रिया का दर्शन तो बुद्धिक मुल्क रबत्यों की परिस्कृति से बुद्धी बल बुद्धी बल से समाजिक मुल्यों की अन्भूति होती है सामाजिक मुल्यों की अलबूती से चैतनिक्रिया का दर्शन होता है चैतनिक्रिया के दर्शन से समाधान और सेयमता सिद्ध परिश्कृती और गुद्धी बल सामाजिक मुल्यों की अलबूती चैतनिक्रिया का दर्शन समाधान और सेयमता सिद्ध में होती है अच्छा सेयमता के बिना परिश्टि नहीं होती है तो यदि ये परिश्टितिया नहीं हुए तो गुद्धिबल और समाजिक मुल्यों की अन्वोती चातने करिया का दर्शन समाध्धान और सेयमता ये सिद्ध नहीं हुए कृतक गिता ही सेयमता का आध्यांत आधार है अलुवा धर्शन में कृतक गिता और कृतक नता से ही मानों का आच्रण पहचानने में आता है ऐसा लिखा गया है और जब तक हम कृतक गिता नहीं होती है तक तक मानों का आच्रण जो है वो उसमें मुल्यों की पहचान नहीं होती है तो मुल्यों की पहचान जो है वो कृतक गिता पूर्वा की होती है प्रतिक्रतग्यता का मतलब हम लोग भी बोल देते हैं ना हम आपके प्रतिक्रतग्य है इसके प्रतिक्रतग्य इसके प्रतिक्रतग्य है मेरे जो समझ है इसक affected के airm的話 कि जूभी सहयो शह कारिता या जो भी हमारीकिक करते हैँ वैसा ही सहयो हम उस हो और अनिवी कायोफने हैं यही कृतागीता के रूप में प्रामानिक होता है, ऐसी मेरी सिक्त्रती है, तो यह कुछ भी कुछ बोलने का क्रिया कलाप नहीं है, यह करने का क्रिया कलाप है, तो शब्द रूप में हम इसको होने के रूप में पहचानते हैं, और जब होने और रहने के रूप में हरी काई ह तो होने के रूप में वधिक नियमों के पहचानोती करने के रूप में वही जो नियम है वधिकता जो है जो प्रबुद्धता है वही व्यवहार के रूप में परिवार में पहचानते हैं वही व्यवहार जो है वो समाज में भी परिवारों के रूप में पहचानने में आता है इसलिए कृटागीता ही क्रतागीता भी विवहार का एक अभीन मूल्य है और उसके साथ ही माना अपनी स्वयंता के साथ व्यक्तिक कर पाता है प्रजित में की परिभाषा ही है जो शिष्ट मूल्य तो स्वेक्षा पूर्वग स्वेयं के नियंत्रण के रूप में तो यहां पर आगे जो उलेखित किया गयता है कि अधिक जागरत में समर्पंड से अभिमान वा अहंकार का अन्मूलन होता है तो अधिक जागरत में समर्पंड से यह हो जाता है अभिमान वा अन्कार का अन्मूलन होता है तो क्रतग्यता पूर्वग हम जो सयोग हमको वहां से हुआ है उसकी स्विक्रिती होती है इसके पुष्टी में ही यहां पर दिया गया है ऐसी मेरा समझना है मेने की आफ़या सैंयम्ता प्रत्यक्व मे जैसां कि मैंने खाली कि करताग्यता में सैंयंता नहीं रहती है और स्षे पूर्वग स्विक्राव कर्मि नियंत्रन के संग्या में नहीं आता है शैशाम इवं किशोरवस्था में ही तुटक गिता का रोबन आवश्यक है इसलिए यहां पर प्राबाजी नहीं बहुत अच्छ से कहा है कि शैशाम में क्योंकि एक अभ्यास पढ़ जाते जैसे हम लोगा एक बोलने का अभ्यास पढ़ गया एक करने का अभ्यास पढ़ गया तो बहुत दिकत होती है उन अभ्यासों को समाप्त करके नई अभ्यासों को ग्रहन करना यह जो सारी दिकत है ना जो सारा भ्रम है वो पूरवान जो पूर्वा अभ्यास हैं पूर्वा ग्रह है हैं हमारे पूर्व मानिता हैं वही इतना सुन्दर सारा विस्लेशन सारी व्य तक पूर आजद रस्तुत हैं सारा वेक्ति से समश्टी सकत का पूरा कारेक्रम जो है उसके लिए समीधान तक पूर्वाग्रा है जो है वह हमको हमारे अभियासों में अवरोद पैडा करते हैं इसलिए शहिषमा आवस्ता से ही ट्रतग्यता का आरोपन आवश्यक है इसलिए भी बावा कि द्याले की स्थापना जो रायपुर में हैं उसकी बावा ने करवाई और यह मानव परंपरा की जागरती की अर्थ की भी बात हो रहे हैं तो एक मानव जागरत होगा वो जागरत मानव जो है उसके संपर में रह करके परिवार जागरत होंगे परिवारों की परस बन्धों ने जो अपनी प्रस्तुति की है उसमें भी आया है और हम दोनों जो आपके सामने रख रहे हैं कि सद शूर में ही स्वाशुद समाया रहता है तो जो यह परंपरा बनती है तो यह सारी जो यहां पर बाती की गई है संग्रा अस्ते विश्व के प्रति मुलिभाव य दयापून-विचाससाद के साथ सेबस्ट क है अविक्सिते हैं ए अविक्सित के विक्कास में सहाय होना है यह दयापून विचार मतलब होता है शोकौद वाचने उबारण में क्लेश दुख्परीकपात्मत्रवत्ति इससे पर्वारन हो जाना तो उसको कारपने दोश्त का निवानन तो कहते हैं तो जब मानौ जो है वह हमोचने सारे डोश्तों का निवानन प्रकार से उनको पहचाना भी गया है वो ने तुरू को विश्तार से यहां पे चप्छा की गई है इस सारी उपासनाओं से जो हमारे अंदर ये शोकादी क्लेश वगरे हैं और दुख हैं वो सब समत्थ हो करते हम सभाव गति में इस्तित होने में समत्थ होते हैं मैं आज यहीं तक अपना प्रस्ताव रखो दी इसके बाद आगे के प्रस्ताव के लिए प्राथजी तरह अगे अगला सूत्र है थोड़ा सा कठिन भी है तो इसमें लिखाए कि जिस लक्ष में अंतह करन को तदाकार करें उसी में वह प्रतर होता है तो अंतह करन का मतलब में मनुरति चित बुद्धी परंपरा में जो जिसकों क्षिट्यवर्धी करें और कुछ व्रफ् करें हाँ सब्सक्राफे में हमें करें общем जीकर अचे काटेश वश्रउयक्ट 50ichten शब्यूंत सुर्टेयम को केशा 4 रिख मिलता है और ध्यान करते इसके साथ तदाकार हो जाते हैं चाहार हो मैंत पुछ अब्लंदीय होत्त है कि बूलुब्लद्गियों के बारे में बहुत सारी मानेताएं हैं कि यहां बाबादी लिखा है कि जल में तदाकार होने से संताफ का नास त्रिप्ति का अन्वाव होता है कि नहीं आपर जो संताप का नास होता है सब शरीन से संबन्दित वात है उसकी वह संताप होता है उसका ऑधिक्ती का भी मतलब यहीं है कि जो का नास होता है वह आरोग का लाव होता है तो हम लोग ऐसा आइरमेट में कि यदि किसी भी अंग अभियाब की यदि अगनी और आरोग का मतलब है समागनी का बना रहना मतलब है एक सुभाव कि रहती है संतुलन के अर्थ में अगनी रहती है जैसे हम लोगों का टेंपरेचर होता ना सरीर के सभी अवेवहों में एक समागनी रहती है और यदि यह अगनी कम होती है किसी कारण से उसी को रोग करते हैं तो यदि हम अगनी के याने मन व्रतित बुद्धी को यदि अगनी के साथ याने अंताय करण को यदि अगनी के साथ तदाकार करती है उस इस्तिती में भी शरीर में अगनी बढ़ती है और उससे रोगों का नास होता है और आरोग का लाव होता है यदि अगनी कम होती है तो रोग होता है ना अगनी कम होने के कई कारण हो सकते हैं तो ध्यान याने अ वायू में तदाकार होने से आ cód करन होता है और अस्थिता का लाव यह बी एक नए फ्रकार की बात आई है सायथ। गोफ प्रानायाम करते हैं प्रानायाम परंपरार में रस्तावित कि Я कि प्रानाया पुर्वत वायू से तदाकार होते हैं मतलब प्रान पर आयाम पा लेते हैं या वायू के सब प्राण वायू रहती है प्राण वायू ही मन और मेधस के बीच में कि एक सुत्रता के रूप में या सुत्रत होती है ना तो मन का प्रभाव है वो प्राण वायू पर होता है प्राण वायू के कारण से मेधस में तरंग उत्पन होती है और वही जो है भाव और विचार और व्योहार में ग्लेक्ट होती है इस तरीके प्राणायाम की विदी से याने अंत्यकरण को प्राण अंत्यकरण के माध्यम से याना वाईव को लग्षि करके प्राणायाम याने प्राण के आयाम पे नियंत्रन पालेने से भूस्ट अमेश। रहे हैं हुआ जैसे बाबाजी ने लिखा भी है कि जैसे अपान वायू है वह सोचक होती है यहां पर नोश्व हो रही है कि वह इस केुष्ण प्रान वायू की बात भी लान वायू के साथ तदाकार करने से क्या होता है। प्रकास में पदाकार होने से अज्ञान का नास होता है तो परंपरा में कुछ इस प्रकार की मानता हैं जिसको मुझे लगता है कि मैंने अभी अनुमान कुर्व की बात की है तो प्रकास में तदाकार का मतलब है कि ज्यान के साथ तदाकार होना ज्यान को यह वश्टू के ज्यान को समझने के लिए प्रयास करना यह अंता इतरण को जो भी बहुतिक रासायनीक वश्टू है शरीर प्रयोजन को समझने का प्रयास करने से उत्तर संबन तो कि यन नीवतश्थ नितर्व कोरा तो समझ्द समय . इसके आधारी मैंने आपके साम पर ँभी इस चार बातोंको रखा हैं कि मैं बाबाजी से इसके ज्यादा छर्चा नहीं कर पायी हूं और अन्न वांग्मेयों में भी इसका उलेख नहीं मिला है फिर भी मेरे अनुमान में जो आया हो इसके बाद लिखा है कि परहित चिंतन से याने अंताय करण्ट को यह दी परहित चिंतन में लगाते हैं तो उससे उत्सा है वा आलहाद कि अलहाद की व्रति अलहाद का मतलब होता है बुद्धान के लिए जो साहए सिहता पूरवत धैर पूरव750 और अत्व के लिए उसको तो को पी थाक के ते आहे आज का मतलब है उद्दार सर्वसुख कारेप्रवित्ती के रूप में रहता है या अनबूति का जो बोद चिंतन है उसको भी आलहात का मतलब है उत्साय सर्वसुख प्रवित्ती और उत्साय का मतलब हिद का कल्यान का सुब का चिंतन करने से उत्सा है और आलहाद की व्रद्धी होती है फिर है परोपकार से यस होता है यदि हम अंत्य करण को परोपकार में लगाते हैं आगल कि ज sonoda भी वो रहे हैं अंत्रिक साधन जिसको और इसके अलाबा ज़ो हमारे पास तन और मन है और धन मन जब मन बोलते हैं अंत्य करण की बात कर रहे होते हैं अधिकन को परोपकार में लगाते हैं तो उससे जो है यह में उत्य होती है क्यों होती है क्योंकि हम दूसरे के विकास जागणती में जैसा होती उप सम्रृद्धी कोई और इसके अलाबा जो समझ है समझ को भी परोबकार में लगाते हैं जिसा बाबाजी के बाध करोंस सब्सक्राइब दर्फ इस तरीके से इसको प्रोपकार में देर हैं मॉंस्टाइब ःदी समस्याओं को सुझाने में हम तुछ होते हैं या उन slash聊ने के और दो हम कुछ हमो अपने तन्मनध्न मद्धन का नियोजेन करते हैं रुआ करन का नियोजेन जर से house ऑ कि गोरव होता है यदि हम समय के समाधान प्राथ कर लेते हैं तो उसे गोरव होता है व cooking घोड़व का मतलब योने आपको पत्राइब गर्लति और उसकी कि प्रमाण प्रमान प्रस्तुत कर दिया उस रूप में जो होता है पिस सब्सके कल्यान चिंतन से प्रतिवाब का विकास होता है अब्यास चिंतन करने से प्रतिवाब का मतलब है ज्यान विवेख विध्यान रूपी जो प्रतिवाब उसका विकास होता है कि पर गुण गणना अभ्यास से स्वाफ दुर्गुणों का नास होता है कि यह दूसरे के अंदर की गणना का अभ्यास करते हैं यह दूसरे के अंदर की स्वेश्चता को पहचानते हैं उनको पहचान के कि उसमें जितनी भी प्रकार्टी स्वेश्टताएं हैं उसी का नाम पर्गुण गणना का मतलब एक दो तीन चार इस तरी के से नहीं है पर्गुण गणना का मतलब उसके अंदर गुणों को देखते रहते हैं ऐसा अप्यास करने से कि एक स्वेश्ट जाढ़ान है उसका मतलब ही है कि इसे इतल स्वेश्ट के रूप में अपने Rgamitindär अपने से ज्याधा गण्वान वैक्ति के रूप में स्विकार करते हैं सोभविक रूप से हमारे अपने अंदर दुर्वन होते उनका नास हो जाएं फिर इसमें लिखा है पक्षपात बुद्ध यहने जो जिस बुद्धी में पक्षपात होता है हे पक्षपात बूद्धी। है कि पारिकशिति के सद्गों को गठने समसट नहीं जो़ए तो इसलिए बुद्दी का निस्पक्ष होना जरू है कि जाना यहीं जिस निस्पक्ष नहीं है यह देज़ी क्यों होता है तो पक्षपात किसी ना किसी कर laquelle सब्सक्राइब होता है जिसके साथ मोह द्रस्त होते हैं उसको पक्षपात बुद्धी पर पक्षिके सद्गुणों को ग्रहन करने में असमर्थ होती है जो उपर लिखाता है ना परगुण अभ्यास करना तो परगुण गणना के अभ्यास के लिए यह जरूरी है जो गुद्धी है उसको पक्षपात से मुख्त किया रहे हैं तो जो संदाई चेतना हैं उसके पक्ष में उसके पक्ष के आधार पे देखने से सब्सक्राइब करने में असमर्थ होती है क्योंकि क्यों होती है क्योंकि वह जी इर्षाद्रेज घुर्णा उपेच्छा और प्रम से मुख्त नहीं है तो जिदी पक्षपात है फक्षपात कुन बुद्धी है प्रभाव में चित्त में इर्षाद्रेज घुर्णा उपेच्छा और नम जो है वो बना रहता है उससे मुख्ती नहीं है तो इससे मुख्ती कि इस्तिती नहीं पाई जाती है क्योंकि जब हम संबंद और संपर्थ में होते हैं तो मानो संबंद और संपर्थ की निरंतत्ता के साथ है संबंद और संपर्थ विहींद नहीं है उसस्तिती में स्वा और परपक्ष नहीं होता है इसा कि स्वाफुप और मेरे बचल यह इस mo परफ पक्ष इस तरीकेस लिए इसक्ति लिए तो स्वाफ-परपक्ष न्यसलिए उसमें उसमें जागती। Renaissance जागृती में स्रंखला ख्रंधा नियम न्यासिध्ध को होता है तो जागर्ती n वे तो दूसरा डिया उस में सिद्ध होता है तो अगला सूत रहें हैं YouTube को समस्या का कारण नहीं ही अप्रभुद्धता है मतलब होता है जब दूसरी सिप्रिक प्रभुद्धता से होता है जब गुद्धि में ज्यान विवेक विज्यान संपनता होती है दूसरे आत्मों में जब गुद्धि जो है धर्मपून विचार से संबद होती है थिम प्रभुद्धि जो विचार आयाम है उसमें निपनता पांडेतिता होना विजागती है यहीं उपासना की प्रजक्ष औरिमा है तो उपासना के लिए वातावरण का भी महत्व है ना उपासना के लिए वातावरण का महत्व अपरिहार है जैसे सिख्चा संस जो सिख्चा और विवस्ता है उस रूप में मानोकृत वातावरण है यदि सिख्चा मान भी सिख्चा है तो उपासना जो है सहर जो सुलब हो जा प्रदान रूप से मानवकृत वातावरण है लेकिन नेसरविक वातावरण का भी अपनी भूमी का होती है लेकिन उपासना में ज्यादा महत्र वातावरण का है प्रभुदता से परिकून सिख्षा ही व्यक्तित्य के लिए दिशाप्रदाई महिमा है एदि शिख्षा प्रभुदता से संपन्न है ज्यान विज्यान से संब्ध है या परिकून है या मानवी इतापून आज्ञण से परिकून है या मूद्लों से परिकून है कि इतना विकास से परिपून सिख्षा है तो ऐसी जो सिख्षा है उससे व्यक्तित्य के लिए दिशा प्रदाई महिमा है उसके लिए समचित विवस्ता ही व्यक्तित्य के लिए योग सत्ता है तो करें कि प्रभुद्धता से परिपून सिख्षा ही व्यक्तित्य के लिए दिशा प्रदाई महिमा है उसके लिए समुचित विवस्ता ही व्यक्तित्य का संरक्षन संबर्धन करने के लिए योग सत्ता है तो विवस्ता जो है व्यक्तित्य के संरक्षन संबर्धन के लिए सत प्रबुद्धता का सामानमी करण प्रक्रिया गुनात्मक परिवर्तन का प्रत्यक्ष लूक्त होता है वही सिक्षा विवर्सता में भाविदारी कुर्वक अपनी प्रभूद्धता का सामानभी करन लोग होग है एक व्यक्ति जो पासना पुर्श मोग सामान हो जाता है कि इसके बाद दिखा है गुणात्मक परिवर्तन के नजरिया गुणात्मक परिवर्तन के नजरिया ना होने की इस्तिती में या दूसरे हर्फों में कहें कि गुणात्मक परिवर्तन का द्रश्टिकोंड ना होने की इस्तिती में नजरिया और द्रश्टिकोंड एकी चीज़ में इस्थिती में मात्रा के आधारशन करने परें प्रमित माणों तत्पर होता है तो यह इस फुसी आधार की पारा स्थितीective इन सब आधारों को होता है इसके लिए तत्कत रहता है वही वर्ग संजर्सों समर्ण का खारण युद्ध का कारण बनता है क्योंकि मानव को अस्मांता स्विकार नहीं होती है मानवीता की सीमा में व्योहार नियम त्रह का आचरण ही व्यक्तित्थ है ऐसे व्यक्तित्थ के निर्माण में सक्रिय योगदान ही कलतब है यही पुर्शार्थ है यही प्रभुद्धता है यहां एक अन्य द्रिश्टि कॉन से प्रभुद्धता को समझाने का प्रयास गया मानवीता की सीमा में जो व्योहार है जिसको लोग नियम त्रह के रहे हैं यही व्यक्तित्थ है और ऐसे व्यक्तित्थ निर्माण करने में जो सक्रिय योगदान है किसी परिवार का समाज का राश्टा अंतरास्ता वही पुर्शार्थ है यही पुर्शार्थ ही प्रभुद्धता है फिर आगे लिखा है उपासना व्यक्ति की सीमा में उपासना व्यक्ति में यही प्रभुद्धता ही मानव की सीमा में सिच्च्छा व्यवस्ता है व्यक्ति की सीमा में जो करतब बहुदाइत की रूप में उसको पहचानते हैं और इसी को जब मानों परंत्रा में पहचानते तो प्रबुद्धता ही मानों की सीमा में सिच्छा व्यवस्ता है इसके बाद एक पेराग्राफ है साइद इस किताब में नहीं है जो नई वाली किताब है उसमें यह बादा साइद पेराग्राफ नहीं है प्रतिक उपासना भी सत्यता को इंगित कराने का उपाय है तो क्योंकि बाबा जी बीच बीच में जो है परंपरा में जो पासना हैं उनका भी जिट्र कर रहे हैं उसकी भी चर्चा कर रहे हैं और उन प्रतिक उपासना उसे क्या उपलग्दी होती है उसकी भी बात उन्होंने की है साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो प्रतीक उपासना है वो सफल क्यों नहीं हो पाई है ना तो इसमें लिखा है कि प्रतीक उपासना भी सत्ता को इंगित करने का उपाय है सभी प्रती जितने भी प्रतीक हैं। तो सभी प्रतीक सक्तव मैशे के यह समाईत हैं, अस्तु सक्त ही लक्ष होता है। यदि हम प्रतीक को ही लक्ष माल लेते हैं ना साध्य माल लेते हैं जिसको कहते हैं कि प्रतीक प्राप्ति नहीं है ऐसा बावाजी ने का तो करी बार क्या होता है जो प्रतीक उपासनाय होती है उसमें सत्य का लक्ष छूट जाता है प्रतीक को ही प्राप्ति माल लेते हैं उस है प्रतीक जैसे इस्थान है जाती है भासा है कलाहय देफस्ट इस रूप में प्रतीक यह पैचाने गए और इनकी लोगों ने उपासने करी आ प्रतीक को प्राप्ति माल लेने से उपासना सफल नहीं होती है लिखा है कि सत्त और सत्तिता में वेविद्धिता नहीं है प्रतीक की उपासनाओं में वेविद्धिता है तो यहां पर इस परस्ट किया गया है कि प्रतीक उपासना भी सत्तता को इंगित कराने का उपाई है सब्धस्याय सब्सक्राइब को इंगित कराने का उपाएकि क्यों कहा जाना क्योंकि सभी प्रतीक सब्धम्स क्यों कि इसलिए सब्सक्राइब करोंकि उन्हेटा है क्योंकि प्रतीक अनेक है इनके द्वारा इंगित होने वाला सब्ध पूर्ण है तो सभी प्रतीकों से चाहिए वो सब्ध हो भाषा हो इन सब्ध के माध्यम से भी जो इंगित होने वाली अल्टीमेट मुँए जो बात है इसलिए प्रतीक साढनाओं का उपास्नाओं का भी वो सक्ति ही प्रतीक को ही लख्ष समझने वाली बौल्धिक इस्तिती में सांप्रदाय क्ता पून आवेश अभिमान एंकार पाया जाता है जो लोग लक्ष को को ही परतीक मान लेते हैं उसके आधार मेंदाइन बन जाते हैं जैसे हमारे हमारे दरी शर्च व्यास्क्त संप्रदाएे संप्र्दार इनी संप्रदाए Vincent फिर अनेक और भी पूप संप्रदा यह जाएंगे तो कई वयासमा संप्रदा है शेव में भी कई परकार जोस्त करते हैं उसके कारण से प्रतीक को ही लक्ष समझने वाली बहुतिक इस्तितियों में प्रतीक लक्ष वादी उपासना क्रम अपूनता की सीमा तक गौण और आसामाजिक सिद्ध हुई है तो प्रतीक को ही लक्ष मानने वाली ऐसी जो उपासना क्रम है वो अपूनता की सीमा में है तो अपूनता की सीमा तक गौण है और आसामाजिक सिद्ध हुई है क्योंकि मानव का क्योंकि इसमें मानव लक्ष का इस पस्की करने वं प्राप्ति नहीं है इसलिए विशम्ताएं हैं ऐसे प्रतीक इस्थान जाती भासा कलाशित रजना प्रतीमा इस मारख को सब्द के धेष से गणैं है यह सभी प्रतीक सब्द में से के लिए समाहिएं अस्तू सथी लक्ष है तो उपासना के व्यक्तित्रों का प्रत्यक्ष रूप जो है बौद्धित्ता है ना-की शरीप तो जो हम प्रतीक के रूप में सरीर को है ना अपने अंताय करण और अंताय करण को उस सरीर से तलाकार करने का प्रयास करते हैं जबकि बहुत दिप्टा ही मानों के व्यक्तित का प्रतेक्श रूप है ना की सरीर क्योंकि प्रतेक्श व्यक्ति में पाई जाने वाली बहुत दिप्टा का ही आदर या उपेक्शा सम्मान या तृष्कार का मान है तो मानों का जो पहचान है उसकी बहुत दिप्टा सही है यहीं बहुत दिप्टा नहीं है उस स्थिति में उपेक्शा है तृष्कार है बहुत बॉद्देखता ही मूल प्रवितिया संकेत ग्रहन एवं प्रसारण छंता है यही आवस्चता इच्छा विचार आसकती या अनासकती परिमारजन प्रभाव तत्परता एवं बॉद्देखता है फिर आसा भेद से उपासना विथrh से अनमान भेद है यह समय जो उपासना और वी मूर में इनुद्द में आसा का भेद है और वासना समय हो पासना का भेद से अनमान भेद जो यहां पर कहने का मतलब अन्मवा भेद से मतलब यह है कि जो अन्मवा में तो कोई भेद होता नहीं जसा हम लोगों ने मज़द दर्शन के अध्यन में पड़ा है लेकिन जब प्रतीक को प्राप्ति माल लेते हैं तो उसके में प्रतीक के साथ तादात्म होने से भी कुछ कर दो होता है जिसको बाबाजी ने बता कि लिए हैं प्रकार से प्रकार से पताख लगती होती है उन उप्लग्दियों को ऑभा पूप पेड़ करें और नवान से पूंपासना को यही उपासना में वैविद्धता का कारण है और यह वैविद्धता सार्गो भूम आच्रण तो यह जितनी भी प्रकार की उपासना संब्दी वह विद्द आएं हैं यह सारगोमिक आच्रन की सीमा की सीमा में या नियमत्रह की सीमा में जो है इनका विलाय होजाता है कि पीछे यहां तक मैंने अपनी बात करी इस पर कोई प्रस्ण होंगे तो आप प्रस्ण लेकर भेजिएगा तो उसका अगले यह कल हम लोग उन प्रस्णों का उत्ता देंगे आंगे सुनीता जो है इसको प्रस्णू करेंगे कि सारी चल्ठ पास्णा के संद्व में विवेख के अर्थ में की जारे है कि प्रेट की पहचान मानों में हो में से ही अपास्ण सफाई भती है मिसारी चल्चान यहां पर अध्याजाशन में करणा रहे थे संद्वें तो मानव के लिए सहर समर्थ उपासना एक अनिवार ये कारिक्रम है जो अमानवीता से मानवीता, मानवीता से अतिमानवीता की प्रतेश्था इस्थापित प्रत्ति हुआ है तो अपने रचना ही अपने अपने अर्थ को प्रस्तुत कर रही है कि सहर समर्थ उपासना अनिवार है बाबा ने बोला है कि उपासना करने से डेवी देवताबना इसको फासना करने से बाद की गई है इमानसिक सम्रिद्धी और भातिक सम्रिद्धी से स्वर्गीता की उपलब दिये इन दोनों अर्थों में ही सहस्तित विद्धी से पूंकि भातिक सम्रिद्धी के विना भातिक सम्रिद्धी प्रमालिक नहीं होती है तो सहस्तित विद्धी से कर्म और उपासना की जो तो अमानवीता से मानवीता के लिए और मानवीता से अति मानवीता की प्रतिष्था को स्थाफिक करती है तो जैसे हम लोग भी पूर्द चर्चाओं में कहते ही रहे हैं कि मानवीता से कि एक ऊक्राफेसाल तदेव मतंत तो यहिए उपासना का है तोिए है ड्याल पर है क्रीया पूर्नथा की लखी और आजनर पोलता उसकी अंतिО अब इस लखी में किया क्रम रहता है उसकी हां पर चप्चाकी लिए कि सहीट है अनुष्ण-विक्ष्ण-व्रति से परदाब music को यहाँ पर आगे परिदाशिक किया गया है कि मत्यास्त जिवन करती हैusion मत्यास्त क्रिया सक्टा में जम हो तब ही वह संतुलन और पूर्ण फल को प्राप्त करती है। इस से पहले जो भ्यवधान रहता है उसको ईंजचण बिच्णकिन करें यह कहाँ गया है तो मद्यत देव मानाओं के साथ है और सहजिता जो है वो देव मानों के साथ है पहचानने में आता है अनुषण का तातपर ही है प्रतेक्षण में लगातार सहस्तित्व चिंतन विचार क्रम में प्रामानिक्ता का सहच क्रमान प्रस्तुत हो जाता है तो अनुषण का तातपर है प्रतेक्षण में सहस्तित्व का चिंतन तो जो दीव माना रहते है उसके द्रिश्टी के वन सर्ति तो वह सहत्तित्य के चिंतन में निमंग में रहता है उसका विचार और विचार क्रम में प्रामानिक्ता का सहज प्रमान जो है इस विदी से प्रस्तुत हो जाता है इसी से सहजता की उपलब्धी होती है सत्ता में संप्रत्य प्रकृति का ज्यान पूर्ण दर्शन चर्चन नद्यस्त व्यवधान का तिरोभाव है यही ध्रमीच भाव अभाव का तिरोभाव है यही सहज प्रतिष्ठा वा अवस्था है ज्यान की प्रतिष्ठा पाई जाती है अज्यानता की प्रतिष्ठा नहीं है ऐसी हुआरी परांपरा में कहीं गई है वो प्रतिष्ठा माना विकाई से ले करके परिवार समाज राष्ठ रांता राष्ठ तक अभी पहचानने में नहीं आई थी उसको यहां पर वो प्रतिष्ठ कैसे होगी माना विकाई में परिवार में कैसे प्रतिष्ठ होगी समाज में कैसे प्रतिष्ठ होगी राष्ठ मे कि यहां प्रतिष्ठा को परिभाषिक क्याम अध्य दर्शन में उसको आपके सामने रखती हूं तो उसकी पहली परिभाषिक की द्रश्टा-पद-परंपर्णा के रूप में जागरति सहच प्रमान एक तू ये इसकी परिभाशा है सार्भवम व्यवस्था में भाग दारी यही परंप्रा, सहज प्रतिष्था और पद में इस्थिति, सभाव, वगति, गुणों में प्रामानित रहना ये इसकी प्रतिष्था है प्रतिष्ठा की रूप में ये तीन परीभाशाएं हम यहां में मिलती हैं जर्ष्टा पद परम्परा के रूप में जागरिती सहच प्रमान वा साध्भूमिक व्यवक्ता में भागी-दारी यही परम्परा सहच प्रतिष्ठा और पद में इस्थित्षभाव अगटी घुड सब्सक्राइब में प्रक्त प्रक्रती सहज ज्ञान ना होने से और अनुभाव मुलग ज्ञान ना होने से भय और अलोभन वश्ट समस्त ब्रमुलग कार्य वविवहार सोच विचार को बनाये रखता है यहीं सम्पूनित में उसका कारण सब्सक्राइब में अनुभाव मुलग ज्यान ना होने से भय वप्रलूबन समस्त ब्रमुलग कारे विवहार होते हैं और सोच विचार को बनाये रखता है यहीं सम्पूनित में आधर्शन में हम लोगों ने इसको बहुत अच्छे से पढ़ा था काल क्रिया की अवदी है इसी अवदी में आरोपित विचार वा इक्षाई अर्ज सहज एवं नेरापित विचार वा इक्षारी सहर विचार अब यहां पर जो चर्चा है वो काल और क्रिया के संदर में है भ्रांती है क्रिया क्या है तो काल और क्रिया के संदर में तो क्रिया तो भआतेक्रिया नशायन क्रिया और जीवन क्रिया तो भआतेक्रिया जो है वो परिर्याम शीकता-吇रता में रहती है जो सुख्तिंगे द्राप प्रेयास किया है इस लिए उसको बोन फल नहीं नेडा तो जीवन क्रिया के पहचान के साथ ही काल वर्तमानित ही रहता है रचनाओं के संदर में जो हम क्रिया को देखते हैं तो भूत भविश और वर्तमान 얘는 तीनों दिखते हैं लेकिन जीवन में जेज अनभव संपनता रहती है वैसले सारी क्रियान ही धिक सकंदान केवल निरंतरता में रहना ही उसकी वर्तमानता है, निरंतर वर्तते ही रहती है, वो रुपती तो है नहीं, तो इसकी भूत और भविशी का क्या है, तो पूर्णता में ही पूर्णता या उसकी पहचान होती है, तो वर्तमानता में ही भूत और भविशी की पहचान हो गई है, और क्रिया जीवन में जो निरंतरता की पहचान होती है तब जो निरंतर नहीं है उसकी भी पहचान हो जाती है तो बहुती क्रिया में रचनाओं की निरंतरता नहीं रहती है उनकी रचना भी इस प्रकार से होती है वेकिन समग रस्तित में जो हम व्यापक रूप से देखते हैं, तो हर घटना, हर क्रिच प्रिच चलती रखती नहीं है, इस प्रकारत हम इसको और विश्य रूप में भी देख सकते हैं, कि क्रिया का रचना का भी और परिणाम का भाव नहीं रहता है जब हम एक रचना की तंदर में इसको देखते हैं तब ये बात हमको समझने आगी है तो इसी लिए अबदी में आरोपित विचार वा इक्षा ही असरह जिता मतलब ध्रम में जो स्यप्तिस पर रूप रस गंदे क इसके द्वारा जो हम सुप पाने की कोशिश करते हैं वही आरोपन है और इससे जब हम निर्ण हो जाते हैं जीवन क्रिया के इसंदर में तब वह निराला आरोपित विचार वह इक्षा के रूपने सहस्ट्रा के रूपने हम पहचान पाते हैं मानो इकाई नहीं जागरिती के क्रमवी में भी निरारोपन छमता पाई जाती है ध्रमवश आरोपन होता है मतलब मानव जागरत इकाई में ही निरारोपन छमता रहती है और ध्रमवश ही आरोपन होता है आरोपन मतलब जिसको आती व्याप्ति अनाव्याप्ति अभ्याप्ति के रूप में हम लोग देखत था जा करके हम अरोपण से मुक्त होते हैं और रहम से मुखत की है फैसे अधिक कंम समझ न समझना घ्राम 기분 द आप चक्षनतर अन्वापतों को रखा छत में हृख क्रिया में और कृया पूलता के संबन्द में मतब क्रिया में और क्रिया पूलता के संदर में अब इसके बात की प्रस्वती बढ़ हिंगे प्रतेक इकाई में रूप बुन सभाव अधन समाईत है यही उसकी कार्य वत्ता है इसी की गणना परिमान प्रियोजन ज्ञानी प्रकृति के प्रति निर्भ्रमता पूर्ण श्रमता का दियोतक है यही प्रमाने यही सहजता है तो प्रतेक इकाई में रूप बुन सभाव अधन जिस चारों वस्त विक्ताओं की पहचान के साथ ही पूर्ण पहचान होती है यही उसकी कार्य वत्ता है तो जब हर इकाई जो है रूप गुन स्वभाव धर्मे के साथ है और इसी के साथ वो अपनी कारिवत्ता को प्रस्तुत भी करती है इसकी गनना अभ्यापगता उसकी गनना नहीं होती है और व्यापगता है उसकी गनना नहीं होती के प्रती निर्भामता को लाता है यही प्रमान है यही सहज का है और यह प्रेवजन का पहचान सहज्पित्व में हो पाता है उससे कम में इस पहचान होती नहीं हो शंपुन क्रियाय मूलता है रूप करियाय मूलता है रूप और शब्सकियाश्थ भिभाम्तर तो रोब के भेज से और अर्थ क्रियान भिभन पुरक्ता पी संबन है निया मज़या सिव्प प्रसथ cottage रस्तावित यहां मोझता करताट तो पूरक्ता की विणा इकाई में अग्रिम्ता नहीं होती है तो इसको हम कैसे पहचान पाते हैं कि पादार्थावस्था प्राणावस्था की पूरक है प्राणावस्था जीववस्था की पूरक है जीववस्था ज्यानावस्था की पूरक है और ज्यानावस्था की इकाई एकाय में पुर्नता उपयोगता के लिए प्रभकत्त है पुर्णता परियंत पुर्हक्तत पुर्णता-वच्यत ह्ने प्रभकत रहती है मानव इकायosure अगप थी उपासना पुर्भ ध्यान संपल मुपंगर करते मानव इकाई की पुभलता और उप्योगता में प्रवक्त रहती है पूरगताही इकाई महरासं वादिकास के लक्षनों को प्रकट करती है यहीं प्रद्धान उपादेता है तो मानव के अतरिक्त सभी एकाई महरासं इ करके पूरक्ता रुपयोगिता में भागी दारी करके अपनी स्वत्व है उसको प्रमानित करती है इकाई में प्रकट होने वाले शब्दा की गुण ही सापेक्ष शक्तियां हैं गुण विहीं इकाई नहीं है इसलिए मानों में सहज कामना का अभाव नहीं है सहजता ही धर्म है यही सुक्षान्ति संतोष इवं आनंध है यही धर्ना को स्पष्ट करता है जू प्रकट्यक्ष है तो प्रत्ते इकाई में प्रकट होने वाले शब्दाद गुण ही सापेक्ष शक्तियां है शब्दादी ग मलति तो ऐसलिए सफ्षम मध्यस्ति रूपर पहचान हें तो मध्यस्ति गुण जो है वो सापेक्षता से मुड़क रहता है और सब्सक्षाम में अगुण माणव इकाई साभी विभाव को बना करने मुद्न और इन दोनों के में जो उस रच्ना की बने रहने मैं होता है तो माल्वी गुलों से माना इकाय संपन्द है और सं विशं म्ध्यस्त गुल म से इसलिए मानों में सहज कामना का अभाव नहीं है तो विवस्था में भागीदारी पूर्वग जीना संतुलन पूर्वग जीना यही उसकी कामना है सुख जिरंतर सुख पूर्वग जीना और भागीदारी विवस्था में भागीदारी पूर्वग जीना तो मानों में इन कामनाओं का भाव नहीं है सहज नहीं होता है यहीं सुख शांती संतोष एवं आनंद है यहीं जीवन में जो सहजता है जो अन्हों में सहजता की स्वष्टता होती है यहीं जीवन में सुख शांती संतोष और आनंद की रूप में जीवन लक्ष की रूप में सफन होता है और यहीं धार्णा को स्वष्ट करता है जो प्रत्यक्ष्ण है हर इकाई में जीवन इकाई में जो भी कुछ धारन किया हुआ है वो प्रबुद्धिता पुद्धि में उसका बोद और आत्मा में अन्भा पुर्वकी मानवी इता से मानवी इता की पुर्वकी स्था इस्था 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 इ इसका मतलब है कि जो मध्यस्त सकता है या जो सहय अस्तित है उसका लगाता चिंतन में बना लेना अनुक्षन का तात्पर है प्रतेक छण में लगातार सहस्तित चिंतन विचार श्रम में प्रामानिक्ता प्रमान प्रक्तत हो जाना यही सहजा ब्रक्ति है सत्ता में संप्रक्त प्रक्रती की संप्रक्तता का ज्यान ही पून दर्शन है हैं चता मैं संप्रक्त प्रस्रितिकी संप्रक्ष्टता का ज्यान ही चंडशंड मद्यस्त व्योधान का के रुभाव है इसका मतलब है आभवास का ज्यान का भ्रम का दिरुभाव है उसकी समाप्ति हो जाना उसी को कह रहे हैं चांड चांड मद्यस्त व्यवदान का तिरोभाव यही ब्रहमित भाव वाभाव का तिरोभाव है यही सहत प्रतिष्ठा वावस्ता है इसके बाद है सत्ता में संप्रक्त प्रकृति का ज्यान ना होने से और अन्वों मूलग ज्यान ना होने से दो बातों को लिखा है सत्ता में संप्रक्त प्रकृति का ज्यान ना होने से और अन्वों मूलग ज्यान ना होने से दोनों एक ही बात है भय प्रलोभन बस समस्त भ्रह्मुलक कार्य व्योहार सोच विचार को बनायता है यदि सह स्थित्त का अन्भव नहीं है या अन्भव मुलक ज्यान नहीं है उस स्थिति में भय प्रलोभन बस जो है समस्त भ्रह्मुलक कार्य व्योहार वो सोच विचार वो बने रहते हैं और क्योंकि ये बने रहते हैं इसी लिए यही संपूर्ण क्लेश का कारण है। इसके बाद दिया है काल क्रिया की अवधी है इसी अवधी में याने काल क्रिया की अवधी में ही आरोपित विचार वा इच्छा ही आसहर है। निरा रोपित विचार और इच्छा ही सहर है। यहां आरोपित विचार का मतलब क्या होता है। आरुपित विचार का मतलब है भ्रमित विचार आरुपित इक्षा का मतलब भ्रमित इक्षा और भ्रमित इक्षा और भ्रमित विचार के मूल में जो है अति व्याप्ति अव्याप्ति अना व्याप्ति दोस है जिसका मतलब है जो जैसा है उससे उसको कम समझना या अधिक पूरो इस होता है इसलिए जो आरोकित विचार इख्शा वह मानव को सहज हैं योगी ब्रह्म्र छेक्षी होता है है इतु यह Лिख मानव के लिए तो यह हैं कि अरोकित विचार मुठ्व होजाना ही यह रोड़ कि विचारवा इक्षा है और इसमें सहस्ता पाई जाती है तो सक्ता में संप्रक्त जड़ चेतन्य प्रकृति की इस्ति सीलता वा सक्ता सहज पूर्टा के संब्ध में ही आरोप वा निरारोपन क्रिया संपन्ध होना पाये जाता है सक्ता में संप्रक्त जड़ चेतन्य प्रकृति की इस्ति सीलता वा सक्ता सहज पूर्टा के संब्ध में ही तो ये दोनों चीजों के संब्ध में ही भ्रह्म होता है वा भ्रह्म मुक्ति होती तो प्रते की काई में रूप पुन सुभाव धर्म समाहित रहता है यही उसकी कारवत्ता है याने एक प्रकार से इसको कारवत्ता कहा दूसरे तरिक्ते से इसी को आचरण भी कहा है इसी की गणना परिमान प्रियोजन ज्यान की प्रकृति के प्रती निर्भ्रमता पूर्ण चमता का देवतक है। यही प्रमान है यही सहजता है। संकून क्रियाय मूलत है, रूप और सब्ध भेश से द्रश्टब हैं। पूरक्ता के बिना इकाई में अग्रिमता नहीं है। जो भी अग्रिम विकास हो जागरती है, उसमें दूसरी इकाई की पूरक्ता जो है, उसमें सबसे महतुपून भूमिका होती है। पूरक्ता परियंत, जब तक इकाई पूर्ण नहीं हो जाती है, तब तक इकाई पूरक्ता उपयोगता के लिए प्रवर्ट रहती है। पूरक्ता ही इकाई में हिरास वाइ विकास के लक्षण को प्रगत करती है। यही प्रदान उपादेयता भी है। तो यहां पर पूरक्ता की अनिवारिता को बताया है। मतलब इससे एक अर्थ यह भी निकलता है कि बिना पूरक्ता कि किसी भी इकाई में अगरिन विकास और जागरती नहीं किसी लिए अस्थित्व जो है सह है इसका मतलब है कि अस्थित्व में जो है व्यक्ति बादी नहीं है एकल कृइया नहीं है। मतलब क्रिया में जो विकास है, उसमें डूसरे का सहयोग Ella Juliet को आनिवार है। वह न से क्रतगता हमको समझ में आती है। क्योंकि पूरगता निवार है, इसलिए कोई भी मानोग ऐसा नहीं होता है जिसके विकास विकासा जागृती इसी लिए यहां कि रहें कि जो पूर्णता परियान जब तक आच्रन पूर्ण नहीं हो जाता आच्रन पूर्णता के बाद भी आच्रन पूर्ण व्यक्ति जो है वह पूरत परुपयोगी बना रहता है सेज़ पूरी मानो जाती के लिए है तो पूरता ही इकाई में हिरास और विकास की लख़णों को प्रगट करती है यही प्रधान उपादेता भी है इकाई में प्रगट होने वाले सब दादी गुण ही सापेक्ष सक्तियां है गुण विहीं कोई इकाई नहीं है इसलिए इसलिए मानो में साम्म कामना का अभाव नहीं है सहजता ही धर्म है इस तरीषे से हम लोग धर्म को समझने है यही धाना को इस परच़् करता है एक राष्ट्जच्ट है। प्रत्य आपकर्म फ़ल हि मानाओं के सुक्व का फोश्थप को ही वा शोशक्षिद्धूगburst है। यदि भ्रमित क कर्म है तो शोशक्षिद्ध होगा और यदी भ्रममुक्ट कर्म है उस स्थिति में फोशक्षिद्ध होगा। तो प्रतेत कर्म चाय वो बौधिक हो सामाजिक हो या भौतिक हो तीनों इस्थिती में जो भी कर्म है यदि वो भ्रम से मुक्त है और नियम्त्रय से जुड़ा हुआ है तो वो मानों के सुप में पोचक होगा अन्यथा शोशक सिद्ध होगा सत्थ और सत्यता के अनवोक्रम में व्यवधान नहीं है इसलिए अनवोक्रम व्यवस्था सघन है जागरिती की कडियें सघन है इसलिए सहदिता आरोप से मुक्त है आरोप ही नियुना अतिरेक मुल्यांगन है नियुनिया अतिरेक के रूप में मुल्यांगन है उसी को मैं कहरा सकत अति मूल्यां निर मूल्यां और अवु मूल्यां इस तरीके से जो आरोप या निया भ्रहम है या भ्रमित विचार है उसका जो मुल्यांकन है वो तीन तरीके से होता है जिसको हम लोग रहे है अति मुल्यां, अभु मुल्यां निर मुल्यां की रूज में होता है कि फुक् лишь yeah या जिए स्वेम का मुल्यांकन टात्रय की शीमा में होता है कंप लिए ऑफ़तर का मतलब है अमानवीता मानवीता अ्तिमानवीटा-igns की सीमा में ना हो ऐसा कोई मॉन इस प्रफ्वे नहीं है तो मानो इनिमें से किसी ना किसी सीमा में रहता है अतिमानवीता मानवीता और अमानवीता धर्म का व्योग नहीं है क्योंकि यह धारणा है इसलिए सुद्विहीन कोई मानव नहीं है कि इसलिए लिखा है कि धर्म का व्योग नहीं है क्योंकि यह धारणा है इसका प्रत्यक्ष रूप याने धारणा का धर्म का प्रत्यक्ष रूप मानवीता एबं अति मानवीता पुन आचरण है मानवीता पूर्म आचरण में ही मानव सहज है क्योंकि अमानवी यह जो आचरण है जिसको हम लोग खीनता दीलता क्लूंता के रहे हैं उसमें निद्रभै मेतुं आली के रहें इस सब मेंमानों में आसहजता है यह धिक एस्ट्रा त्रह्यमें और सत्य में और मानवी शुहाव में जिसकों धींता वीयता अधालता तैयाक प्रपा करना के रहें। ती मानवी शुफाव। इनमें जो कार-व्योहार है उसकी सहस्ता देखी जाती है। जो सहजता है वही धर्म का भी लख्षन है और सहजता ही सुख है ऐसा हमको इस पस्ट होता है और इसलिए अमानविये ता पूर्ण आच्रण ही असहज है फिर अगला संकोंता के साथ प्रकृती अपने में संकूंता सीवित है यही अवधि है इसलिए पूर्ण में समाई हुई है यही पूर्ण में संपूंता सयज सयष्ट है यही संपूंता का नित्यवर्तमान और ज्ञाना वस्ता के मानव में पूंता सा फ्रसाव है यही जागृती के लिए बादिता है मानव के बुद्धिक छेत्र में पाई जाने वाली जो अनावश्यक कल्पनाओं का निराकरण ही दर्शन चम्ता में गुडात्म परिमार्जन है मानों का जो गृद्धिक छेत्र है जिसको खलपना का चेत्र भी बोलते हैं आसा विचारिक्षा का चेत्र है उसमें जो अनावश्यक कल्पनाओं है जो एक प्रकार से आरोपित कल्पनाओं करें या नहीं buraya नहीं दर्शन चमता में बुणात्मक परिमारजनuciones को तुल जो उपासनाम का यही गुणात्मक संस्कार परिवर्तन सिख्षा एवं जीवन के कार्षम का योगबल है दर्शन चंता का उत्तर्ष ही अनुक्षण विक्षण है तो दर्शन चंता जो है मानों के अंदर उत्कर्ष के रूप में तभी स्थापित होती है जब चंचं मध्यस्ट की और ध्यान है दूसरे अर्थों में का है कि मध्यस्ट वैयोस वैवधान होता है उससे मुक्ति रहती है त्यास्ति प्रिया का चर्मोंद कर सी ही संविश्वं क्रिया पून नियंत्रन है जब अनबोशंपन आत्मा के कारण से जीवन में जो सम और विशम क्रियाएं हैं उन पे पून नियंत्रन का प्राप्त हो जाना ही चर्मोथ कर्ष है मद्यष्ट क्रिया का चर्मुक्त और्ज है यही चंठ चंठ मद्यष्ट व्यवधान से मुख्ती है उसके बाद फिर जिसको उन से फेले तक चंठ व्यवधान बना रहता है तो यहां तक मैं पड़ा हुँ इसके बाद कर दो खरके इंद पर लिखा है संसकार पूर्वक की बौधित व्यवस्ता प्रक्रिया चमता है कि मैं कि यहां इसके आंगे सुनीता को पढ़ना है और इससे आंगे का एक दो पेराग्राफ प्रक्रिया इसके बाद फिर मैं इसको कंटिन्यू करूँ करूँ का नमस्कार आप सभी को संसकार पूर्वक ही बौधिक व्यवस्ता प्रक्रिया शमता के अनिशंगिक है मानों सहज एशना एवं विश्यों की सीमा में प्रिवर्ति वा नेवर्ति पूर्वक व्यस्त होना पाया जाता है जो प्रक्रियक्ष है चुक्कि मानों संसकार आप शंगी एकाई है जिसे संसकार पूर्वक ही बौधिक व्यवस्ता प्रक्रिया शमता के अनिशंगिक मोग उसका संसकार परिमार्जन होता है प्रक्रियक्ष से यहां आशा है कि प्रबुध्यता पूर्वक ही विताश श्रीता की प्रक्रिया है तो प्रबुध्यता पूर्वक ही मानों में संसकार का जो परिमार्जन होता है यहां मानल सह्थारानुशंगी इकाई असलिए है कि जड़ इकाईयों में परिवर्तन होता है लेकिन चटफ़ी इकाईय में परिमार्जन होता है इसलिए वो सहिच्छारी इशनगी अपने दलाप को व्यक्ति करता है तो मानोर सहयज एश्रा एवं विश्यों की सीमा में प्रवित्ती वह नीवरत्ती पूर्वक व्यस्त होना पाया जाता है तो विश्य और एश्राओं की सीमा में प्रवित्ती रहती है और इनसे मुख्त स्थिती में नीवरत्ती पूर्वक वह व्यस्त पाया जाता है कि भूत आत्मा जो हैं वो विश्यों में आसर करें चार विश्य और पांच संवेदनाओं में देव मानव का तादात में पाया जाता है उसकी चल्चा हम पहले ही कर चुके हैं आत्मा मद्यस्क्रिया के अनशांगे गौधिक प्रक्रियावा विवस्था में सत्के संकल्वियां सत्के कल्पना पूनमान सिक्ता की इस्तितिपाई जाती है जो प्रसिद कर्म उपासना जयान कुरुन हैं आत्मा मद्यसक्रिया है, इसलिए आत्मा को मद्यसक्रिया की अनशनगी ही अपनने को वर्थटे करती है बअदिक प्रक्रिया ववज्था में सत्यी अनकर्पना पुनमाक्मॉश्ग का माननों वहतना होती है तो उसमें कर्म आचरन पूर्णता के रूप में पूर्ण होता है उपासना भी पूर्ण हो जाती है लक्ष के लिए उसमें उपासना की है वो लक्ष जो है अनुभव संपनेता और आचरन पूर्णता है और इसी से ज्यान भी पूर्ण हो जाता है कि हमको ज़्यान जो उनभव में पहचाननी में आया था व्यवस्था की रुप में उस व्यवस्था में भाग़ीदारी करनी की वाद जो फलपरेड़ाम देखने को मिलते हैं उस ए Çağs में ज्यान की 있다고 duy krach cookie शाता है बाखी जो विश्यों में जो ग्यान है वो अप्रोक्ष ग्यान के रूप में पिछले अधाय में कल इसकी चर्चा हम लोगों ने की की यही शम्ता देव वा दिव्यमानवीता को प्रकट करती है यही पूर्ण जागरती है यही शम्ता जो कर्म की पूर्णता उपासना की पूर्णता जो है और ज्यान पूर्णता यही शम्ता देव और दिव्यमानवीता के मातें से प्रकट होती है इसी को पूर्ण जागरती है एशना सक्त्य व्यवस्था में मानवी तथा देव मानवी स्वभाव का प्रकट होता है उसी के अनुरूप में मानसिक वातावरन की इस्थिती शीलता है ऐसी शमता ही सामाजिक चेतना ही सजगता एवं सतर्कता से परिपून होना पाया जाता है इसकी चर्चा में कई बार इस अध्याय में कर चुकी हूँ एशना सक्त्य व्यवस्था में मानवी तथा देव मानवी स्वभाव प्रकट होता है उसी के अनुरूप मानसिक वातावरन इस्थित्शील रहता है क्योंकि जब तक देव मानवी तपद नहीं रहता है तब तक इस्थिती में अवस्थिती पाई नहीं जाती है इसलिए इसको इस्थिती शेंता के रिपने यहां पर कहा गया है एसी शम्ता ही सामाजिक चेतना ही सजगता इवं सतरकता से परिपूर्ण होना पाया जाता है। इसकी भी चर्टा हम लोग पूरवाध्याएं में कई बार कर चुके हैं कि सतर्खता जो है वो समाधान पून तर्ख निती है और सजगता जो है वो निर्भंता की पून निर्भंता की स्थीति को सजगता कहा लिया है। और विश्या शक्ति प्रवतिवा प्रक्रिया में अमानवी आचरन होता है जो पाश्विक्ता तथा दानवीता के रूप में द्रिश्टा भी है। इनमें उसी के योगी मानसिक्ता पाई जाती है, यही लुप्त सुप्त कामना का कारण है, यही अजागरे की तथा पून अपून सतर्कता का दियुत्त है, तो जैसा हम पिछले भी सी चर्चा हम बारंबार करते रहे हैं, विश्या शक्ति प्रवतिवा प्रक्रिया में अमानवी आच्रन हमता है, जिसको पशुमानव राच्छस मानव के रूप में हम लोग यहां पर कहते हैं, तो जागरत स्वापन और सुशुक्ति की जो बात हुई, तो जागरती की संदर में ही स्वापन और सुशुक्ति का पता रहती है ON मानव के गौटी में रहता है और लो जागरती को प्रमारीत कर पाता है यहां स्वत्यांस कर पाता है इस संद्र में अभी बाद कही गई है तो उसकी मानशिक्ता हैं जहाहे का प्रधान लक्षण है तो उसकी मानसित्ता है विस्योंzet यात्रा है यही जागरती जिग्याज होने पर ही लुक्त सुप्त कलपनाई परिमर्जित होते हैं तो तीब रिक्षा काला निक्षा और सुप्त मिश्चा के रूप में कहा गया है तो सुप्त रहती है तो श्रे की सूचना पाकर के जिग्यासु बतलब जागरती के लिए जिग्यासु जो माना है वही लुक्त सुप्त उसी मानों में जो कलपनाएं जागरती के लिए उसमें सुप्ष मिक्षा हैं वो तीब रिक्षा के रूप में परिवर्टित होती हैं और वो जागरती के लिए प्रयत्नशील होता है जिसक इस उपासना के परिणाम सरूप जिग्यासु होने पड़ जागरती में जब उसकी कल्पनाई परिमार्गित हो जाती है और कल्पनाई का जो उसको अनुमान जिसी बाबागी ने जब ताधना की थी तो उनको तो परंपरा से केबल सूचना मेली थी अनुमान भी नहीं मिलाता कुछ लक्षणों की तहजान परंपरा में हैं तो लेकिन वाबागी ने जो अनुमान में पूरा का पूरा आ जाता है कि कैसे यह हम से लेकर के एक मानों से लेकर के परिवार समाच राष्ट और अंतर राष्टक अनुभाव का प्रमान जो है अहीं आफ़ें समाच साथों व्यवथा कि रूपने वर्णा तो यह अनुमान लगने से ही विश्यों की जो है समिक्षा हो जाती है कि उसमें सुक्ति निरल्दरता नहीं है ऐसी जब निश्कर्स उसमें निर्मित हो जाता है तब उसमें उदाव से इंता आती है और उसमें बेवय कोदय के लिए प्रयास शुरू होता है और यह प्रयास उपासना पुर्वक जब सफल होता है तो बेवय कोदय हो जाता है श्रेय जिग्यासा कोदय स्वा संस्कार विधिवी तध्यन तथा उसके अनकूल वातवरन में होता है तो यह श्रेय का जिग्यासा कोदय कैसे होता है तो स्वा संसकार पूलगा कई मानों में अभी वो संसकार का उद्यन नहीं हुआ इसलिए विश्या शक्त मानाओ देय मानाओ अर्दिन्य मानाओ की चर्चा यहां पर की गई है वो स्वा संसकार वातवरन और अध्यन के अवसर् पूरी की पूरी चर्चा अध्या जर्षन के बांगवयों में अध्या जर्षन के बांगवयों में तात्रिक रूप में बौधिक रूप में और व्यवहारिक रूप में व्याथ्या की गई है अब जैसे ये वातवरण बनता जाना इस शिक्षा के माध्यम से तो आन्य वाली जो हमारी त्यडिया हैं उनको यह सहज वातवरण उपलब्द होगा और उसमें उनका संसकार में निकुंता कुशलता वा पांडिते ही है अब इसका अध्यान का फ़ल क्या है एक हम फुल फंटक बात कर रहे हैं यहां पर तो दूपर Dddhati से समरिधी वा समन्धां के जो सहय क्रिया कलाब हैं वो गूला रिग सब विधि भीई है तो इससे अर्ध्यांस चिंग से निपुंता कुशल्ता वा पंडित ही है तो पंडिती को कहा जाता है ज्यान-बिवेज्ञान प्रत्यक्ष रूफी पांडित है और पांडित में निपुन्ता कुशल्ता समाई ही रहती है तो इसके संदर में एक वाके मद्य दर्शन में कहा गया है कि निपुन्ता कुशल्ता से जाधा उत्पादन एवं व्यवहार नहीं है तो मानों का समूचा क्रिया कलाप निपुन्त पांडित उसकी उपासना की अंति उपलब्धी है अध्यन एवं वातावरण ही संस्कार परिवर्तन के लिए समर्थ व्यवस्था है जिसका गुनात्मक परिवर्तन ही आत्मबोद के लिए जिग्यासा है अध्यन वातावरण एवं संस्कार उनके तीनों के योगफल को ही समर्थ व्यवस्था के लुपने कहा गया है और इस सुचना के साथ ही बहुत जगों पर इसके वातावरण देन्दित कर दिये गए हैं जहां पर इसके जिग्यासा लुगों के लिए इस अध्यन के सारी कमिया है जिसको समझने में प्योंकि यह बहुत सोख्षम अध्यान है और बहुत ही जिम्मेदारी से और बहुत द्रटा और निष्ठा पूर्वक की संपन होता है तो उस निष्ठा को भी पहचानने में हम लों को कापी समय लगा मुझे तो बहुत समय लगा है और एक जिम्मेदारी है मेरे अंदर के इस दर्शन को प्रस्तुत करते समय तो बहुत सारी कमियों के साथ मैंने इस प्रस्तुत को रखा है और हमारे अन्य भाई बंदु जो इस प्रस्ताव को रख रहे हैं उनसे मेरी कमियों को पूर्ती होने में बहुत साहता मिल रही है तो यह जो शुरू हुआ पुरा अध्यापन कर आते हैं तब भी हमें बहुत सारी अपनी कमियों को पता चलता है और बहुत सारी जो वास्तविक टाइम वह स्पष्ट होती है तो आज इतना ही कहते हुए कि अध्यान वातावर्ण इन संसकारी परवर्तन के लिए जो समर्थ वेवर्ता है जिसका गुणात्मक परिवर्तन ही आत्मबोद के लिए जिग्यासा है जब गुणात्मक परिवर्तन होता है जो कि विश्यों के प्रति उदासनिता के साथ प्रादम होता है वो ही गुणात्मक परिवर्तन के कारण आत्मबोद के जिग्यासा होती है क्योंकि स्वाबोद के इसके बगएर हम आत्मोगोद को नहीं पहचान सकते। इससे स्वाबोध होना पहले जरूरी है। इसके बादी आत्मोगोद के लिए जिग्यासा बंगती है। कि आत्मा ही जीवन में वो फाग है जो मध्यस्त क्रिया सक्थ है और मध्यस्त सक्था का अनभौ पादिकार जिसमें है और यहां पर अनभौ पुर्वक मध्यस्त क्रिया संपन्न क्रिया का पूरा प्रियोजन संपन्न हो जाता है और आश्राल पुर्वक मानव के इस गंतविक आज मैं आपके साथ इतना ही अपनी भागीदारी रखोंगी आगे पाठ्षब जी आपके साथ शेयर करें तो जो लास सेंटेंस सुनीता ने पड़ा उसमें लिखा है अध्यन एवं वातावरण की संस्कार परिवर्थन के लिए समर्थ विवस्ता ने अध्यन और जब वातावरण की बात हो रहे हैं तो अध्यन तो व्यक्ति ही करता है लेकिन उसमें जो वातावरण है वो सहयोगी है इसका गुनातनक परिवर्थन ही आत्म बोध के लिए जिग्यासा है अब आंगे इसको स्पस्ट किया है आत्म बोध ही सत्य जिग्यासा का प्रधान लक्षण है इसलिए अवधारणा ही अनुगमन, अनुशीलन के लिए प्रिविट्टी है आउधारणा का मतलब होता है कि जो वस्तु इस्तिती सकते है इसको मिलाके आउधारणा केरें दूसरा आउधारणा का मतलब है सत्थ बोध सहर यथावत जानने मानने की बोध खिरिया इसको भी आउधारणा केरें और अवधारना की एक तीसरी परिवासा है न्याय पून व्योहार धर्म पून विचार वा सत्य सहज अनभूती ही अवधारना है जैसे बाबा जी ने न्याय पून व्योहार की संपून अवधारना जो है है अंप लोहों के समभव परस्तुत की है इसी तरीके से धर्म पून विचार विचार वहने समधानातमगविचार विचार है वह इं ciekयररेख जो है कि अनुगमन है अनुगमन का मतलब है परंपरा के रूप में अनुकरणिये गती जिसको जब हम लोग जब अध्यनकरम में देखते हैं तो स्थूल से सूप्षम से कारण की रूप में देखते हैं लेकिन यह जो अवधारनाये जिनको हम लोग कह रहे हैं न्यायपूल विवाद धन पूल विचात और सब्द सहज अनभूति के रूप में जो अवधारना ये हैं इनका जो अनुगमन है वो परंपरा के रूप में अनुकरणी ये गती या मानुवी अता पूल परंपरा गती में भागी-दारी करना इस में हम हमारे अंदर स्वय में स्पूर्त संतुनन की भी आवा सकता है उसी को हम लोग एक अर्थ में सैयम भी कहते हैं ना सैयम तो इसलिए अवधारना ही अनुगमन एब अनुसीनन के लिए प्रविट्टी है जो सिस्टता के रूप में प्रत्यक्ष होती है प्रगती के लिए अनिवार है यदि अवधारना विहीन है तो सिस्टती में प्रगती नहीं है जागरती की और प्रगती नहीं है न्यायकुन व्यवहार की और प्रगती नहीं है धनकुन विचार की और प्रगती नहीं है क्योंकि हम लोग अनुभाव की रोशनी में ही याने अवधारना को इस रोला कि फोगों कर सकते हैं और उसमें अनुसीन मों कि प्रविर्ती के साथ रह सकते हैं यहां स्वैम स्प्साइरे सकते हैं जाघ्रती के लिए अवधार्णा और हेaf के लिए आ्शक्ती प्रशिद्ध और हमना नुदारना संपन्न होने की जरूरत करते हैं आफढना संफन्ता का मतलब यह भी होता है कि हमको न्याय धर्म सब्ति Evans कूस्थ हो जाए कि बनाध्र से संबंदित जो भी को कुछ महण व estar ho जाएं तीसरे आर्ट में कहीं कि हम हमको वस्तूगा सब्स्त इस्तिती सब्स्त हो जाए किस पस्त है तब अवधार्ना संपन्स है और ये वह अनुगमन कर सकते यानि इनको प्रमानित करने के लिए यह नियाई धन्कुन विचार की निरंतरता को व्यग्ति परिवार समाध्राज ंतराज में शर्व तो मुक्षी समाधान के रूबन प्रताप्त कर सकते हैं या सत्यपून आच्रन को परिवार से लेकर विश्व परिवार तक विवस्था के रूप में पहचान सकते हैं उसमें भागीदारी कर सकते हैं और उसका आचनन कर सकते हैं यदि अवधारना नहीं है उस इस्तिती में हिरास के लिए आसकती होती है कि दिए आत्मग्ञान याने जीवन का ज्यान जो हैं मानवीता पुनार्षण स्पस नहीं है उस इस्तिती में हम से हमको शरीर मानके या बहुत पदार्तों से ही सुफी होने का प्रयास किया जिसको हम लोग कि रहें कि जिसमें सुख सुभाव नहीं है उससे सुफी होने का प्रयास करते वही आसकती है तो आसकती जो है बहुतिक पदार्तों की होती है आसकती जो है वो आसकती बसी मानों में शरीर के प्रती भी आसकती होती है इंद्रियों के प्रती भी आसकती होती है इस रूप में आसकती को अब लोग देख सकते हैं एक तरीके से सरीर के अर्थ में जीना अपने को शरीर मानके जीना वही आसकती का मूल कारण है यही क्रम से द्रिवित्ती भा प्रिवित्ती है अवधारणा ही सद विवेक है सद विवेक स्वयम में सत्यता की विवेचना है तो अवधारणा ही सत्य विवेक है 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 ना तो जो भी हमारे पास न्यायधर्म सत्य के सम्मंद में जो भी तरक है जो भी सूचना है वो सद विवेक की रूप में है इसी को अम लोग अनभाव की रोशनी में ही सत्य की विवेचना होती है विवेचना का मतलब है जिसमें हम रूप गुण सभाव धर्म का विवेचना करते हैं देश काल देशा का हम विवेचना करते हैं अति मानवी आचरन की विवेचना करते हैं जो इसपस्ठ है बूलता है यही सुब एवं मांगल्य है सुब और मांगल्य को हम लोगों ने कल्वी पड़ा था अनभाव की अवधारना सत्थ बोद के रूप में अवधारना सम्यक बोद ही सत्थ संकल्प है अनभाव की अवधारना यदी हो गई उसी का मतलब है कि सत्थ बोद हो गया है और यदी सत्थ बोद हो गया है याने अवधारना पूरी हो गई तो सत्थ संकल्प है यही याने सत्थ बोद और सत्थ संकल्प ही परावर्तित होकर सुब कर्म को पासना और आचरण के रूप में प्रटेक्स होता है तो आउधारणा जिसको ह begitu करें सब्ट बोध औ-आउधारणा ही सप्ट संकल्प के रूप में जिसको हम करें है संटलब या निश्रै की निदंतता के रूप मैं मैं जब यह तो होता है और जब कर्ण व्योहार और अन्भव में आ जाता है तब इसको हम आच्रण करें आच्रण का मतलब है जब चारों आयाम में वो प्रतेक्ट हो जाता है उपासना का मतलब है जब जिसको हम लोग करें कि क्रिया पूंता का व्योहार है वो उपासना के रूप में इस पास होता है सुपकर्म उपासन तता आचरन की रूप में सत्व और सत्व संकल्पी परावर्तितों की प्रत्यक्ष होता है इसी का परिवर्तित मुल ही याने सुपकर्म उपासन और आचरन का परिवर्तित परिवर्तित मुल ही धीरता वीरता उदारता दया त्रपा और करना के रूप में प्रतेक्ष होता है कि सत्य में ही समयक बोध होता है सत्य का मतलब है सत्य का मतलब है सहस्तितों सहस्तित्य में ही समयक बोध होता है तो जो असत्य है यानि जो जैसा नहीं है उसके बारे में भ्रमित कल्पना होती है भ्रमित कल्पना में भास बना रहता है भावजी ने अन्मदर्षन में लिठा है कि अमानों में भी सत्य ठास्ता है इस तरीके से लिखावा या फिर आंगे है तीनता क्रूंता युक्त कर्म असुग होता है तो दीनता हींता क्रूंता से जो भी हम काईक वाचिक मानसिक कर्म करते हैं उस अशुग है का इस्तूसी है कि यहाँ पर प्रभी जो प्रिविक्ति के रूप में जब अंकूरिद होता है उसका मतलब है उपलब्दी एवं प्रयोजन सिद्धी हेतु प्रयोगत बहुतिक संबेख के रूप में होता है याने परावर्तन होने से पहले जीवन में होने वाली आसा विचारिक्षा एवं संकल्पों की इस्तिती एवं मानवी इतापूं मानसिक्ता के रूप में प्रिव यह किन रूप यह मतलब होता है आजिसकू निर्विक्ति क्या रहे है निर्विक्ति मोईता ऑंभाव में होती है अन्यवाव पूर्वक जू है बूर्दो से एकाभिक्ति किति प्रद्धी सरद्से इवन का जो परावर्तन है जो व्योहार उकारे में होता है उस सम्में भ्रह्म भय व बंधन से मुक्ति हो जाती है कैसे हो जाती तो स्वार्व मुल्लिह के द्वारा है ना इसलिए असत्य अभिमान तथा दर्प से मुक्त सत्य सरलता सहजिता और स्वाजनता से युक्त कर्म भाग उपासना स्रेकारक है जो असत्य अभिमान तर्प से मुक्त है और जो सत्य सरलता सहजिता और स्वाजनता से युक्त है ऐसे कर्म और जो उपासना है वो स्रेकारक है सत्य कामना की निरंतर्ता से लक्ष की अवधारना होती है ज्यान में ही तो लक्ष क्या है तो लक्ष समाधान समर्टी अवैस हैसित ज्यान में ही उत्पादन व्यवहार विचार एवं अनभूती प्रतेक्ष है और उत्पादन व्यवहार विचार और अनभूती में ही समाधान समर्टी अवैस हैस्तु का अनभव है ज्यान विवेक सम्मत विज्यान ही है जो पूर्ण है यदि विज्यान जो है वो ज्यान और विवेक सम्मत नहीं है तो विज्ञान जो है वो अपूर्ण है या समस्याकारी है सत्य और सत्यता में द्रणता ही स्रे मैं जीवन है तो सत्य का मतलब है सहस्ति तो सत्यता का मतलब है रूपून सुभाव धर्म में द्रणता ही स्रे मैं जीवन है सत्यान भूती ही सबका अभीष्ठ है पिर अगला बिंदु है, शरीर से संपन्न होने वाले समस्त क्रियाओं का संचालन, मन ही मेधस के द्वारा करता है, तो सरीर के द्वारा जो भी हम उत्पादन व्योहार विचारादी जो भी करते हैं, कि मेधस से सबी नाडिय नियंतृतवर है सब्सक्राइब है कि दिगाया किससे मूरनुरूप जो है। तो मुल्रूप से जो सब्दिकी उत्पत्ति है वो मन से होती है फिर मेदस से होते हुए हो तम वही तंत्र से होती हुई गल ग्रंटी में आके धनी को पन्य करती है जो हमारे मुख से अभिवयक होता है जिसको हम लोग सब्ध कि रहे हैं उसका जो मूल-श्रोत है मन ही है तो मेधस पर मन मेधस के उपर मन क्या करता है तो आश्वादन पूंख स्वागत आउत तरगों का प्रशारन करता है। बंचालन करता है। नियंत्रन करता है। उसके मूल में सब्द Sabbath ही है तो मन मन नियदस के buscar जान करता है। मेधस पर मन आस्याधबन और स्वागत्पूर्ण भावतरगों का प्रशारन किया दिए आदोर्षिसरSON करता है। सब्द का मूल रूप जो है मन ही है जाँगे लिखायां कि जाग्रिती कि और गती है overlap मिन्ट्र तेहJusthe Grund ईसे सब्द जो इसको नियंतर करते हैं उंको ही हम मंत कह रहे कि जिसको हम कहें कि जो सब्ध सम्ध या अर्थ सम्ध जो सब्ध हैं उनको हम मंत्र के रूप में बाबाजी ने परिवासित किया है तो जागरिती की और गति हे तुँ नियंत्रणात्मक सब्द ही मंत्र हैं बहुत बढ़ी है मंत्र की परिवासा यहां पर भी है हम लोग परंपरा में मंत्र को बहुत इस पश्टता से समझ नहीं पाए तो लक्ष प्राप्ति योग त्रम प्रक्रिया ही नियंत्रण है तो सब्द में जो भाव है या मूल है वही उसका अर्थ है क्योंकि सब्द का अर्थ अस्तित्यु में वस्तु है अस्तित्यु में वस्तु क्या है तो अस्तित्यु में वस्तु भाव के रूप में या मूली के रूप में उसी रूप में सब्द की अर्थ वत्ता है तो सार्थक सब्दों की का जो अर्थ है यानि जो उसकी अर्थ वत्ता है तो जागरती की और गती है क्योंकि सब्द और साहित का जो प्रियोजन है वो न्याय धर्म सत्य को प्रमानित करना ही होता है इसी दिए सब्द की यात्रा है तो सब्द की यात्रा में अर्थ सात में चलता है और जो अर्थ है और याने सब्दों की भूमिका को पैचान सकती दूसरे संदों है शुरुति सम्मत जो भूमिकाएं हैं उनको पैचान सकते हैं इसको हम जागरती के अर्थ में गती में उसका अनुभव कर सकते हैं उसको पैचान सकते हैं फिर आंगे है भाव में ञों मिन होप पूर्न जो अनिवारता है उसका महत है जो भव में यूपीयोग पूर प्लयग्ता के रूप में जैसे हम जो भी मूह दो न इसका माद है तो दीड़ता की उपयोग पूर्ण पूर्ण अनिवारता यही उसका मार्क तर भी में तुप हुपको इस तरीके से वीज़ता है यहीं प्रदाइई की रूप मैं वीज़ता का को पर उप्योग करने हैं और यून अनिवारिता निस्चित दिसा है वही उसकी द्रणता है यदि वो निस्चित दिसा में नहीं है उसमें आप नहीं है ड्रख़ का अख़ती हैं उप्योंमे थूद्स फूर्ण चीछ व्याकक यिन्नम होता है हैu पूरवक्त आर्य का अर्त मैं यही समयक संप्बाइब समयक संपल्प में जो पूनकी अन्भव में फिर आंगे है जो क्रम से मन व्रती चित गुद्धी आत्मा में पाई जाने वाली सु संस्कृत मौलिक प्रियाएं है भाव का तात्पर होने से है फिर आगे लिखा है कि क्रिया सक्ति इसको अम लोग कासा कहते हैं इक्षा सक्ति यहने अकूति ज्यान सक्ति यहने मेधा इसकी काफी विस्तार से बाद जो है अध्याई एक में आई यह प्रश्टेक्शें नामगव बुद्धिया रसससर्ड़ आइ और इसके बारे में लिखा है कि क्रिया सक्ति इनके होद्य से जैसे प्रिया सक्टी के उदय से मनोबल इच्छा सक्टी के उदय से गुद्धिवल और ज्यान सक्टी के उदय से यह ज्यान सक्टी से आत्मबल प्रमानिफ होता है फिर है इच्छा सक्ती च्टी त्रैर जाग्रन जिसको में सक्टी इच्छा सक्ती और प्रेम प्रमानित नहीं होता है त्याक का मतलब भ्रम मुक्ति है यहां जाजरन प्रमाइध होने के अर्ट में अनिवार है शरीर मैं जीवन के लिए मनुशेतर प्राणियों की तथा मनों मैं बुद्धी मैं और आत्म मैं जीवन के लिए मानों की स्रिष्टी है दो प्रकार की स्रिष्टी है एक प्रकार की स्रिष्टी है जिसको शरीर मैं जीवन के रहे हैं जीववश्ता की जो श्रिष्टी हुई है उसका मूल प्रयोजन है वो शरीर में जीवन को प्रमानित करता है याने सरीर जीवन को संचालिष करने के अगर्प में प्रमानित होता है फिर लिखा है कि जो मनों में बुद्धि में और आत्म में जीवन है उसके लिए मानव स्रिष्टी है और इसलिए शरीर में जीवन यान त्याग में जो मानों के स्रगटन का प्रियोजन जो है वो इसके बाद है भ्रम्मुक्ति याने त्याग और प्रेम्माई जीवन के बिना श्वा पर कल्यान नहीं होता है देव मैं जीवन को बताया था कि दियाक्रपा करोना के स्वयूस्त अभिव्यक्ति संप्रेश्ना प्रकाशन के रूप में प्रेव मैं जीवन होता है। और भ्रह्मुक्ति के रूप में जो त्याग है उसको भ्रह्मुक्ति के रूप में हम लोग पेचानते हैं। तो ध्रम्मुक्ति और ब्रेम्माई जीवन के दिना स्वा और पर याने अपना स्वयम का उपर याने पूरी मानोजाती का कल्यान नहीं होता है मानोजाती सहे जो तुर्टिती है कल्यान का ताप्पर जागृती सहे निरंतरता से है तो स्वा उपर का कल्यान का मतलब है स्वा का जागरती सहर निरंदरता और पर की जागरती सहर निरंदरता स्वा पर कल्यान कारी कर्म उपासना ज्यान के बिना सांती पूर्ण नहीं होती है जब तक हम स्वा और परकल्यानकारी कर्म, कुपासना और ज्ञान ये तिनों को हम पाने ही लेते हैं, तक तक सांती पून नहीं होती है, फिर आंगे लिखा है, विराग मैं जीवन में अभाव का अभाव हो जाता है, विराग मैं जीवन या जिसको विराग मैं जीवन का मतलब है सम्रद्धी सहथ प्रमाण के साथ जीना है, तो सम्रद्धी सहथ प्रमाण संपन्य जो जीवन है उसमें अभाव का अभाव हो जाता है, और दूसरा असंग्राव के साथ जीना है, इसको भी विराग मैं जीवन करे इससे अभाव का अभाव हो जाता है फिर लिखा है विराग ही आत्मलक्ष कारक है फिर अगला सुत्र है आत्मलक्ष के प्रभाव से आत्मबोध होता है यदि आत्मलक्ष है तबी आत्मबोध होता है आत्मबोध का मतलब है अन्मबोध प्रमानित होना ही आत्मबोध है यदि हम लोग हमारे जीवन में विराग नहीं आया विराग का मतलब है कि हम बहुतिक्ता के लिए जी रहे हैं या जीवन में के आत्म लक्ष नहीं बनेगा ज्यादा ध्यान व्योसाई क्रिया में रहेगा या दूसरे अर्थों में कहें कि देश मिर्मित जो भी व्योसाई है उसी में जीवन लगा रहेगा यानि आसक्ती में रहेगा तो आत्मलक्ष नहीं बनेगा आत्मलक्ष के लिए जरूरी है कि जो पुर्वानुक्रम है उस दिशा में गती होना तो पुर्वानुक्रम में तभी हो सकता है जब परानुक्रम से मुक्ती हो जाए यदि परानुक्रम से मुक्ती नहीं हुई उसमें आसक्ती बनी हुई है तो आत्मलक्ष नहीं होगा तो फि इसलिए आत्म लक्ष के निर्धारन के लिए विराग में जीवन की आवसक्ता है याने अभाव का अभाव हो जाना अन्य था विश्यों की आसक्ति में जीवन क्रिया कलाब पसा रहेगा आत्म बोद को यहां पर इस पर्सक्ति किया है कि अन्य वह प्रमानित होना ही आत्म बोद है अब इसके बाद अगला सुद्व ऐसा लिखा है आत्म बोद से अथम दीपन है यदि आत्म बोध होता है तो आत्म दीपन है आत्म दीपन का मतलब है आत्मा नमों की गुद्धी मतलब जब आत्मा की तरफ अभी मों की गुद्धी हो जाती है उसको आत्म दीपन करें याने आत्मा के संकेत ग्रहन करने योग छमता संपन्न गुद्धी यहनि अभी गुद्धी क्या हो गई है जो आत्मा के संकेत को ग्रहान करने की चमता से संपन्होगे यानिए आत्म दीपन पुम्धों करने से ईख में दीपन को मैं ऐसे कि प सक्ष कर दे रहा हूं आत्मान्नुत की बुद्धी याने आत्मा की वो अभी मुख बुद्धी दूसरे अर्थों में कि जो आत्मा के जो संकेत हैं आत्मा से क्या संकेत आ रहा है तो पहला आ रहा है सहस्तित का संकेत है जिसको अम लोग अनभाव के रहे हैं अनभाव का संकेत आ रहा है तो सहस्तित को बुद्धी जो है स्विका करती है क्योंकि बुद्धी जो है सम प्रभाव है तो मध्यस्त के प्रभाव को यह नहीं मध्यस्त के संकेत को स्विकार करके बुद्धी जो है वो मध्यस्त के से संपन हो जाती इसलिए फिर बुद्धी जो है मध्यस्त सम हो जाती इसको कह रहे हैं आत्म दीपन और इस तरीके से बुद्धी एंकार से मुक्त होकर आत्मा के अस्तित को स्विकार कर लेती है जब तक बुद्धी आत्मा के अस्तित को स्विकार करती नहीं है तब तक बुद्धी स्वयम को मैं माने रहती है अपने होने के अस्तित को बुद्धी मैं स्विकार है रहती इसको हम लोग एंकार करें तो जैसे ही आत्म दीपन होता है तो आत्म दीपन से जो है बुद्धी ए छेहन करने के योग छंपता संपन हो जाती को जैसे पूद्धी जंपताों हो जातीश है तो बुद्धी में धी हती क्रिया है जो हैं जागरित होती क्रेद को प्रवर्थल क्रिया के रूप में इसको पहचान सकती Map This यहां ची लिखे आत्म दीपन से आत्म विश्वास होता है। जब ती आत्मा के संकेद को घ्रन करने लगती है अना यानि अत्मा यानि अस्थित्र को सिकन wife आत्मा भोलत जो आत्मा के लिए अभी ही जह ऐसा और है रहें जो में है याने जो अपना होना है वना अपनी स्थिती में प्रतिश्थित हो जाता है सब्सक्राइब कि आपमेश्वास हैं गोगाई तो कि दिश्याम को मैं माने रहती है याने जीवन और वने का भाव है कि होने के रूप में गुल्दि अपने को मैं माने रहती है लिखाए कि अज्ञान का च्छाय होने से आत्म प्रतिष्ठा होती है तो जैसी वुद्धि में एहंकर समात हो गया समाफ हो गया यह कि AI कैसे समाफ हो कि कुए मत तो बहुंत भी में अपनी के अ कुए अग्नान भ्रहम और भ्हां सी में हो जाता है यह अपने कहें कि अग्यान अग्यान का चाय हो गया बुद्धी में तो चिट में भ्रहम मुख्टि बाइसे तो अग्यान का चंद होने से आत्मप्रतिष्ठा होती आत्ma प्रतिष्ठा का मतलब है आत्मा के संकेता अनुसा बुद्धी इस वृत्त मन का जो क्रिया खलाब होता है उसी को कह रहे हैं आत्मा की प्रतिष्ठा हो गई याने आप जीवन में आत्मा की प्रतिष्ठा हो गई उससे पहले जीवन में बुद्धी की एहंकार के रूप में प्रतिष्ठा थी तो बुद्धी एहंकार के रूप में जो प्रतिष्ठा थी इससे मुक्त होकर आतम प्रतिष्चत हो गई और यह क्लम से मन के तक आत्मा की प्रतिष्था हो जाते हैं तो आत्मा की प्रतिष्था को भी यदि हम जागरती में देखेंगे तो वो अखन समात सारभूम विवस्था के रूप में होगी है इसी को हम करें है आत्मा की प्रतिष्ठा जीवन में है और आत्मा की प्रतिष्ठा की परावतित हैंकार समात्त हो गया ध्रम समात्त हो गया भै समात्त हो गया sufus ratio उस रूप में अपणी निरंतरता को पैचान लेती है उसे हमनेन स्मेस हो गयाजので भॉष्व से रोट में थी अज्ञान और भॉष्व से वोड़ आप क्योंने से और प्रतिष्था का मतलब है कि रीफ्था वेजितनि जुद्वाइ शीव सबींग वरो 1 निसीना अग्ज्यान का इन ऐसा होिए अन्हें प्रतिष्था का मतलब है आत्मा की प्रतिष्ठा हो गई याने आप जीवन में आत्मा की प्रतिष्ठा हो गई उससे पहले जीवन में बुद्धी की एहंकार के रूप में प्रतिष्ठा थी तो बुद्धी एहंकार के रूप में जो प्रतिष्ठा थी उससे मुक्त होकर आत्मा प्रतिष्ठित हो गई आत्मा के संकेत अनुसार बुद्धी के संकेत अनुसार चित और चित के संकेत अनुसार बुद्धी के संकेत अनुसार मन और यह क्रम से मन के संकेत अनुसार व्योहार कार वहां तक आत्मा की प्रतिष्ठा हो जाती तो आत्मा की प्रतिष्ठा को ही यदि हम जागरती में दुखेंगे तो वह अखनस्माल्स विवस्ता के रूप नहीं होगी जना इसी के हैं आत्मा की प्रतिष्ठा जीवन में है और आत्मा की प्रतिष्ठा परावर्तित रूप है। खेल आंगे लिखा है आत्म प्रतिष्ठा होने से यानने आत्मा के संकेत के अनुसार जो है जीबन क्रिया कलाव होने से पर वेराग्य होता है पर वेराग्य का मतलब तो दो इस्तिति हैं पूली है एक है वेराग और दूसरा है पर वेराग और एक विराग सब्द भी आया है ना तो इन तीनों के अर्थ को इस पस्थ हमको अपने में रखना चाहिए तो यहां पर दिखाए कि आत्मों प्रतिष्ठा होने प्रतिष्ठा को मैंने बताया है एक बार में फिर से बता दे रहा हूँ है अत्म के संकेत अनुसार बुर्द्धी चित्वेट्टी वो मन की क्रिया कला आत्मा के संकेत अनुसार जब जीवन में जागरती आ जाती है उसी से परवेराग होता है परवेराग का मतला वे एशना त्रय से मुक्ति हो जाती है फिर आंगे लिखा है कि एशना त्रय याने परवेराग होने से एशना त्रय मुक्ति होने से क्या होता है तो सामराज सिद्धी होती है तो सा प्रवाण प्रकाशन है तो परवेराग्य से क्या होगा तो परवेराग्य से सार्भुमिक्ता में विचार एवं अनभव तो विचार और अनभव में जो मध्यस्क है उसका प्रभाव निरंतर बना रहेगा उसको कह रहे हैं सामराज सिद्धी और वही फिर प्रमानित होगा उसका प्रमान का प्रकाशन होगा जिसको सामराज सिद्धी कह रहे है जिसको हम कह रहे हैं कि जो दिव मानव है वो परवेराग्य सिद्धी में रहता है परवेराग्य सिद्धी में रहने के कारण उसमें सामर सामराज किसका है मूल रहे मूल रूप से जो सामराज है वो आत्मा का ही है आत्म प्रतिष्ठा के रूप में सामराज है तो जो सामराज सिद्धी की बात आ रही है तो जब आत्मा के रूप में आत्म प्रतिष्ठा होती है याने पूर्वानु करम के अनुसार वीवन क्लिया क विचार होता है विचार की सव च다 क़ोंता एंगोंता है और निरंता का रगन नर निरंतर के अर्थ में मध्यस्त के प्रभाव में प्रृबाव में और व्याउहारणाय सु उनके प्रमान का प्रकासन होता है उसको समराज सिद्धी के रहे सामराज सिद्धी से परम एस्वर्य है और पूनत्रप्ती है सामराज सिद्धी से परम एस्वर्य और पूनत्रप्ती है परम एस्वर्य को बाबाजी ने ऐसा लिखा है परम एस्वर्य के रूप में क्या है तो परम सक्त रूप तो सेहस्तित में द्रश्टापद प्रतिष्ठा का बना रहना याने यह जो द्रश्टापद है वो क्रम सहे आत्मा बुद्धि चित्व बुद्धि मन में बना रहना मानों में बना रहना मानों जो है विवहार कार के द्रश्टा के रूप में है यह ना इस तरीके से जो द्रश्टापद का बना रहना इसी को कह रहे है परम एस्वर्य और फिर लिखा है एवं पून त्रिप्ति है पून त्रिप्ति का मतलब है जागरती पून सहच प्रमान यह ना जागरती सहच मत यहां जागरती पूनता ही पून त्रक्ति है फिर उससे ज्यादा कोई त्रक्ति के लिए कोई वस्तु नहीं है इसलिए लिखा है कि सामराज शित्ति से परम एस्वर यह एवं पून त्रक्ति होती है फिर आगे लिखा है कि एस्वर यह प्राप्ति से क्या होगा एस्वर यह सहजा वृत्ति है जो अभी हम लोग पहले भी सहजा वृत्ति के संबंद में पढ़ रहे थे इसी अतिहाई में तो सहजा वृत्ति का मतलब है सप्ता में अनवाव की निरंतरता का बना रहना सहजावर्ति का मतलब है जागरती सहज वित्ती का प्रमान बना रहना याने विचार व्योहार उक्तार में सहजता का बना रहना तो विचार की सहजता समाधान के साथ है और व्योहार की सहजता नियाई के साथ है और जो इसको हम लोग उत्पादन की जो सहजता है उपादन की सहस्ता नियम के प्राकृतिक नियमों के साथ है इस तरीके से यहने सहजावर्ति को पैचानते हैं तो एस्वर यह प्राप्ति से सहजावर्ति है सहजावर्ति से भ्रह्मुक्ति का अनवाव है यहने किसी भी प्रकार का भ्रह्म जो है वो सेश नहीं बचा वो सिस् मुक्ति का अनवाव ही मानव का चरम पुरसार्थ है तो पूरी मानव जाती है ने स्रिष्टी में जो मानव का प्रगटन हुआ है तो मून रूप से भ्रम मुक्ति के अनवाव के लिए हुआ है इसी लिए मानव के सभी प्रकार के पुरसार्थों में जो चरम पुरसार्थ है यही पून जागरती एंवं द्रस्टापत प्रतिष्ठा है तो द्रस्टापत प्रतिष्ठा का मतलब है जागरती से परंपरा है जब द्रस्टापत है और द्रस्टापत प्रतिष्ठा है दो बातें तो द्रस्टापत का मतलब है जब धीवन जो है और जब यह प्रतिष्टित होता द्रश्टापद तो जागरिती से परंपरा के रूप में होता है इसको हम लोग अखन समाज सार्फों विवस्था कहते हैं नित्य सुभ हो सर्व सुभ हो इसके साथ हमारा अध्याय पूरा हुआ इसके बाद कुछ प्रस्न हैं उनके थोड़ी सी बात करेंगे मुझे लगता है कि मैंने वो सुनीता ने भरसक प्रयास किया है कि हम लोग जो भी कुछ समझे हैं और बाबाजी की परिभासाओं का अनुसरन करने से अर्थ किस तरीके से प्रकासित होता है यह अध्यन अने किया है आप सक लोग के साथ में उसमें यह बात सब्सक्र हुई कि हमको एक-एक सब्दों को परिभासा के साथ देखने से पूरे सुट्र का जो अर्थ है या जो उसकी अर्थ वरता है या उसका प्रयोजन है वो उस पर सब्सक्र होता है जैसा मैंने अभी इसमें ये कहा गया आत्मबॉध से आत्मविश्वास होता है। आत्मत्रतिस्था होने से परवेराग होता है परवेराग से सामराज सिद्धी है सामराज सिद्धी से परम एश्वारे वम पून प्रति है एश्वारे प्राप्ति से सहजागृति है और सहजागृति से घ्रम मुक्ति का अनबव है घ्रम मुक्ति का अनबव ही मानों के लिए चरम पुर्शार्थ है यही पून जागरती और द्रश्टा पक्तिस्था है तो इसमें जितने भी सब्द आये हैं कई बार ऐसा लगता है कि केबल सब्द लिग दिये करते हैं लेकिन जब परिवासाओं के साथ में इसमें इसमें जो क्रम नहीं है यह ना इसमें एक भी सब्द निरणधक नहीं है यह एक प्रकार से मानों के पूर्ण जागरती को अभिवेक्ट करने वाली भासा है और इसी लिए मुझे बार-बार यह लगता रहा है कि हमको भासा की मर्यादा का पालन करना चाहिए यदि भासा की मर्यादा का पालन करते हैं तो प्रकाशित हो जाएगी इस पस्थ हो जाएंगी और हमारी अभिव्यक्षी जो सब्ध है और अर्थ और परिभासाओं के सहित अभिवैक्ष्ट होने लगेंगे सब्द से अर्थ से परिभासाएं परिभासा से अवधारणाएं आउधारणा से दर्शन सारी अवधारणाओं को देखने पर हमको दर्शन की पस्टता होती है दर्शन से अनभूति तो इस लिए इस क्रम को हमको इत्मुरण में रखना चाहिए अभी कोई प्रस्ट चे उत्तर है सुनीता थोड़ी सी बात करना चाहती है अच्छे एक प्रस्टता ब्रह्मित अवस्ता में बुद्धी चुंक रहती है ऐस चाहिए अवस्ता में शरीर ग्रह इस्तिति में सुत्म क्रियाओं का बुद्धी संकेत कैसे मिलता है तो जब ध्रमित अवस्ता रहती है उसमें बुद्धी स्वयम को महम आने रहती है ना तो जो अपने होने के भाव के कारण से ही जीवन की बाती क्रिया कलाब्ज वो संचा कि यहां पर एहनकार को यदि एहनकार की इस पस्टता है तो यह प्रस्न जो है इसका उत्तर भी इस पस्ट होता है और को प्रस्न पूराकेश भाई ने कुछ दो तीन बातें पूछी आज़ी आज़िए प्रस्न अज़ी आजए और कि असार टी झायर को युवा जो किन जब एड्स नवभ्स वरा है जबख्स भाई कर दो आज़ी आज़ी आचप विया को यहा रिएशन पूरा कि ग्स फसक्वर कि दास्ट वद्साए कि अ बिदे यह से चीक रदेखिज हूँने खाइब अदेजिम एफ इड़ीज हूँनी जए। झोलेजी टाइब अदेज में हूँने रड़ी। तो एक प्रस्ण तो है राकिर भाई ने जो भेजा है असी मावकास और ब्रह्मान्ड में क्या अंतर है ऐसा है हाला कि यहां पर जो सब्द आया है वो लिखा है असी मावकास और फिर इसके बाद लिखाए एक ब्रह्मान्ड में विच्रण करने वाले और फिर लिखा है एक भूमी के वातावरंड में विच्रण करने वादे हैं तो जब जिसको भू स्थली करें तो जब हम एक भूमी की बात करते हैं तो इस प्रत्वी और इस प्रत्वी के वातावरंड में विच्रण करने वादों की बात करते हैं भूत आत्माएं हैं इसी लिए भूमि के वाता व beliefs कर नहीं जाओland कि इसको कि रहा है यह मैं ब्रह्मां की में इस पस्ट हो रहा है या जो अर्क का भास हो रहा है वो इस तरीके से एक ब्रह्मान का मतनल एक सोलग सिस्टम है एक सोलग सिस्टम याने एक जो सोलग सिस्टम है उसके बीच में जो भी रिक्षिस्थली है जिसको अंतरिक शिस्थली बो रहे हैं न उस अंतरिक शिस्थली यान का मतलब एक गैलेक्सिए है और मुझे ऐसा लगता है कि यहां पर साइद एक गैलेक्सि उसका नहीं है एक ब्रह मांड का मतलग सोलर सिस्टम से है और जो असीम अवकास का मतलब है जहां अनन्व जो अकास जंगाए हैं यह उसको असीम असी मावकास का मतलब है जिसको व्यापक वस्तु करें तो असी मावकास में विचरने वाले कि इस अर्थ में मुझे यह इस पस्ट हुआ है दूसरा प्रस्ट है कि उत्तस्त और आत्मस उपासना में क्या अंतर है इस अर्थ में जा है तो आत्मस इस आर से अर्थ में मुझे आत्यां अंतर है कि शुरू पिया कि शुरू नहीं हुआ हुआ है कि तोड़ा सा कोजना पड़ रहा है कहां है इसलिए तो बस्तों समय ले रहा हुआ है कि यहां पर आया है कि उपासना पूटा सुरूपस्त और आत्मस्त वेद से हैं तो कुटा स्तावना का अर्थ बिल्कुल इस पर स्टेश में पून अनभाव के लिए प्रत्रिया है वो पूटा सावना है क्यां कि कूट का मतलब होता है जो छिपा हुआ है जो अभेट्द दे रहे हैं व्यापक वस्ती को ही जो समल देख करें तो कूर भी का मतलब कर चीपा हुआ है अव्यक्त है यना हम लोग जिसको व्यापक वस्तू कह रहे हैं तो व्यापक वस्तू में अनभव के लिए जो अपशना है उसका नाम कूटस उपास , कि रूपसठा गोए जैसा कि इसम मैं रूप नहीं होती है जब कोई और सभाना प्रिया विएस रोप है तो हाट रूप किसकरी किस सदल रहता है रूप आच्रन के रूप में रहता है व्योभावार कार और इसी की जैसा बढ़ने के लिए दो पर आम है ытो उसको रोपष्ट उपासना के रहें जिसमें इसको कहा है कि देव आदेव आत्माव की जो पासना है यह देव मानव की जो पासना उसको कहरें ही रूपसत पासना से जो जागरित व्यक्ति उसका आचरण जो है उसका जो सुभाव है वो हमको क्राप्त होता है इसी को दूसरे तरीके से भी बाबाजी ने लिखा है कि जो पर गोण गणना है याने हम जब किसी दूसरे वेक्ति के गोण को पैचानते हैं और उनको उनकी गणना करते हैं याने उन गोणों का चिंतन करते हैं उनको स्विकार करते हैं तो उससे जो है परमुन गर्णा से गोणों का विकास होगा है तो यह जो रूपस को पासना है तो यह किसी जागरत मानौ की या जो आचरण खूनी या त्रिया पून जो मानौ है Anda कि जीनको लोग देव मानों के रहे हैं बडिक मानौं माना उनके जो व्यवहार खार और आचरण का जो अनुचरण अनुकरण है उसके और जो आचरन है वह आचरन हमारे अंदर प्रकासित होता है और इसके बाद है प्रत्यावर्तन प्रक्रिया ही आत्मस पॉपासना है जो प्रत्यावर्तर प्रक्रिया ही आत्मस्रुपात्ना है तो जैसा भी हम लोग अभी लास्ट का सूत्र पढ़ रहे थे तो उसमें ये लिखा था कि आत्म लक्ष कब बनता है कि आत्म लक्ष कब बनता है तो हमने पढ़ा था कि आत्म लक्ष कब बनेगा जब हमारे अंदर विराग में जीवन होगा है तो जो बिराग में जीवन है उसी से आत्म लक्ष बनता है तो जिसको हम कहें कि यहां प्रत्र और वास्ता में अधा आत्मा पॉपास्णा है जो है एक प्रकार से प्रत्या वर्तन के रूप में हैं अधे लिखा हुआ है कि आत्मा स्वाय से प्रत्यावर्तन की क्षिया है जो हम वह ले आ आत्म लक्ष को अपने में निश्चित करते हैं उसको करके क्रमस है जो है मन गृत्ति को समझने का प्रयास करता है जो है वो अपर Size को आप मैं इस रूप में जो पासना है इसको कह dönहे है मासर प्रता 1 याivan प्रक्रियाई और जिसको अंबाव गामी जो कह रहे हैं वहांत मँतले लगता है कर औहो होने अपनी दो कर दो